सो हेलो विर्वान वेलकम टू सूपर जैई डिस इस सूरज मरॉद गाई जाएंगे इसमें सारे कॉंसेट के साथ साथ प्रिवीज़ एर क्वेश्चेंज भी कराए गए ताकि आपका जो प्रिप्रेशन इन्हेंस हो सके बूश्ट हो सके तो मेंक सब्सक्राइब की वीडियो स यहीं पर आपको सारे इंफोर्मेशं मिलने जा रहे है तो टेली ग्राम जरूर्र जोइन कर लेना सारे के सारे बच्चे और अगर अब के पास लगता है अब मैं सीरियसा हूँ अब मैं एक प्लेठवर्म पे बैढके तैयारहियं कर सकता करें और अपने एर-लौ कोर्स भी आ तो डॉन्ट फरगेट टू यूज दिस कोट सूरज वाईटी आप अपने टाइम के साब से एक प्लस कोट्स चूज करिए प्लस आइकॉनिक आप दोनों चूज कर सकते हैं अपने सुविदा के इनसार से जैसे होता क्या है हम अपने प्रिप्रेशन में हमाय पास ना कोई हैंस हो सके इस्ट्रक्चर्ड कोर्स होते हैं इस कोर्स को फॉलो करो तो आपका सेलेक्सन गारंटीड है अनलिमिटेड एक्सेस मतलब ऐसा नहीं कि आपने सूरज मौरिया का बैच जॉइन किया तो आप किसी और एजुकेटर का बैच जॉइन नहीं कर सकते इसमें आप हर ए एक्सपर्ट की गाइडलाइन स्टेश्ट अनलिसिस परसनल गाइडेंस यह साली चीज़ें भी देखने को मिल जाती हैं यह आपके ऊपर टोटली रिपेंट करता है अगर आपको कोई भी मेंटॉर की या परसनल गाइडेंस की ज़रूर दिन यू कोई विल गो फॉर क्या करना कुछ नहीं रहीं अपने डवट old खरें को आपके डाउं डाउट करेंगाँ और आपको प्लॉड करके अपने डाउट को क्राउप करके अपना सब्जेक्ट करें तुरंत का तुरंत आपको सलुस‐न मिल जाएयगा अगर हम बात करें कुछ upcoming batches हैं जो कि आपकी preparation के लिए काफी बेहतरीन है जैसे संजीबनी batch है जैमेन 2021 मई 2021 इस stage को target करें मई 2021 वाले को और 3 मार्च से यानी की आज से ये batch start हो गया है लेट मत करो अभी भी join कर लो ठीक है gladiator batch ये भी 2021 मई 2021 वालों को target कर रहा है आज से ये भी batch start हो चुका है अरली सिखर 2.0 batch class 12 वालों के लिए जिनका board है वो चाहते हैं बही मैं 2022 में अच्छा कर सकूँ तो उनके लिए ये batch है आज से start ठीक है अगर हम बात करें कुछ और बैचिक जैसे अली प्रक्रम 2.0 batch तो ये class 12 के लिए आज से start हो चुका है अरली नर्चर batch class 11 के लिए जो 2023 को target कर रहे हैं उनके लिए launch हो चुका है ये पांच मार्च से start होने जा रहा है तो आप अपने convenience के साब से काफी बहतरीन course से जोने जा रहे हैं आप अपने convenience के साब से choose करो और अपने direction चूच करो अपने goal चूच करो जोड़ जाओ सबसे पहली बात अनकेडमी लिटमर स्टेज जो की class 11th वालो के लिए 7 March को ठीक है अनकेडमी लिटमर स्टेज जो की class 12 के लिए ये भी 7 March को है 7 March को 11 को भी है वही 12 का भी है आप अपने असाब से choose करो आल इंडिया अनकेडमी टेस्टरी जीए सारे बच्चों के लिए है अक्टूबर बैस साथ मार्च को इमर्ज 2.0 अगस्ट बैस साथ मार्च को तो मेक्सिर की सारे बच्ची से फॉलो करेंगे देखेंगे और अपने जो भी डाउट से मुझे कमिन सक्सिम बता देना एक बात और कि भी आपका जो अनकेडमी का टेस्ट है इसमें आपका का अनकेडमी स्कॉलर्षिप एडमीर्शन टेस्ट है तो यहां पर आपको रैंक वन पर हंडेड़ परसंट स्कॉलर्षिप रैंक 2-6 लाते हैं तो 75 परसंट स्कॉलर्षिप रैंक 7-16 तो काफी कुछ जीतने का मौका है वाई तो मेक्सिर की सारे बच्चे यहां पर क्लिक कर करने जा रहे हैं बहुत ही बेनिफीसियल होने जा रहे है आपके लिए और मेक्सिर की सभी बच्चे इसको फॉलो करने जा रहे हैं तो चलिए अपना लेक्चर स्टार्ट करते हैं सेक्वेंस एंड स्रीज अच्छा ठीक है अच्छा सिक्वेंस और सिदीज दू चीजें 10 यह तूर्ट यह सिक्वेंस इना बिल्कुल है वन टूरी फाइफ एट क्या यह सेक्वेंस है यह यहां पे यहां पे इसको हटा दीजिए फटा-फट एंस्वर में चैट बॉक्स में तुरंद गुताओ किसी भी तरीके से हम सभी बहुर्य को लिख सके है यह हमारे पास नौलेज होना चाहिए है बता भाई नो एक बच्चे ने बोल दिया नो असमिता नो तो सभी लेगों ने बोला नो और मैं जानता था कि आप नो बोलो के तो आप गलत हो ठीक है यह sequence है ठीक है क्यों क्यों कि आप कंफ्यूज होगे कि progression क्या होता है progression एक ऐसी चीज होती है जिसमें आप last term या एक general term होता है जैसे कि n plus 2 लिखा उसके basis आप सारे terms बता सकते हैं progression और sequence में बहुत ही ज्यादा डिफरेंट होता है sequence मैं एक will defined pattern होता है अगर आप ध्यान से इसमें देखो दो और तीन कितना होता है पांच होता है 3 और 5 कितना होता है 8 होता है 8 और 5 कितना होता है 13 तेरा 8 21 इसके बाद कर लिखना होता है 21 और तेरा चार 13 34 इसके बाद कर लिखना हो चार 15 तीन दो पांच इस तरीके से लिख सकते है इसमें भी तो identify कर पा रहे हो आप एक well defined pattern मील गया है बढ़ इससे sequence बोलते है आप sequence of progression में हमेशा confused रहते हो इसलिए मैं यहाँ पर बता दीग भाई sequence क्या होता है अभी progression आगे देखेंगे progression में आपको एक general term में मिल जाता है but sequence क्या कि एक well defined order है तो clear है यह गलती मत करना ठीक है तो काफी बच्चों से गलती हो गई सभी ने no no कर दिया यह सब basic knowledge है जो कि आपको जानना चाहिए है एक्जाम में ऐसा कुछ पूछने नहीं जा रहा but मैं just for trying to check your mentality का आपका दिमाग अभी काम कर रहा या नहीं बस इसलिए मैं पूछा ठीक है math lover भी आ गया भाई नमस्कार ठीक है चलो कोई बात नहीं इसी तरीके से सारी चीजों को हम interesting way में लेके चलेंगे ठीक अब आता है series अच्छा sequence और series में क्या difference है जो sequence था बस उसके बीच में plus लगा दीजिए add कर दीजिए उसी को हम series बोलते हैं है ना जैसे हमने लिखा था टू प्लस हमने कर दिया प्लस कर दिया तो प्लस लगा दिया तो यह series बन जाता है है ना ठीक है यह तो हो गया बाई और जैसे हमने लिखा था बाई 1 प्लस 2 प्लस 3 प्लस 5 अगर बीच में यह प्लस लग जा रहा है तो हम कहेंगे कि यह तो आपका series बन गया है right sequence में एक चीज और sequence में आपका फाइणाइट सेख्वेंस होता है कि इन फाइणाइट सेख्वेंस होता है ना जब यह वह की सड़र निस्विध रूप से आपको बहुत ही ज़्यादा बनिटरूप कर भात किया तो हम इसे yn 이야기 हो जानो घखक है सिरीज में एक चीज और बहुत ही ज़्यादा जानने की जरूरत हो थी में एक से और की पूरा सेसन देखना निश्चित रूप से आपको बहुत ही ज़्यादा बेनिफीसियल होगा ठ्रस्ट में सिरीज में क्या है क्योंकि ऐसे इसी चीज़ें आप जानोगे जो कि आप आज तक उतना गौर दिये ही नहीं पढ़ाई के बग ठीक सिरीज में एक चीज और जानना है कि सपोज हमने लिखा बाई सम होता है अगर हम sn-1 लिखें तो क्या लिखेंगे t1, t2, t3 और यह हम जाएंगे tn-1 तक ठीक है तो ध्यान से देखो क्या यहां पे इसके ज़ेश्ट पहले क्या रहा होगा tn-1 रहा होगा रहा होगा कि नहीं भाई n के पहले tn-1 रहा होगा अगर हम इन दोनों को सब्ट्रेक्ट करें sn-sn-1 हम करें यह सब तो गायाब होगया tn-1 तक तो गायाब होगया एक टर्म कम है तो बचेगा क्या tn तो यह बहुत ही important result होता है tn equal to sn-sn-1 यह आपको याद क करना है अच्छा इसका benefit क्या है कि अगर आपको sum दिया है देखो question हमेशा हम exam में proper तरीके से पढ़ेंगे अगर आपको sum of series दिया बच्चे हमेशा confused जाते है आपको sum दिया है कि आपको anti-term दिया हुआ है अगर sum दिया हो तो आप simply sum को एक बार n-1 रखके निकालोगो तो आपको general term tn मिल जाएगा ठीक है तो यह important result होता है tn equal to sn-sn-1 clear है ठीक है दो lecture सुनगे ठीक है तो यह वाला question है इस तरीके question आता है आपको exam में है ना इसका application भी आता है करें कि if the sum of n times of a series is 2n square plus 5n यह दिया हुआ है for all values of n find its seventh term देखो उसी का use आ गया ना ठीक है इसमें करें कि sum दिया sum of n times मतलब कि sn equal to दिया हुआ है by 2n square plus 5n और पूछ क्या रहा है कई बच्चे क्या गलती करते हैं वही its seventh term तो देखो यह maximum बच्चे गलती करते हैं कि सीधे यह यहाँ पर करते हैं यह s7 equal to 2 into 7 का square plus 5 into 7 जो कि गलत हो जाता है है अच्छा अगर हमसे पूछा है भाई question हम फिर से ध्यान से पढ़ेंगे fine its seventh term सातों मां term पूछा है ना कि 7 तक sum पूछा है इसका क्या मतलब sum of n terms लेकिन हमसे यहाँ पर 7 term पूछ रहा है मतलब कि T7 पूछ र s-n minus s-n minus 1 से निकलता है s-n कितना भई 2 n square plus 5 n minus 2 आपका यहाँ पर n minus 1 का whole square plus 5 times n minus 1 है ना अब क्या है बाई simply यह आप solve करेंगे ठीक है और यहाँ पर रख दोगे 7 तो यह हो जाएगा 2 into 7 का square plus 5 into 7 minus 2 और यह 7 minus 6 तो 36 plus 8 30 हो जाएगा है ना add करोगा 49 to 98 plus 35 minus 72 plus 30 65 हो जाएगा इसमें साब सब्ट्रेट करोगे तो यहाँ पर आपको बचेगा 7 minus 7 तो यह 91 कुछ आ जाता है क्या किसी नहीं बताया था अच्छा कुछ calculation mirror है क्या 31 आएगा ठीक है तो calculation कुछ error यहाँ पर आपका 31 आ जाता है ठीक है 91 नहीं आता है तो इस तरीके का question आप से पूछा जाता है कि simply आपको sum of series दिया हुआ है और आपसे सभी values या कोई आपको term पूछा एक 7 term बता दो 8 term बता तो सबसे पहला काम क्या आप निकालेंगे sn में से sn-1 को आप subtract करेंगे ठीक है यहाँ पर आपका minus आएगा जब minus आप करेंगे तो ठीक है यह minus आएगा यहीं पर आपका mistake हो थी ह यह minus 30 होगा ठीक ओके आज समझ आ रहा है हमेशा समझ में आएगा पीडिएप साफ नहीं है क्या वाई पीडिएप तो साफ है आओ फटा-फट देखें arithmetic progression क्या होता है इसके basis पे जेमेन पे काफी questions पूछे जाते हैं और GP पे भी काफी questions पूछे जाते हैं इसके बाद आता है आपका एज़ीप अरिफ्मेट को जिमेटिक प्रोग्रेशन देन उसके बाद आप से पूछा जाते हैं में तो बेस हैं है ना इस पे तो questions आने ही आने हैं तो arithmetic प्रोग्रेशन अगें अब प्रोग्रेशन आगें तो प्रोग्रेशन का मतलब एक well defined order आपके पास होता है जो एक टर्म के basis में पूरे sequence को decide कर दे अरिफ्मेटिक प्रोग्रेशन हम सबको पता है पहला और जो दूसरा टर्म है इनका difference बराबर होना चाहिए इनके इनके है न है ना तो common difference इसमें सेम होगा तो हम उसे बोलेंग अरिफ्मेटिक प्रोग्रेशन है इतना basic knowledge तो सब को ही है ठीक है कई बार पूछता है यह एक positive GP होता है है ना positive AP होता है तो positive AP कहने का मतलब जिसका D positive हो है ना negative positive के जना कभी-कभी increasing AP भी पूछ देता है ठीक है increasing भी लिख देता है मतलब कि increasing order में तो obviously D greater than 0 होगा है ना questions पूछे जाता है जे में में भी पूछा गया इसके basis पे अगर हम से कहा जा है decreasing AP है भाई तो decreasing AP का कहने का क्या मतलब भाई D less than 0 है constant AP कभी-कभी कहता है कि constant AP क्या चीज है तो constant AP में भी हमें पता है कि D 0 होता है ठीक है तो यह और infinite AP की अगर बात करो आप तो infinite में infinite terms रहते हैं clear है चलें ओके अब देखतें end term of AP देखो सबसे पहले तो आपने suppose लिखा ए है ना उसके बाद आप जो टर्म लिखेंगे आप इसके एक D बढ़ा रहे है क्योंकि इसको इसको सब्ट्रेट करो तो भी D मिलेगा इससे करोगे तो भी D मिलेगा है ना यहाँ पे A plus हमने 3D लिखा अच्छा end term की अगर आप बात करें तो क्या लिखोगे पहले term में देखो यहाँ पे हम लिख रहे थे भाई 1-1D है ना दूसरे term में लिख रहे थे भाई 2-1D तो लास्ट टर्म में जाके क्या करोगे A plus end term में N-1D है ना भाई जैसे पहला term था तो उसमें 1-1 कर रहे थे है ना तो ऐसे last term में N-1 दूसरे में 2-1 तो इसको प्रूब की जरूरत नहीं थी बट आगे जब question आप करोगे method of reference पड़ोगे इस चीज का concept का बहुत ज्यादा यूज आता है कि आपको end term और उसके just पहले वाले term में कोई भी confusion नहीं होना चाहिए तो tn equal to a plus n minus 1d यह nth term है from beginning starting से जैसे कि अब भी suppose आपको यह वाला term निकालना है तो आप इस formula में put करोगे basic बट एक बार basic कराना भी ज़रूरी है ना फिर questions में move करते हैं अब आता भाई end term of ap from end end से कैसे find करोगे भाई अच्छा जो tn होता था वही last term भी होता था अपना समझे जो last term है वही हम tn भी उसे बोलते हैं pn अपना last term होता है ठीक है अगर हम बात करें ए ए प्लस डी ठीक है और यहां पर suppose हम last में गए l है अपना ठीक है जैसे हम आगे जाने के लिए से 1D एखमज़ना अगर हमें इस से पीछह आना हुआ ध्यान से समझव तो क्या करते हैं इस वाले टर्म पतो लास्ट से एक पहले आना हो तो क्या करेंगे L माईनस D करेंगे करेंगे कि نए एक D हटाएंगे इसी तरीके से यहाँ पे थे ला कि लिए कि N कि L माईनस Alt laufen किया समझना बात को और कि इęt Chem की बात करो हूट क्या करोगे भाई TN'S suppose nth term tn'S क्या represent कर रहा है nth term from last nth from last ये denote कर रहा है तो TN'S कैसे लिखो भाई L minus पहले के लिए 1 minus 1 दूसरे के लिए 2 minus 1 और last nth term के लिए L minus n minus 1d ये result भी आपको याद करना है बहुत ही अच्छी तरीके से ठीक है नहीं तो आप exam में first जाएंगे कि भाई last से अगर nth term है बताना तो L जो आपका last term है minus n minus 1d clear है ठीक है भाई अगर आपसे कोई कहे कि भाई L कितना होता है चलो हम last से इस वाले term की बात करें तो L equal to हो जागा भाई A plus n minus 1d यही तो last term होता था है ना minus n minus 1d यह दोनों गायब गए तो बच्छा तो A ही ना है ना अगर last term से n term की बात करो तो यही तो है तो यही आप prove भी कर सकते हो तो simply आपको याद कितना करना है कि last से बात करेंगे तो L minus n minus 1d और starting से कर आप बात करेंगे तो A plus n minus 1d clear है इतनी चीज़े फिर आगे बढ़ें बताओ भाई अरे हरसित लव यू टू अच्छा तो यार प्रॉपर मैंने क्या राइट किया जल्दी जल्दी पढ़ना भी तो है अब देख रहे हो करीब 12 मिनट के अंदर हमने कितनी चीज़े पढ़ ली है ना with proof भी हम पढ़ने है ऐसा नहीं कि सीधे में लिख दे रहा हूं फारूमला ताकि आपका माइंड सार आप क्वेश्चन को अप्रोच कर सको ठीक है यही मेरा मोटीव है क्लियर है अच्छा पीडिय फॉर्म में भेजने एक दिक्कत हो जाएगी कि यह जो आपका है यह इरेज हो जाएगा जो लिखा हुआ है तो बताओ अगर इरेज करके भेजना तो मैं भेज दूंगा पीडि यही फॉर्म में भेजूंगा तभी यह आपको लिखा हुआ मिलेगा तो फटा फटे एक क्वेश्चन करो ठीक है बहुत ही अच्छा क्वेश्चन इसमें आपको थोड़ा सा दिमाग लगाना है मौड एक्स माइनस वन है थ्री है एंड मौड एक्स माइनस थ्री है आई धि तो लाइक कर दो जितने लोग भी देख रहे हो ठीक है लाइक नहीं होगा तो फिर दिमाग लगाना है क्या करना भी यह कैसे करना है तुरंत बताओ यह आपको तीन ट्रम लेकिन ध्यान आच नहीं यह मौड एक्स माइनस वाने फिर थी है और मौड एकस वाइनस तरी है और फर्स्ट थ्री टर्म्स ऑफ एन इंक्रीजिंग एपी ठीक है और आप से करेंग भाई सिक्स टर्म उसका एपी का बताओ और इंक्रीजिंग फटाफट दो मिनट गंदे से सॉल्व करो बहुत अच्छे अनुभाओ तो लाइक कर दो जितने लोग भी देख रहे हो ठीक है लाइक नहीं हो तो फीर अब देखो 74 लोग देख रहे हैं और 69 लाइक है क्या मतलब है फिर है क्या कोई मतलब जल्दी जल्दी करो बहुत हीजी क्वेस्टिन है असान क्यों प्रेश अलगा जाएगा करने में है ना इसमें आपको कुछ सीखने को भी मिलेगा अगर इसे खुझ से कर ले तो बहुत अच्छी बात है कर नहीं कर पाते तो कोई बात ही नहीं है इसमें आपको काफी चीज़ें सीखने को मिलेंगी करिए फटा-फट एक बर दिमाद तो एक्टवट लगाए है सोवे एक बर अप्रोस्ट तो कर लो है एक बर एप स्टर डिश्ट कर लो हां हर से बिलकुल ठीक रद ना कर रहा हो आपको मिल जागा वैसे आपका वो cover होगा फिर अगे आगे जाके cover होगा है ना तो आप tension उसका मतलो पॉस्टू लेंगे ना सब देखते हैं ठीक है इस questions आपको काफी कुछ सीखने को मिलेगा है थोड़ा सा mind open हो जागा 2394-x अच्छा चलो देखते हैं भाई चलो देखते हैं अभी तक किसी बच्चों ने सही जवाब नहीं दिए चलो मैं करता हूँ आप रहने दो क्यूंकि आपको time लग जाएगा देखो यार सबसे पहली बात तो जब भी इस तरीके का आपको question देगा तो आपको ध्यान ये रखना है कि mode break कैसे करें एक बाट जब आप इसे 0 करेंगे तो x equal to 1 आएगा और आप एक बाट जब इसे 0 करेंगे तो x equal to 3 आएगा है न तो जब 1 और 3 तो कितने interval में हम इसे break कर सकते हैं सबसे पहला interval तो होगा भाई x less than 1 हो ठीक है दूसरा interval होगा कि x greater than 1 हो और less than 3 हो तीसरा interval होगा x greater than 3 हो अब जब 2 mod है relatable आपने अगर function में थोड़ा बहुत भी पढ़ा होगा तो आपको यह समझ माएगा कि भाई यह जो mod और इसी तरीके question जाई में पूस्तत इसे हलके में मत लेना ठीक है तो mod को हमने दो तरीके से पहले तु ब्रेक किया इसे 0 पूट के इसे 0 पूट के 1 और 3 आगे इसमें जितने भी possible combination है एक बार दोनों ही less than 1 है x और एक बार x 1 और 3 के बीच में और x greater than 3 क्या यह थोड़ा बहुत रिलेट कर पा रहे हो कि नहीं फटा फट बताओ यह थोड़ा भी आप रिलेट कर पा रहे हो कि नहीं कि यह जो mod भी यह तीन इंटर्वल में ब्रेक होगा मतलब कि इसके तीन तरह हां increasing मतलब positive से नहीं है रिलेट कर पा रहे हैं अचा ठीक अब ध्यान से समझना आप जो increasing समझ रहो अभी तो यहां से बता ही नहीं सकते जरूरी थोड़ी आपको x थोड़ी पता भाई x क्या आपको पता है कि यह x positive रहेगा क्या रहेगा नहीं increasing का मतलब अब ध्यान से समझ ने दिया x less than 1 अच्छा जब x less than 1 सीधी सीधी बात बताओ कि यह mod क्या रिप्रिजेंट कर लेगा यह negative भाई obviously x less than 1 है मतलब कि कुछ 0.something करके है है ना 0.2 या फिर minus 1 है यह minus में आ रहा है तो obviously यह minus के साथ return होगा तो minus x minus 1 पहला term होगा यह 3 होगा और यह भी जब x less than 1 है तो mod minus हो जागा तो minus 1 हम बाहर लगा देंगे x minus 3 यह पहले case में ap बन रहा है अभी check करना है ठीक है अब क्या बन जाएगा भाई अगर यह ap में है तो इन दोनों का common difference इन दोनों का common difference बराबर होगा मतलब कि 3 plus x minus 1 minus के तो plus हो गया equal to minus x minus 3 minus 3 clear है ठीक है अब x minus 1 इधर ले क्या होगे plus x हो जाएगा equal to यह plus 3 minus 3 यह minus 3 ही रह जाएगा ठीक है यह हमने इधर ले गया बाई तो 2x अब आप इधर इसको ले जाओ 1 को तो यह minus 3 plus 1 हो ज गया minus 1 x अभी हमें क्या मिला भाई minus 1 अभी भी काम खतम नहीं हूँ अभी चेक करना है हमे minus 1 पर जब आप चेक करेंगे तो इसकी value क्या आ जाए भाई minus 1 पर यह आ जागा 2 भाई common difference 1 है ना greater than 0 है ना increasing है ना increase हो रहा है तो पहला ही case है सामें मिल गए increasing AP है तो इसी को हम मानेंगे भाई यह increasing AP हमें मिल गया ठीक है और क्या कह रहा है भाई हमें चाहिए क्या 6 टर्म चाहिए तो T6 is equal to A plus 5D है ना A कितना है 2 है plus 5D कितना है 1 है तो 2 plus 5 7 हो गया तो 6 टर्म कितना होगा भाई 7 क्या किसी ने answer दिया है निखिल वर्मा प्रथम तालुपरी मैत लवर ने दिया बहुत अच्छे ठीक है तो increasing से बिलकुल भी आपको confused नहीं होना है तो 6 टर्म क्या मिल गया 7 मिल गया ठीक है यह तो हमारा खुसकिस्मती थक भाई हमने पहला ही case लिया मौट का हमें मिल गया चलो अब कोई बच्चा कहेगा भी यह हमारे दिमाम में यह doubt है कि आप दूसरा case क्यों नहीं ले रहे हूं दूसरा भी हो सकते हैं अब मैं इसे रेज करता हूं फिर से देखते हैं कि सब्सक्राइब कोई साथ ठीक है अब हम कौन सा case ले रहे है एक था अपने पास x greater than 1 and less than 3 यही था ना दूसरा वाला case फटा फट देखो copy में अपने यह था भाई तो यहां से हम यह समझना भाई अब तो यह वाला जो मौड ही है तो positive return करेगा क्यों करेगा भाई क्यों क्यों क्योंकि यहां पर बाई 1 से बड़ा 2 या फिर 2.5 सम्थिंग लोकिती यह positive return करेगा तो positive रहेगा कॉमा 3 रहेगा लेकिन हाला कि यह अभी 3 से less ही है तो यह obviously negative return रहेगा 2 रखो तो भी negative मौड का काम positive बनाने इसलिए एक बाहर minus लगाते हैं यह minus लगा देंगे यह फिर 3 minus x लेके दो सीधी बात है ना अब मैं थोड़ा सा direct कर रहा हूं 2 3 6 is equal to first term यह 3 minus x इस तरीके समने कर दि दे सकते हैं ठीक अच्छी बात है और एक case अभी बच रहा है third case क्या था भई x greater than 3 था है ना तीन से बड़ा कुछ भी 5 लो 10 लो कुछ भी लो तो यह तो positive आ रहा है भाई इस case में x minus 1 यह जो 3 यह तो है ही और यह भी अब भाई साब का number यह भी positive आएगा तो कितना आएगा भ अब क्या है यहां पर 2x is equal to minus 10 हो जागा x equal to आ गया 5 अभी हमें x5 ले लेकिन अभी ap नहीं मिला है अब क्या है इसमें put करो भाई फटा फट 5 minus 1 जाएगा 4 3 5 minus 3 जाएगा 2 तो यह बता भाई यह जो ap बन रहा है यह कौन सा ap है यह decreasing ap भी यह जिसका common difference minus 1 है समझ रहे हो बात अ अब clear हुआ होगा चीजे कि कैसे और अगर question में थोड़ा सा घुमा के पूछता आप से find first term of increasing के जाएग डिक्रीजिंग ap तो क्या आप पहला case लेते बिल्कुल नहीं लेते न अब decreasing question में पूछ दिया भाई तो decreasing ले लो अब यहाँ से यह वाला ap जो मिला है हमें यह decreasing ap है तो t6 निकालना है obviously a plus 5 d होगा clear है a कितना यहाँ पे 4 है plus 5 into d कितना minus 1 है भाई d तो minus 1 है न इसमें से इसको गटाओगे तो 4 minus 5 minus 1 तो इसका जो छटवा टर्म होगा minus 1 होगा करके भी देख सकते हो 1 होगा फिर 0 होगा फिर minus 1 होगा पहला दूसरा दीसरा चौथा पाच्वा छटवा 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 क्या है minus 1 है तो आई ओप आपका कुछ था ही नहीं यह सब बस आपका एक वार्म अप था ठीक है हर सिजयन आया समझ भाई इसके बाद हम questions अभी आपको जैमें का कराएंगे और जब session end हो जाए तो आप जो 2019-2018 पूछ आप उसे भी करेंगे ठीक है तो यहां से आपका दिमाग और माथा खुल गया होगा नहीं अच्छा question नहीं बहुत ही basic था 15 फरूरी से पहले ही हो जाएगा BGM Music ठीक है तो I hope enjoy कियों के question चलो फटा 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 आगे बढ़ते हैं भाई है ना ज्यादा time है नहीं अपने पास ठीक है आओ अच्छा हलकालका भी आ रहा है आज आएगा ठीक एक जानकारी और है ठीक है इसको भी ध्यान से सुनना कि यह भी आपका mind opener question है है ना समझना ध्यान से तो क्या करें रहा है भाई इन एंड इन फाइनाइट अपी दस सम और फाइनाइट एपी है दसम आइट पासरी फाइना को समझ माया कहने का मतलब है जो पहले और लाष्ट टर्म का सम है ओ हमेशा इक्वी डिश्टेंट जैसे सुरू से पाचवा लाष्ट से पाचवा उनके सम के बराबर होगा सुरू से दूसरे का सम लाष्ट से दूसरे का सम इन दोनों का सम पहले और आखरी के बराबर होगा सुरू से तीसरे टर्म का सम और लाश्ट से तीसरे का सुरू से तीसरा ले, लाश्ट से तीसरा ले सम के पहले और आखरी के सम के बराबर होगा विस्वास नहीं हो रहा है, चलो देखते हैं क्या कह रहा है, भाई, दो है चार है, पांच, सुरी है कि यह जो टर्म है सुखे दूसरा लो और लाच से दूसरा इनका सम्वी बराबर आए गा हिए ऑीज़ा बिलकुल आ रहा है बीच में उसको आप तूं से मंटिबलाई कर दो और 16 आ जाएगा क्योंकि सुरू से भी 8 है लाज से भी 8 है एट प्लस 8 16 ही आएगा है ना तो इस कॉंसेट का भी काफी यूज है अच्छा बहुत समय पहले की बात आओ एक आपको कहानी सुनाते हैं ठीक है बहुत समय आज से से लेके हंड्रेड तक का सम बताना है तो बताओ उस मैथमेटिक्सियन सुरज मोरे ने क्या दिमाग लगाया होगा उस वक्त की बात है आज से करेब देड़ 200 साल पहले जब मैथमेटिक्स नहीं हुआ करता था बहुत समय पहले की बात है ठीक है अभी बच्चे क्या करेंगे भाई या एन बाई टू हंड्रेड बाई टू ए प्लस एल कर देंगे पहला टर्म प्लस लास्ट टर्म अभी लेकिन उस वक्त यह फार्मला नहीं आया था तो उस वक्त क्या उसने दिमाग लगाया होगा पता है तो सारे बच्चों ने क्या क्या बाई ऐसे कर रहें 1 प्लस 2 3 3 3 6 4 10 5 15 प्लस 6 21 ऐसे कर रहें बट जो उस वक्त का मैठमेटिस हैं था उसने दिमाग लगाया कि भाई जो इक्वी डिश्टेंट टर्म्स हैं उनके सम तो बराबर है है ना मतलब आप चाहे 100 और 1 को जोड़ दो इसके पहले 902 का चाहे आप 902 को जोड़ दो चाहे 903 को जो मतलब 101 आएंगे ऐसे करके उसने 50 पेर भाई 100 टर्म्स है और दो दो का पेर बना तो 50 पेर बना तो उसने सीधे बोल दिया 50 का गुड़ा कर दो 101 से एंसो राजा का 5050 ठीक है तो उस वक्त इसने दिमाग लगा तो यह दिमाग लगाने का क्या मतलब कि कहानी सुनाने का कि आ पहले और आखरी का सम हमेशा एक्वी डिस्टेंट रहता है चार और बारा का करो चाहे जैसा करो क्लियर है हाँ बीजी हम म्यूजिक ने सही बताया ठीक है ना एंट्र टर्म के अडिसन का फार्मलोर मुला नहीं था वाई उस वक्त ठीक चलो तो आगे बढ़ते हैं हम अच्छा जब यह समझ लिए तो इसके बेसिस पर एक क्वेश्चन भी कर सकते हैं फटा फटा फट है ना तो फटा फट यह क्वेश्चन करो आइटिक क्वेश्चन आपको विजबल होगा ठीक है दिख रहा है लेट में सी हां हां दिख रहा है सारे बच्चों को दिख रहा है बहुत अच्छी बात है फटा फट मुझे पहले क्वेश्चन का एंस्मर चाहिए बाई जल्दी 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 आपको दिया हुए A1, A A6 plus A10 plus A21 plus A25 plus A30 is equal to 120 दिया है यह चीज़ दी हुई है और पूछा है कि थर्टी तक काप सम बता दो बता सकते हो फटा फट बताओ जरूर होगा क्यों नहीं हो गया इस पाटी तुरंद मुझे चैट सेक्शन में सारे बच्चों के एंस्वर चाहिए as soon as possible फटा फट जल्दी जल्दी कि अभी किसी का जवाब नहीं आया है अभी काफी जंग बाकी है भाई यह ना 600 और पिता सिंग ने जवाब दिये बहुत बड़ी है वेरी गुड आर एक बच्चे ने बोला आर और पिता सिंग 600 अंकुष चोद्री 600 भाई दू-तीन लोग और बताओ इतने लोग देख रहे हो फटा फट जवाब आना चाहिए नहीं है अगत बहुत पिटाई हो जाएगी बताईए चलो देखते हैं क्या आता है दो सिधिस बत यह दिया हुआ है सपोस्च हम 30 तक कि आपर बात कर रहे हैं तीस टम कि बात कर रहे हैं बिल्कुल अब क्या है भाई हम देख रहे हैं सपोस्च अपने पास एक पिए तुस पहला और पहला टरम एवन मानते हैं और थर्टी तरम म A4, A5, A6, है ना, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पच्वा, छठ्वा, छठ्वा, शिक्ष टर्म है यह, है ना, या फिर आपको, कि यहां से यह पहला जैसा भी आप मानो, और A25 का आप देखो, A25, A26, A27, A28, A29, A30, लास्ट से कौन्स है, पहला, दूसरा, तीसरा, हुआ, और यह, लास्ट से सिक्ष वाला टर्म, 25, तो भाई, यह तो इसके बराबर होगा, इक्वी डिस्टेंट होगा, अभी जस्ट मैंने बताए, यह भी लेम्डा के बराबर होगा, उसी तरीके से, A10 है आपका, है ना, और A21 है आपका, यह भी आपका एक्वी डिस्टे करोगों, तो 3 लेम्डा आएगा, लेम्डा प्लस लेम्डा प्लस लेम्डा तीन पेर अपने एक्वल तो 120 तो लेम्डा आगया कितना, 40, अब निकालना क्या है, 1 से लेके 30 टक का सम, ठीक है, एन बाई 2, A प्लस L होता है, है ना, तो N बाई 2 मतलब 30 बाई 2, इन्टु A प्ल 20 हो गया है, तो I answer कितना आगया, 600, तो Q आलों का सही है, clear है, देखो, question नहीं समझ माया, जिसे फिर से समझ लो, क्या रहा है, अगर आपको A1, A2, A3, AP में दिया हो, और आपको एक सम दिया हुआ है, 120 के बराबर है, A1, A6, A10, A21, A25, A30, A20, A30, A20, A30, A20, A30, A20, A20, A30, A20 बराबर होगा, A25, A6 का भी सम बराबर होगा, अब इस्ट हमने यहां पर डिसकस भी किया हुआ है, वही थियूरी, हैना, कहानी भी सुनी उसके बेसिस पर, A10, A21 भी बराबर होगा, तो 3 लेमडा इक्वेल टो 120 हो जाएगा, तो लेमडा हमने निकाल लिया, सम कैसे निकालत है, थोड़ा बहुत, अभी सम में बताऊंगा भी, N by 2, first term plus last term होता है, हैना, तो A1 by, यहां पर first term A1 होगा, last term 30 होगा, A1 plus A30 लेमडा ही था, यह हमें पता हो गया, तो 30 term में 30 बटे 2 गुडे, आपका जो 40 है, ठीक है, तो फटा-फट, बहुत अच्छी बात है, अब यह वा दिया हुआ है, दिन वही कहानी फिर से, once a day के 25 कहानी पूछ रहा है, जल्दी जल्दी बता दो भाई, आज आना चाहिए, ठीक है, इसे फटा-फट इरेज करता हो, स्क्रीन सोट ले लो, हमने कर दिया, इरेज, बहुत अच्छी बात है भाई, अब क्या है भाई, सेम कहानी यहाँ पे भी यह क्या लिखा है भाई, a1 प्लस a5 प्लस a9 प्लस a13 प्लस a17 प्लस a21 प्लस a25, इस इक्वल टो 112 दिया है भाई, अब सिंपल सा दिमाग लगा ना, a1, a25 सबोस हम मानते है यह लेमडा है, है ना, यह हमने मान लिया भाई, लेमडा, ठीक है, शुरू से पाच पाच हुआ, लास्ट से पाच हुआ, है ना, यह भी बराबर होगा, इन दोनों का सम भी लेमडा होगा, a9, a17 यह भी लेमडा होगा, अब दिमाग लगाओ, यह कितना होगा भाई, अब ही जैस्ट हमने इसके पहले ही देखा था भाई, जो यह वाला मानत 8 को क्या लिख रह था, ठीक है, शुरू से 13, लास्से 13 यह मतलब कि लेमडा भाई 2 आएगा, समझे, भाई, अगर आप ध्यान से देखें, तो यह दो दो का सम लेमडा है, तो अकेला जो बच गयो लेमडा भाई 2 होगा, जो बीच में होगा, थोड़ा सा को रिलेट कर पा रहे हो, तो कितना प यह बन गये, लेमडा प्लस लेमडा प्लस लेमडा के, और एक भाई लेमडा भाई 2 बच गया अपना, 112 है, 3 लेमडा प्लस लेमडा भाई 2 तो मतलब 7 लेमडा भाई 2 is equal to 112, साथ, एक कम साथ 46, लेमडा एक वाई 22, कहानी खतम अब, इनफिनिस, अब क्या है भाई, यहां प आपका लेम्डा है तो लेम्डा कितना है 32 है मल्टिप्लाई करो 16 इन्टु 25 65 जा 80 16 ठूजा आपका 32 840 तो 400 वाला आप्षन आपका करेक्ट है 400 काफी बच्चों ने जवाब दिया very good मतलब की चीज़ें clear हो रही है है ना बहुत बढ़ियां यार बहुत बढ़ियां है वेरी गुड आगे बढ़ें आ रहा है समझ अब इंट्रेस्ट आ रहा हो गए ना थोड़ा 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 क्या पूरा पूरा ही आ रहा होगा अब मैं सी का नहीं अच्छा वन्स अगेन वाले आगें बच्चे ठीक है वन्स अगेन समझाता हूं मैं बाई सिंपल सी बात आपको फिर सी यह सम दिया हुआ था ए 25 तक ठीक है कुछ ऐसा सम दिया हुआ है तो हमें पता पहले और आखरी का सपोश हमने कुछ भी मान लिया सु एकवी डिस्टेंड सम भी फश्च के बराबर होता है सपोश हमने उसे लेमडा मानना तो सुरू से पाच हुआ लास से पाच हुआ उन दोनों का भी सम लेमडा ही होगा जैसा कि हमने थ्यूरियम भी देखा सुरू से नवा लास से नवाँ ओबी बराबर होगा लेकिन य निए पात ये लेंडा बच गया इसका क्या था लेमडा यी लेक्ट वाई टू था लेमडा भाई टू आमने कर दिया यहां से लेमडा निकाल या अब मैं नहीं करने जा रहा है है ना बहुत अच्छे मनी इस वेरी वूर्ड अगला चैप्टर मिहां लोग लगा रहे वो अब आओ फटाफट सम देखते हैं सम का फार्मला मैं बता देखे हो सब को याद होगा कि अपने पास कोई भी AP दिया हुआ A plus D दिया है A plus 2D dot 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 A plus N minus 1D अपने पास कोई AP है ये आपको TN suppose दिया हुआ है TN equal to A plus N minus 1D अगर हम sum लिखते हैं सन इकल टू क्या लिखते हैं एन बाई टू जितने टर्म से टू ए प्लस एन माइनस वन डी क्लियर है बहुत बढ़ी यह बात है और हम एक फॉर्मला और लिखते हैं भाई एन बाई टू जो अभी हम देख रहे थे यह तो पहला और आखरी टर्म लिख दो यह कहां से उभर ग लेते हैं हम है ना एन माइनस वन डी और यह बाउन वाइनस वन डी क्या लता है टी एं होता है टी एं किया लार्श्ट टर्म है न तो क्या हो गया एन बाइटू ए यही कहानी है ठीक है जो आपको सुनानी है तो दो फार्मिलों तो पहले और आखरी का सम कर दो दिमांद open रखोगे तब ही फार्मिलों का यूज कर पाओगे नहीं open रहेगा तो फिर खतम कहानी और एक होता है भाई n by 2 2a plus n minus 1d कुछ याद नहीं करना है आपकूर्स अलाउंडर इस more than sufficient ठीक है सिंगेश इस more than sufficient हाँ हाँ अंकुस बिल्कुल बिल्कुल ठीक है आगे बढ़ते हैं फटाफट more interesting important result to remember देखो भाई अभी तक हमने क्या क्या देखा ध्यान से समझना अभी तक बस हमने यह देखा है यह जो tn होता है वो sn-sn-1 होता है यह common sense की बात है ठीक है और एक चीज हमने यह भी देखा था यह जो d होता है वो tn-tn-1 होता है होता है कि नहीं होता है होता है तो अगर आप से d और s के बीच में कोई relation पूछ दे क्या आप बता सकते हो क्या बता सकते हो बिल्कुल बता सकते हो भाई कि common difference और sum की बीच में क्या relation है हमने भाई tn और sn की बीच में relation पाया है tn और d की बीच में relation पाया है लेकिन sn और d की बीच में क्या relation है तो कोई derive कर सकता है तो बहुत ही असान होता है बाई simply d अच्छे यह समझ मारा ना भाई कैसे अगले वाले टाइम में से पिछले वाले को माइनस ही तो करते वही तो d होता है तो d is equal to क्या होगा tn कितना है भाई sn minus sn minus 1 है और minus करना tn minus 1 तो यह हो जागे sn minus 1 यह minus sn minus 2 हमने कर दिया बहुत ही प्याद से ठीक अब क्या है भाई d equal to sn minus 2 times sn minus 1 plus sn minus 2 हो गया बस याद रखना कि n इस case में आपका greater than 2 होना चाहिए या फिर greater or equal to 3 होना चाहिए यह आपका common difference और sum का relation मिल गया यह सब छोटी छोटी चीज़ें जो आप भी अपने common sense से निकाल सकते हो ऐसा चुस में कुछ बताने वाली चीज़ नहीं है ठीक है मिल जाएगा मनीज कोई दिक्कत नहीं है हाँ बिल्कुल बनाना the known majesty बिल्कुल जीते इंदर का उसल कर सकते हैं अच्छा 12 के बारे में मैं सोचता हूं यार कुछ जल्दी है ना कि भी काफी बच्चे करें भी है 12 ठीक है 12 के बारे में सोचते हैं चलो ठीक है आई ओप यह क्लियर हो गया होगा आगे बढ़ते हैं अब आज आओ बाई जे में पर तूटते हैं है ना जे में का क्या question करो फटा-फट विदिम टू मिनट इसे स्वाल करो इसका एंसर कोई देख के नहीं बताएगा अभी इसे बता दे रहा हूं है ना 1151 तक मुझे इसका एंसर चाहिए फटा-फट बताओ भें question मैं मैं भी repeat करता हूं the common difference of the ap b1 b2 dot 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 bm is two more than the common difference of ap a1 a2 a1 ध्यान से question again question जब तक ध्यान से नहीं पड़ोगे तो याद कर लो गलती तो होगी ही होगी है ना if a 40 आपको दिया है a 100 दिया है b 100 equal to कुछ ऐसा दिया हुआ है then b1 is equal to फटा-फट इसका एंसर आप बताएगे जल्दी जल्दी भाई class time यार यह ठीक है जो क्योंकि पढ़ने माले बच्चों तो यह सुबही आते है ना एक आप भी अपना fix time बोगे से मुझे math पढ़ना है यहां पर तो हर हाल में पढ़ना है क्योंकि मैं अपना यहीं कोशिक करता हूँ यहां पर आपका 1 minute भी waste नहो अगर आप 2 घंटे आयो तो दो घंटे में चार घंटे की नॉलेज लेके जाओ भाई ठीक है अब आपके उपर डिपेंड करता है या फिर नहीं ले जाते हो ठीक है यह आपके उपर डिपेंड करता है तो ले जाना है ना नॉलेज तो फटा फट ले जाओ भाई मुझे कोई दिक्कत नहीं है ठीक है करो फटा-फट B, B, काफी बच्चों ने जवाब दे दिया B, ठीक है C is answer इसमें भी confusion हो रही भाई फटा-फट देखो, इससे गलती हो रही है चलो देखते हैं B आएगा, अच्छा कई बच्चे B बोल ले हैं, कई बच्चे C बोल ले हैं नहीं, अबदुल निहाल बिल्कुल भी नहीं कभी ऐसा नहीं हो सकता है क्योंकि आप इतने तेज़ नहीं हों कि 60 out of 60 ले आओगे सबसे पहले बात दो अपने को दिया, हम क्वेस्चन ध्यान से पढ़ेंगे और ध्यान से लिखेंगे, नहीं तो गलती हो जाएगी BM 1, AP दिया हुआ, यह वाली और एक क्यारक, AP अपने पास है A1, A2, A3, dot, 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 an दो AP है अब पहला के statement क्या था, the common difference of the AP यह वाला, is two more than the common difference of AP अगर इसका common difference, suppose हम D मानते है इसका common difference इससे दो ज्यादा है D plus 2 होगा, इसका बहुत ही अच्छे से ध्यान देना है पक्की बात है कि गलती होगी जो बच्चे खुद से इसे attempt कर रहे होगे अभी तक, उन्हें पता चल लोगा भाई, एक गलती हमने कर दी है ठीक है, if A40 इतना दिये A100 इतना दिये, A40 मतलब कि A plus 39 इसका तो common difference D ही है equal to minus 159 है बहुत अच्छा, और A plus 99 इसका तो common difference D है तो हमने simply D लिया यह minus 399 दिया है तो पूछ रहा है आप एक और relation यह दिया हुआ है सबसे पहली बात तो यहां से हम कुछ obtain करने की कोशिस करते हैं अगर आप subtract करते हैं सब्सक्राइट करते हैं इसमें से इसको subtract करते हैं minus 66 D बचेगा equal to इतना लिख रहा है नीचे तक बहुत अच्छे यहां पर क्या बचेगा भाई 40 इधर से बचेगा और यह 240 यहां पर हो जाएगा है ना यह 60 है 66 नहीं है यह समझ मारा भाई plus होगा तो यह आपका 240 बचेगा गलती हो तो बताना तो D equal to कितना आगया भाई minus 4 ठीक है और इसका जो अब इस वाले का common difference है ध्यान से समझो इस वाले का common difference कितना आजाएगा भाई इसका D आया minus 4 तो यह तो D plus 2 था minus 4 minus sorry plus 2 कितना हो जाएगा भाई minus 2 तो इसका वाला जो common difference है भाई इसका जो common difference यह minus 2 है और यह जो A वाला है इसका common difference minus 4 है यह तो सबसे पहले highlight करके रख लोगे ठीक है जब इतना हमने पा दिया तो बस अब चीजें बहुत ही असान है क्या है B100 is equal to A70 ठीक है और B1 पूछा है तो B100 मतलब B1 plus 99D D कौन से यूज करोगे भाई ये वाला D आप यूज कर दोगे ये गलती तो पक्की बात कर दोगे एक्जाम इसलिए मैं अभी यही से साउधान कर दे रहा B1 के लिए B1 वाला D यूज करेंगे आप minus 2 समझे ये गलती पक्की बात कर दोगे A70 के बराबर है भाई यहां से देखो A के लिए आप सबोजी ये सब A1 था है न A1 plus 70 था तो 69 अब इसका D कौन से है भाई A1 वाले का minus 4 है अभी हम A1 नहीं निकाले थे यहां से A1 आप बढ़े आराम से निकाल सकते हैं A1 चलो निकालते हैं तो A1 कितना आजाएगा भाई minus 3 A1 minus 3 आगा है निकाल लिया होगा आपने तो B1 minus ये 198 is equal to minus 3 minus 49 is 36, 6 ये 3, 46 is 24, 27 तो B1 is equal to minus 279 plus 198 clear है अब क्या आजाएगा भाई 9 में 60 जाएगा 1 ठीक है 17 में सन हो जाएगा 8 और ये minus 1 रहेगा minus 81 ये क्या आगया भाई हमारा ये B1 आगया equal to minus 81 कौनसा option? option number C is correct ठीक है तो छोटी छोटी बातों अगर आप ध्यान रखोगे तो ही जाके आप जही में का question सही कर पाऊगे क्योंकि वहाँ इतना pressure होता है दिवाग में आप question सही नहीं कर पाते है फटा फटा इसका screenshot लो ठीक है जल्ली लो सब कुछ दिख रहा है ले लिए बहुत अच्छी बात है हाँ हाँ इतना ही जी आता है बट बच्चे गलती कर जाते हैं जो यहां पर मैं बताया जब यह वाला हिष्टे को लिखते है ना तो यहां पर गलती कर देंगे कि यह कौन सा ले तुरण तो लिखें कि बीवन प्लस 99 डी इक्वाल टू ए प्लस 69 डी और डी आप हमेशा यही वाला ले लोगे यह गलती मैक्सिमम बच्चे करते हैं एटी परसन नहीं करते हैं बड़ ट्वेंटी परसन बच्चे कर जाते हैं तो मैं नहीं चाहता कोई भी बच्चे गलती करें अगया तो क्लीर था दमदार था प्वेश्ट के लिए बिलकुल था हाँ हाँ यह आरसी बहुत बढ़िया है देखो क्वेश्टन करना क्या है बस बिसिकली प्रेक्टिस आपको है ना जितना प्रेक्टिस आप तो रुको तो नहीं अच्छी बात है आपके लिए फटा फटी यह वाला क्वेश्टन भी करो विलिन टू मिनट दो मिनट के अंद हाँ आपको प्रेक्टिस ने बिल्कुल सही बोला प्रीवियस एर क्वेश्टन अभी के लिए अभी के लिए प्रीवियस एर क्वेश्टन बढ़िया है ठीक है कोई भी ले लो आप अर्यंद का ले लो या फिर जिसकी भी बूक हो आपके पास प्रीवियस एर क्वेश्टन 2019 2018 2017 का आप बना लो निश्ची दूरूप से आपके बूस्ट हो जाएगा है ना अब जिससे जिसने कॉड्रेटिक पड़ोग अगर आप एक बार उठा के देखोगे तो आपसे प्रिवीश एर क्वेश्टन बन रहे होंगे भी हंड्रेट परसेंट बन रहे होंगे तो अभी तक कुछ लेवल में इंप्रूब्मेंट लगा आपको दो दिन में फटा फूट चैट सेक्शन में बताओ फिर उसी आपसे महिनत किया जाएगा भाई है दो भाई फटा-फट क्या कर रहे हो नहीं देना है जवाब बन रहा है बहुत अच्छी बात है बस अभी टूबी इक्वल सी ऑप्सन सी ऑप्सन चलो भाई कई बच्चों ने सी बोल दिया 78 चलो देख लेते हैं बाई कई बच्चों सी और कई बच्चों ने डी बोला ठीक है अच्छा सबसे पहले बात यह एपी में अच्छा यह वाला फामलर सबको पता है ना टूबी क्योंकि अब बार बार मैं ऐसा नहीं चाहता लिखूं कि भाई यह 14 माइनस 3 के पाउसा पोजी एक कुछ भी है यह और इक्वल टू भाई इसके माइनस 14 क्योंकि फिर वही बात होती 14 इधर ले जाओगे 28 हो जाएगा और यह इधर लागो तो सर्म हो जाएगा मतलब कि अग हाला कि हम आगे डिसकस करेंगे है ना तो अगर AP है ABC तो याद रखना हमेंसा 2B is equal to A plus C होता है यह हमेंसा याद रख लेना हो सकते हैं कई बच्चों को ना पता हो ठीक अब हम करेंगे सबसे पहली बात हो यह AP में तो 28 is equal to 3 to the power 2 sin 2 alpha minus 1 plus 3 to the power 4 minus 2 sin 2 alpha clear है वह अच्छी बात है बाई अब थोड़ा से इसे solve करना कैसे किया जाए ऐसे कर सकते हैं 2 sin 2 alpha divided by 3 हमने किया plus 3 to the power 4 divided by 3 के power 2 sin 2 alpha हमने कर दिया वाह यह दोनों चीज तो हमें सेम दिख रहे हैं यह उपर वाला यह वाला है ना तो हम क्या करेंगे अब power 2 sin 2 alpha को x suppose t p q r कुछ भी मानों आपकी मर्जी है ओके अब क्या आ रहा है भाई अब हमें सिंपल सा दिख रहा है कि 28 is equal to t by 3 plus 3 3 9 3 जा 27 3 जा 81 divided by x माना है ना में x ले दो यहाँ पर clear है अब क्या बच रहा है भाई यहाँ पर 3 8 जा 24 3 2 जा 6 84 और यहाँ पर x equal to x square plus 243 और यहाँ पर बस यही बच रहा है बिलकुँए अब क्या है भाई इससे थोड़ा सा solve करेंगे x square minus 84 x plus 243 is equal to 0 फटा फटा फटराइज करो 81 और 3 का multiply आपको 243 आता है तो हमने किया फेक्टराइज से x square minus 81 x minus 3 x plus 243 is equal to 0 common लिया हमने x equal to 1 तो आगे 81 ठीक है और 1 तो x equal to कितना आगे भाई जब यहाँ से common लोगे minus 3 x equal to 1 तो आगे भाई 3 clear है okay अब ध्यान से समझना मैं इस चीजों को erase कर रहा हूं बस हमें यह पता है भाई कि x को हमने कितना भाई यह हमने माना था एक्स 3 के पावर 2 sin 2 alpha को हमने माना था x ना अब मैं इसे erase कर रहा हूं और x कितना है भाई x आया 3 और 81 जो इसे erase करते है फटा फट इसलिन सौट जिसे लेना हो ले दो जल्दी हो गया ना हो गया इसलिन सौट बहुत अच्छी बात है इसे हमने erase किया भाई फटा फट इसके आगे का calculation करते रहो मेरे साथ साथ आपका भी पेन और दिमाग और हाथ कान चलना चाहिए बाई है ना सुनना मत बिल्कुल तुरंट तुरंट नोट करते रहो बहुत तेजी से अब भाई एक तो कह रहा है कि 3 के पावर 2 sin 2 alpha equal to एक तो बात हो रहे हैं एक तो यह बात हो रहे हैं बहुत अच्छा तो यहां से हमें मिल जागा 2 sin 2 alpha is equal to 1 मतलब कि sin 2 alpha is equal to 1 by 2 clear है नहीं हो रहे हैं तो कोई बात नहीं है वैसे हो रहे हैं तभी इतना देर तक तुम लोग लेक्च्चर देख रहे हैं भाग जाते हैं है ना एक तो भाई अपना कंडिशन बना था थरीके पावर 2 sin 2 alpha is equal to कितना आ रहा था भाई 81 एक आ रहा था ना कहां हमने एरेज कर दिया क्या 81 आया था था थरीके पावर जो भी आया था 4 आया था यहां 81 आया था ठीक तो यहां से कंपेर को को sin 2 alpha कितना आ जाएगा भाई 2 क्या sin की value कभी 2 आती है कभी नहीं आती क्यूंकि आपको पता है जो sin करें जब यह हो यह जो भी है अभी इससे मतलब नहीं थोड़ा सा दिमाग आपको लगाना पड़ेगा च्छटमा टर्म बस पूछा है यह गायब तो 3 पाउट 0 1 कॉमा 14 कॉमा यह जो भी आये हमें इतना क्लिक्वेसर नहीं करना कि कि इतना टाइम नहीं है है न सिक्स्ट टर्म आपसे पू यह था कि सी और डी होगा ओप्सन नंबर एही सही है इसका यह बाद में अथरवा यादों ने दिया ठीक है बट अच्छा बहुत बढ़िया ठीक है ना तो जल्दी बाजी नहीं करने है भाई देखो कुछ भी क्वेस्टन नहीं है मैं आपको अगेन समझा रहा हूं सबसे पहला काम तो आपको एकदम कूल डाउन रहना है फरवरी अटेम्ट को यह समझना है कि अभी में पस थीन अटेम्ट हैं बटकर नहुक्त अई इक्दम रिलेक्स हो के लिएक्स मैं तॉक्सिक गेंगिन को ठीक है लास्ट इस्टेफ है मैं समझा ऑब आप match अब आप फा एकलो फेल्फ प्र का आप एठी टीनो टर्म नहीं निकाल सकते तक यहां alpha pi by 12 रखो कि कितना है गा sin pi by 6 sin pi by 6 1 by 2 1 by 2 into 2 1 तो 3 के पावर 1 minus 1 3 के पावर 0 मतलब पहला वाला term गया 1 दूसरा गया 14 तीसरा यह जो भी हो अभी मतलब निकर कि हमें time बचाना है पूछा कहा 6 term 6 term को क्या लिख तो a plus 5 d a कितना है इस a p में यही तो a p दिया है ना भाई a तो भी या 1 है प्लस और d कितना है common difference 14 में से एक जागा 13 तो 13 into 565 प्लस 166 ठीक है music mantra बढ़िया है आगे या हरसित बहुत अच्छे very good यार यह तुम font कैसे बदल देते यूटूब पे हम लोग को भी सिखाओ भाई रियार अनुभव तुम भी हाँ जिसमें 100 ट्रिक लगेगा मैं वह बताया करूंगा ठीक है आ गया समझ टॉक से गेमिंग बहुत अच्छे चलो भाई फटा फट नेक्स क्वेश्चन की और मूप करो जल्दी जल्दी दो मिनट के अंदर इसे भी सॉल करो तब मजाएगा न इप दे सम अफ फ़र्स्ट 20 टर्म्स अफ दे सिरीज लॉग 7 के पावर 1 बाई 2X प्लस लॉग 7 के पावर 1 बाई 3X प्लस लॉग 7 पावर 1 बाई 4X प्लस डॉट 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 इस 460 कहां तक का पावर 1 रहता है न तो इसका प्रॉपर्टी सबको अपत्र बीर अम सामने आजाता यह लॉग यह भी यह वोजाता है ठीक है अगर वहिया कोई कहे कि लॉग है यह भी है इसके power n है और यहाँ पर simply a है तो जो n है न यहाँ पर जब आता है तो 1 by n हो जाता है log यह b है और यह a होता है तो जो base वाले के power में रहता है वो 1 by के form में चला जाता है और जो यहाँ पर power में रहता है जैसे a के power m था वो simply यहाँ पर multiply हो जाता है समझ में बिया रहा होगा कि जो नीचे है उसका उल्टा हो जागा 1 by n तो simply यहां भी वही कहां नहीं हो 1 by 2 है तो यहां बाहर आपका 2 हो जाया करेगा clear है अब करो भाई फटा फट करो फटा फट हो रहा है ए ए ए कई बच्चों ने अंसुल मिस्ट्रा ने ए बताया अथरवा यादों ने बताया ठीक है बहुत तेजी तेजी जवाब दे रहे भाई मैथ में आप 60 प्लस 70 प्लस एक्सवेक्ट कर सकते हो अगर आप वाकई में दो महीने जम के पढ़ दो है ना जम के मतला इल्क्तम खतम कि भी बोला भाई प्रतिक जैस वाल गलत बोले भाई गलत बहुत ही गलत चलो देखते तो मैंने क्या का भाई कि जब इस तरीके से कुछ लिखा वह आए तो यह जो वन बाई टू है यह वन बाई के फॉर्म में आ जाएगा मतलब कि वन एन को हम कुछ ऐसे भी लिख सकते हैं क्या लॉग बी एक के पावर में हम वन बाई एन भेज दें बिल्कुल भेज सकते हो भेज सकते हो नहीं यह वन बाई एन फिर से यहां पर आ जाएगा यही प्रॉपर्टी है तो यहां भी आप ऐसा करोगे तो लॉग 7 है ना एक्स के एक्स स्कॉर प्लस लॉग 7 x क्यूब प्लस लॉग 7 x के पावर 4 प्लस डॉट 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 यह 20 टर्म्स तक की बात हो रही है भाई 20 टर्म्स तक की है आप देखो लॉग के प्रॉपर्टी होती है ना कि भाई लॉग m into n into p into q है तो यह सब एड हो जाता है लॉग m plus log n plus log p प्लस लॉग क्यूँ तो ही चीज यहां भी है सबका बेस सेम है तो यहां पे ले लो भाई अब यह हो जाएगा multiply ठीक है x square into x cube into x के power 4 dot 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 20 times तब की बाते हो रही है clear है यह sum अभी कितना दिया हुआ है यहां पे 460 इसे भी लिखते है चलो नहीं तो बाद में confused हो जाओगे 460 दिया हुआ है clear है अब दिख रहा है भाई कि log 7 x के power 2 plus 3 plus 4 plus dot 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 up to 20 terms की तना दिया है भाई 460 बहुत बढ़िया लग रहा है सुनने में तो अब क्या है भाई log 7 x के power ही इसे हम add करेंगे 20 term है न बहुत अच्छी बात है तो n by 2 ठीक है अब क्या है भाई यहां पर 20 terms है पहला term क्या है 2a plus n minus 1 20 terms 19 into d कितना है भाई 1 है तो यह हमने ऐसे कर दिया है न यह 460 के बराबर है चलो हमने लिखा भी हुआ था वहां पर अब इसे मैं erase करता हूं जिस इस property की screenshot ले लो ले लिए होगे ठीक है इसे हटा देते हैं भाई अब कुश्यन में कुछ नहीं बचा है सिंपल सा केल्कुलेशन है जिन बच्चों से नहीं हूँ आप यह कैल्कुलेशन ट्लिस्ट करें अपने कॉपी पहना तब जाके चीज़ें और अच्छी होंगी अपकी ठीक है अब क्या है भाई लॉग 7 अब यह उपर वाला एक से पार हम हम नीचे लेते आते हैं तो 10 यहां पर जाएगा थी यह क्या बचेगा तू बचेगा लॉग 7 एक्स टू बच गया इधर लेके जाओ सॉरी टू है ना इधर लेके जोगा सेबन का स्कॉयर हो जाएगा एंस्वर क्या है आप्सिन नंबर एइज करेप सेबन स्कॉयर या फिर 49 है क्लियर है भाइ दिव्या पाल चारी दिव्या यह बताओ सेब्टेंबर 5 2020 में यह कुछा गया हो कह रहा है और आगे और वह में देखना है ठीक है तो यह क्लियर हुआ या फिर से समझाना है फड़ा फड़ बताओ फिर हम आगे मूप करें जल्दी भाई और लाइक हो जाने चाहिए जितने लोग देख रहे हैं ठीक है एक बार और समझा दो अच्छा एक स्कॉयर कैसे कैसे हुआ अरे यार तुम लोग भी बदलने लगे यूटूब पर मुझे भी सीखना हुआ आज यूटूब पर देखके अब यहां पे हमने क्या किया भाई एक प्रॉपर्टी यूज किया अगर यहां व्न बाई टू है यहां वन बाई एन हो जाता है मतलब यहां पर तू आजाएगा है इस तू को मुँवर भी सकते एक सक्वाईर भी कर सकते तो वही चीज हमने हर जगह पे कर दी बहुत अच्छा अब हमने एक प्रॉपर्टी लगई log m into n कितना होता है log m plus log n होता है वही चीज लिखा न log m plus log n plus dot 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 तो हमने क्या कि log m into n वाला लगा दिया log x square x cube dot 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 लगा दिया है ना अब देख रहे हैं base same है तो power add हो जाएगा ना तो power add कि 2 plus 3 plus 4 dot dot up to 20 terms इसका sum तो बहुत ही ज्यादा easy है हमने sum निकाल लिए x के power n by 2 2a plus n minus 1d n कितना है 20 term है 19 d कितना है 1 है कर दिया हमने और यह जो x के power उपर है पता है log x के power n है n log x हो जाता है हमने इसे नीचे लेकर आया और यहां पर 460 कैलकुलेट किया तो यहां पर log 7 x is equal to आपका बच गया कितना यहां पर 2 था न अब जब भी आप बेस चेंज करते हैं जैसे यहां पर log है न तो जैसे कि आप देखते हो कि भाई log e x अगर होता है 2 आप x को कर तो e square यह उदर आप बेस देखते हो सिंपल सी यहां भी कहां नहीं आप जब बेस चेंज को को तो यहां पर आपका ऊपर चला जागा सेमन और यह इसको यह भी आपकी प्रॉपर्टी होती है आप इसे याद कर सकते है ठीक है ठीक है once tell the log property again ठीक है मैं इस question में बता देता हूँ log प्रॉपर्टी log अगर जो बेस में है a है ना और यहां पर suppose यहां पर b है ठीक अगर b के power m होता है भाई तो हम m को सीधे यहां पर लेते आते अगर लाग यहां पर b हो जाता है जब उपर वाले पर पावर कुछ यहां पर आके power m है है यहां पर कुछ नहीं है सपोज था थीक है तो यह जो अगर नीचे लेक्या होगे तो फिर यही चीज तो बन रही एंग वन भाई एंग लॉग एंग बी तो कि इसके पावर मुझ पर वाले के तो यही चीज तो बन रही तो वही हमें प्रॉपर्टी यूज की है अब क्लियर ओगया होगा भाई है ना चलो फटा फटा पक्षzdN solve करने कीकोशिस करो यह वाला क्कॉषण ठोड़ा सा दिमागया क्कुषच्चे है थोड़ा सा आपको दिमाग लगाना पर सकता है है क्योंकि यह सुरृभित आय ना इसमें a1 a2 a n b given a p question बड़े अराम से पढ़ना है मैं फिर से बता रहूं बड़े प्यार से पढ़ना है question whose common difference is an integer and sn equal to आपको कुछ दिया हुए if a1 equal to 1 an equal to 300 and आपको एक condition भी दी हुई है then the ordered pair sn minus 4 an minus 4 is equal to यह question थोड़ा साब को दिमार लाना पड़ेगा तो फट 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 दो तीन मिनट के अंदा सोचो at least हाथ पैर मारो कुछ आगे step कुछ conclusion तर निकल जाओ फिर यहां प्याओ देखने जल्दी जल्दी देखने बर कि बाद कितने question करना sufficient है प्लीज बताओ sir Mr. Intelligent मातर आप 10 से 12 question करेंगे खुद से है ना जो 2019 है 2018 पूछें बस आपका काम हो जाएगा ठीक है लेकिन याद रखना कि जब question आप कर रहे हो 12 से 15 यह 10 question तो उसका solution आपको नहीं देखना है और सपोज जिस case में solution देखना पड़े है सपोज AGS का question आ गया अरिथमेटिक जिमेटिक से आपसे question नहीं बना तो आप make sure यह करोगे कि भाई फिर सो टॉपिक आके किसी भी बुक से पढ़ोगे तब जाके आप कह सकते हाँ यह 10-15 question में लिए sufficient है ऐसा नहीं कि 10-15 solution देखके बना दिया है ना अच्छा कई बच्चे बताने भी लगें इसका एंसर बहुत बढ़ी है यान गजब बहुत ही अच्छी बात है भाई नहीं अब से बस आप previous year questions करो कोई DPP की जरूरत नहीं पड़ेगी आपको ठीक है नहीं दनो मेजेश्टियम यूपी वाले हैं जो तुक्का ही लगा दो at least तुक्का ही लगा दो तो जिसे भी अनकेडमी पे जो अपना क्लास होता है आपका special classes उसका कोई cost नहीं जिसे वहां पे देखना है तो आपको नीचे दिख रहा होगा link में है ना सूरज मौरयाज profile link तो आप वहां पे क्लिक करके वहां जाके follow कर लो क्योंकि यही questions में सामको भी वहां कभी कभी practice कराता हूं या फिर कुछ और चीज़े वहां पे होती है ठीक है तो make sure कि आप वहां पे follow कर लोगे तो सही रहेगा आपके लिए ठीक है क्लास इंड होने के बात करें ना नीचे एक दम दिया हुआ है profiling जो अनकेड़मी एप पर होते हैं problem session क्योंकि वहां पर एक मज़ा आता है जैसे यहां पर 75 students यह देख रहे हैं ना तो वहां पर एक poll create हम कर सकते हैं ना जब आप poll create करते हैं तो वहां पर मज़ा आते देखने में लीडर बोर्ड भी शेयर होदा थोड़ा सा इंट्रेस्टिंग लगता है ना तो वहां पर जब किया करेंगे तो आ सकते हो आप अच्छा चबड़ियां चलो ठीक है नहीं हर से जैन आइफोन 11 प्रो है चलो ठीक है अब आगे बढ़ते हैं अभी तक क्वेश्चन हुआ नहीं आपसे करते हैं देखते हैं क्यों नहीं हुआ कि क्या रीजन है सबसे पहले बात तो बहुत यह कॉमन डिफ्रेंस जो है ओ इंटीजर है अच्छा पहला पढ़के हमने यह कंक्लूजन निकाला क्यों निकाला क्यों आगे क्वेश्चन में दिक्कत नहीं हो ठीक है एंड एसन इक्वल टू यह दिया हुआ है तो एसन इस इक्वल टू आपको भाई एक सम दिया है a1 प्लस a2 प्लस डॉट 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 प्लस a n ठीक है बहुत अच्छी बात है if a1 is equal to 1 a1 1 दिया है और a n मतलब last time a n दिया है आपको 300 और n आपको दिया हुआ है 15 से लेके 50 के बीच में है तो मैं फिर से करूँ question बड़े प्यार से पढ़ना है दिमाग से पढ़ लिया a n equal to क्या होता भाई a plus n minus 1 d होता है ठीक है ध्यान से समझना कितने असानी से question होगा 300 यह minus 1 हो जाएगा equal to n minus 1 d होगा ठीक है n minus 1 d is equal to 299 होगा d is equal to क्या होगा 299 by n minus 1 लेकिन ध्यान से यह समझना है हमें कि भाई यह जो भी हो n minus 1 भाई तुम divide करो मुझे कोई दिक्कत नहीं कोई problem कोई परसानी नहीं है लेकिन divide करना ऐसे कि यह इंटीजर ही बने तो अब इंटीजर बनाने के लिए ध्यमाग भाई क्या कहरें कि d आपका इंटीजर ही रहना चाहिए ऐसा नहीं कि n की कोई भी value अप ले लिए 15 से 50 के बीच में नहीं 15 से 50 के बीच में एक ऐसी value लेना ताकि यह प्राइब करें तो यह इंटीजर ही बने अच्छा इंटीजर बने तो मतलब कि इसका कोई भी factor नीचे आए ना भाई ताकि यह cancel out हो जाए तभी तूपर इंटीजर बनेगा मतलब कि ऊपर कुछ भी factor 2 x 3 जो भी बने और नीचे जो भी बने आपका डिवाइड हो तो आपका ऐसा कुछ factor बने कि नीचे वाला उसे cancel out कर दे बताओ इतना clear है कि नहीं फटाफट क्लियर है कि नहीं हो गया है चलो अब क्या है भाई ऊपर देखना है हमें क्या बनाना है factor तो 299 के कौन-कौन से factor है भाई ध्यान से देखो 13 23 23 23 सपोर्ज हमें एक बार ले जा रहे है तो 21 यह 1 हो जाएगा यह 3 हो जाएगा यह 13 हो जाएगा तो क्या 23 और 13 के अलावा भी है हम 2 299 की कोई factorization possible है भाई यह बिलकुल नहीं है है ना तो D is equal to क्या है भाई 23 23 बटे N-1 मतलब N-1 वाले भाई सहाब यह तो 23 होना पड़ेगा यह तो 13 होना पड़ेगा नहीं तो cancel नहीं होगा तो यह D integer नहीं बनेगा है ना अब मतलब कि Boundation होगे यह तो N-1 भाईया तुम 13 ब नहीं बन जाओ तभी तो यह इंटीजर बनेगा अगर N-1 16 ले लोगत कैंसील नहीं होगत इंटीजर कहां से बना यह तो N यहां से 14 आएगा यह तो N यहां से 24 लेकिन एक condition भी दी होई है क्या condition है भाई कि N जो आपका है 15 से लेके 50 के 20 में होना चाहिए है ना लेकिन यह वा 24 मिल गया ना N तो सबसे पहली चीज तो हमें मिल गई भाई N equal to 24 लियर है अब क्या करना है भाई यहां पर D भी निकाल सकते हैं तो 24-123 तो D मिल गया हमें 13 लियर है अब हमें निकालना क्या है SN-4, AN-4 क्या इसके बीच में जगा छोड़ाओ बहुत दिमागदार था मैं बाकी देज ना करना पड़े इतना चलियर होगे N 24 लियर है अच्छा अब क्या निकालना है SN-4 निकालना है है ना तो सबसे पहले तो हम A N या फिर आप इसे बोलो T N निकालेंगे जो की होता है A plus N minus 1 into D ठीक है A कितना है भाई आपका A अभी आपको यहाँ पर A1 आपका 1 है ठीक है यहाँ पर 1 है ठीक है प्लस आपका N minus 1 into यह D है D कितना आपने निकाला है इदर पीछे जाना है 13 है ठीक है 13 है यह भाई निकालना कौन सा टर्म था हमें यहाँ पर N minus 4 वाला ठीक है A N minus 4 हमें निकालना है ठीक है और N हमें मिल निकालना है या फिर आप सीधे यहां पे लिखो भाई कि हमें सीधी बात है वाई 20 टर्म निकालना है या फिर ए प्लस 19D आप कर दो समझ मारा है चीज ए प्लस 19D आपने कर दिया जब तो ए हमें पता है 19 इंटू आपका अब इसका मल्टिप्लाइ करो फटा इसका एंसर बता दू कितना आजाएगा इसका एंसर आजाएगा 248 यह कहानी हो गई है क्लियर हो रहा है बहुत अच्छे अब क्या है एस एन-4 निकालना है न कितना था यहां पे 24 था एन-4 20 मतलब एस 20 आपको निकालना है n by 2 2a तो मतलब 2 हो जाएगा प्लस n माइनस 1 n कितना है 20 19 इंटू डी 19 गुड़े 13 अब इसे आप सॉल्व करेंगे यह सॉल्व करने पर आपका कुछ आ जाएगा 2490 तो कौन सा हो गया 2490 और 248 यहां पे देखो 2490 और 244 कौन सा है option नमबर d is correct तो था अंदा दिमाग वाला question आया हुआ कुछ समझ क्लियर हुआ see ठीक है बहुत बढ़िया है हो रहा है क्लियर भाई समझ मारे ही चीजें साइड लो भाई साइड हो जाता हूँ एक बार स्क्रेंट ले लो आप लो ठीक है तो अच्छा question था थोड़ा सा आपको यहां पे दिमाग लाना था कि क्यों लिखा हुए लुए और क्यों यह एन की संदिविये भाई कि इसलिए यह टीक कंडिशन निकाल पाए आप वहां सदी निकाल लिए बेवकूप तो है कि यह दोनों सापको देगा है न तो जब कंडिशनस दी तो उसको आपको हिंड के तरह लेना है यह कंडिशन दिया क्यों है और यह सी मेंड की तरह उसे ट्रीट करोगे तो निश्ची द्रोब से आप सही कर पाएंगे हैं ना समझ आई बात क्लियर हुगा बताओ भई आगया समझ ठीक है न तो यही थोड़ा से आपे दिमाग लगाना था और कुछ नहीं और तो बाकी चीज़ें आपको समझ में आहीं गई होंगी ठीक है तो इतना काबिल आपको बनना है कि यही में में यह सब दिमाग लगा सको लगाओ के कैसे सीधी बात है जब आपको एक हिंट के तरह इसको अप्रोच करना है कि एक हिंट दिया हुआ है क्यों डी इंटीजर क्यों यह एन की कंडिशन दिवी इस स्टेप के लिए दिया हुआ है सीधी से बात है ताकि आप एन और डी की वैल्यू निकाल सको तभी आप यह निकाल सकते और कुछ चीज यह थोड़ी दिया हुआ है ना जब तक नहीं पता हुआ है कहा से स्ट माइस फोर निकाल हो गया ठीक है चुलो आगे बढ़ते हैं यह वाला करो यह भी बढ़िया क्वेस्टेन है ठीक है थोड़ा से इसमें भी आप अपन्फ्यूज हो सकते हैं क्या करें इफ फॉस्ट टर टर्म करा है तीन है एंड सम पहले पचीश टर्म का है इक्वल टू दसम अफ इस नेक्स्ट फिप्टीन टर्म यही चीज यहां पर आप दिक्कत खा सकते हैं यहीं पर आप कन्फ्यूज हो सकते हो है ना देन दा कॉमन डिफ्रेंस आप दिस सेपी सिंपल सा क्वेस्टन है फ वज़े से पहले कभी हुई है क्या छुट्टी नहीं होई ना तो क्यों इस फिराक में उगी छुट्टी होगी बिल्कुल नहीं होगी समझे फटा फटा फट विदिन त्रू मिनट इस क्वेस्टन को करो और बताओ चीजों को ऐसा कुछ नहीं कि बहुत कठीन क्वेस्टन बहुत ही इजी क्वेस्टन है सबसे असान सायद है ना अभी तक का सबसे इजी क्वेस्टन और पढ़ना है वेदी गूड यहीं जोस रहना चाहिए यहीं मंग बहुत बढ़िया ठीक है फटक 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 एंसर यहां पर पोल हो गए रहा होता तो मज़ा आता करने में भाई कौन सा बच्चा सही बता रहा है तो में एक सब्सक्राइब को प्रोफाइल मुझे फॉलो कर लेना डेस्किप्सिन बॉक्स में लिंक दिया है तो वहां पर कोई भी एंसर नहीं दिया है भाई करो फटा फट और एंसर दो मुझे आज पढ़ना है बहुत बढ़िया वेरी गुड एक बच्चे ने बता दिया भाई ए बी और पीटा ने बताया बी और कई बच्चे ने बताया सी अंको शौदरी ठीक है बी होगा अच्छा चलो देख है बाई कि कितने गधे हो आप लोग है ना हो गया दो मिनाट ठीक है नितिन सेखर तो कल आया था शायद यार मेरे सेशन में चलो देखते है इप फर्स्ट तर्म आफ एपी इस थ्री यह कह रहा है कि थ्री है ठीक है एट एट पहला जो पच्चीश तर्म हो इक्वल है कितने के to the sum of its next 15 टर्म यहीं पर मात खा जाओगे कि पचीश के बाद जितने टर्मस है सपोजे 40 तक उसका सम करा है बराबर है इसके बराबर किसके बराबर पहले पचीश टर्म का is equal to the sum of its next 15 टर्मस पचीश के बाद के 15 टर्मस के सम के बराबर है अगर यह लिखना हुआ त सम मतलब कि एस 40 है ना इस 40 में से इस 25 को अगर हमने घटा दिया थी यही बात तो यहां पर लिखी है और यही बात क्या भी रहा है कि 40 में से इस 25 गटा तो इस 15 टर्म का सम के बराबर है पचीश टर्म सुरू का क्या है इस the first term of 23 है तो हमने no down कर लिया and the sum of its first 25 टर्मस is equal to the sum of its next 15 टर्मस अगले 15 टर्मस के बराबर है भाई है ना तो यहां पर यह condition हमने लिख लिख ली सबसे पैदत अपने mindset में इतना बिठाल लो कि आगे का 15 टर्म कितना हो अगर 40 में से सुरू का 25 घटा दो यही तो 15 बचा बस clear है भाई और कोई बात ही नहीं है है ना यह condition ह तो मतलब 2 times s 25 is equal to s फोटो और यह बहुत easy question है ठीक है इसमें गलती का कोई chance नहीं होना चाहिए 2 into क्या पूछे common difference ना n by 2 है ना 2a कितना है 3 है 2a plus n minus 1 24 यहां पर d is equal to n by 2 ठीक है 2a 2 into 3 6 plus n minus 1 d मतलब यह 39 d अब इसे solve करना है basically लिए यह हो गए गायब यह हो गए भाई साब 20 यह पांचों के 20 यह पांच पचे 25 यह बचा क्या 56030 plus 120 d is equal to यहां पर क्या बचे का 46024 प्लस 4936 चार्टिक बारा तिन 15 दी इतना बच गया 30 में 24 जाएगा भाई 6 is equal to यहां पर 46 इतना आसान सा question था बट फिर भी maximum बच्चों ने गलत किया था क्या इस question में दम था क्या नहीं था ना ऐसी गलती मत करो इजी था है ना जी में में पूछा था यह आएगा बाद में सब ने यह बोला ठीक है तो यह गलती नहीं करने आप लोगों को मेक्सिर कि यह गलती कभी रिपीट नहीं होनी चाहिए दिवांज करता आई हैं यह बोट बढ़िया है ठीक है ना तो बहुत बढ़ियां है तो जितने नए आए हो लाइक कर देने स्ट्रीम को ठीक है तो गलती मत करो ईया अगर गलती करो गे तो भाई दिक्कत है है ना और जब दिक्कत है तो दिक्कत है मज़ा गया बहुत बढ़िया आगे बढ़ें आ जाओ आगे क्या करा है इन दसम आप दशीरीज दखो इन के जगा इफ होना चाहिए पहली बात तो ठीक है इफ दसम आप दशीरीज 20 प्लस 19 3 तरी बाइफ 5 इस तरीके से लिखाओ आपको पता है आपको पता है अ अप्ट तक कहानी है इसका सम एंट तरम सक 428 है और जो एंट टर्म है वह निगेटीव है यह फिर एंट तर्म क्या है ठीक है फटा फटा एंचेश यह वीदिन 2 मिनट्स जल्दी से और मेक सिवर कि आपका हाथ रुकना नहीं चाहिए कहानी नहीं चले यहाँ पर तुर्णत तुर्णत हाथ आपका हीलना चाहिए पेन कॉपी पर है ना नहीं हीले कर बहुत पिटाई हो सकती भाई साब बता दे रहें अभी से कि समझे है कि बताओ कि हो रहा है कि हो रहा है बाई बी एक बच्चे ने बता दिया बाई अनिरूध राठी ने कि अच्छा विसाल बहुत बढ़िया है ठीक है एक मिनट हाँ हाँ एक मिनट ले लो ठीक है क्योंकि थोड़ा सा दिमाग लगा लोगे थोड़ा सा हाथ पहरी ला लोगे तब ही जाके काम बनेगा नहीं तो इस तरीके से चीज़े तो कहानी जैसे लगने लगने करो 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 फटा फट वेरी गुड़ आसु तोस एंसोर आजाना चाहिए था तुमसे अगर हो अच्छा अभी तुम्हें नहीं पढ़ाए गई है ठीक है कोई बात नहीं टेली स्कोपिंग स्रीज अब तक एंसोर आजाना चाहिए था भाई है ना अभी तक तो आपका एंसोर आजाना चाहिए था इलाइट बैस्टू कैसे जोइन करें कि रेंकर जहीं पर आप जाओ कोई भी वीडियो देखना है ना उससे रिलेटेड वहां पर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिलेगा ओके भाई किसी से नहीं हुआ अब एक मिनट भी आपका बीद गया है तो सुराई ट्राई इतने इजी क्वेश्चन को करने के लिए क्या मुझे अब हाथ पैर मारना चाहिए करें आज आओ भाई आज आओ मैदाने जंग में किसी से नहीं हुआ सब मेठाड होगा हार्ति विजय टेंसन के लिए तुमने अभी नहीं हो क्वाड्रेटिक देखो न क्या होता है कैसे होता है चलो भाई अब मैं तयारी करता हूँ इसकी करने की आप से तो होने से रह गया है ना बेजिती करा दो गया लग से बाई सबसे पहले बात यह स्रीज मैं ऐसा तो कभी प्रिफर नहीं करता हूँ मैं ऐसा करूँगा भाई कि यह 20 लिखा है और यह 96 लिखा है यह 94 लिखा है यह end times तक की बात हो रही है और मैं यह भी नहीं प्रिफर करूँगा कि ऐसे लिखा हूँ मैं क्या करूँगा इस 20 को हटा दूँगा ठीक है इस 20 को हटाने के बाद 20 को मैं लिखा हूँ 100 भाई 5 लिखा हुआ है यह हमें है और इसका सम दिया है 488 यह इस तरीके से मैं कुछ राइट डाउन कर दूँगा क्या यही सीरीज में यहां लिखा हूँ बिल्कुल यही अब यहां से देखो तो इसमें particular A आपको मिल जाएगा 20 फर्स्ट टर्म आपको 20 मिल गया और common difference कितना मिल गया minus 2 by 5 यहां से भी करो minus 2 by 5 हमें common difference मिल गया दिख रहा है यह हमने उपर लिए साइड में अब क्या है बाई SN equal to दिया हुआ है आपको 488 है ना अब कैसे करना बाई n by 2 ठीक है 2 A तो 2 A कितना है 22 A हो जागा 40 प्लस N minus 1 और D कितना है बाई minus 2 by 5 है है ना is equal to कितना है बाई 488 है यह चीज दी हुई है अब थोड़ा सा simplification है है ना अब क्या करना है यह अंदर जाएगा तो यह हो जागा 20 N ठीक है 2 गायब कर देगा इससे यहां पर minus N into N minus 1 के साथ यहां पर minus N square plus N is equal to 5 8 जा 40 और यहां पर 5 8 जा 44 तो 4 5 हो जागा 2440 हो जाएगा clear है एन square यह 100 और यह 100 हो जाएगा तो minus 100 N plus 2440 is equal to 0 हो जाएगा clear है ठीक है भाई अब इसका factorization करोगे कि भाई 2440 को हम 101 और 2440 में कैसे करें कि भाई यह इसका multiple हो जाए देखो इस case में अगर suppose आपको वहां strike नहीं करता तो आप करोगे क्या सीधे सिधरा 4 method वहां पर लगा दोगे ठीक है अभी तो हमें पता चल जाएगा कि 61 और 40 अगर आप लें तो वहां से हो सकता है काम ठीक है वहां पर आपको यह strike नहीं करेगा तो आप simply क्या करोगे भाई कि आप सिधरा अब देखना है कि 40 और 61 में कौन सा है ठीक है अब चलो आई होप ले लिया होगा आपने इसका कोई जरूरत नहीं है हमने निकाल देखना हो जिससे बाद में देखना हो देख लेना ठीक है ओके यहां पर था तो इरेजर चूच करते हैं ठीक है अब कुछ नहीं बचा आप सिंपल सा केल्पिलेशन बचा है हमें एन की वेलूज मिल गई अब हमें सिंपले टी एन लिखना है और टी एन भी बड़े आराम से आप लिख सकतो है ऐसा कुछ कठें नहीं है ठीक है चलो टी एन अगर हमें तो 40 पे हमें दिख रहा है बाई कि इसका जो टर्म है यह पॉजिटिव आ रहा है मतलब कि ग्रेटर दैन जिरू आ रहा है ना आपको 20 है प्लस एन माइनस वन एन आपने 40 लिए तो 39 इंटू डी कितना माइनस टू बाई 5 है ठीक है जब मल्टिप्लाई किये था हमें यह मिली है ती 60 के अगर सपोज हम बात करें बाई तो कितना आ जागा भाई ए प्लस 60D लिया रहा है यह कितना हो जागा भाई 60 इंटू माइनस टू बाई 5 यह कितना जा रहा है और आ कितना रहा है ध्यान से देखो तो यह 5 यह 1 12 हो जागा ट्वेंस 24 20-24 माइनस 4 आ रहा है भाई ठीक है एन्थ टर्म माइनस 4 क्केशिण ध्यान से कराय कि एन्थ टर्म इस नेगेटिव होना चाहिए तो सीरी सी बात है यह एन एकल टू 61 यह तो गलत इसमें तो आपको पॉजिटिव आ रहा था कितना रहा था यह वाला तो हम लेही नहीं सकते हैं क्योंकि यह ग्रेटर देन जीरो आ रहा है यह वैलू कितनी आ रही है माइनस फोर तो आया समझ क्लियर हुआ बीबी बहुत बड़ी है अनुरुद तुमने दिया था हाँ सही है तो आया समझ थोड़ा सा दिमाग लगाना था इवन दिमाग क्या बस यही करना था भाई सिंपल एन की वैलू निकालने थी और फिर चेक करना था किसका टी एन पॉज आ रही है इसे नहीं लेंगे और 61 वाले करेस्पॉंडिंग आ रही हमारी वैल्यू निगेटिव माइनस पूर इसे लेंगे सारे अप्शन को मैच किया यह अब यही एडवांस में कर यही क्वेस्चन पूछता तो आपको तीन आप्शन भी करेक्ट हो सकते थे भाई माइनस पूर भी रख दिया है और यहां पर आपका एंट सिक्ष्टीवन भी रख दिया है सम भी पूछ दिया है इस तरीके से क्वेश्चन से बनते हैं क्लियर है तो आया कुछ दिमाग खुला वाई कुछ समझ में आ रही चीज़ें दिमाग में घुस रही कि नहीं कुछ रही दिमाग में ना बहुत बढ़िया है आगे बढ़ें आजाओ आजाओ मैदान जंग में त्रीक है इस सम फर्स्ट इलेवन टर्म जियो दें सम आप दे एपी आपको एवन एथी फाइफ इस केवन वेर के इस इक्वल टू बहुत ही इजी क्वेश्चन है इसमें द करो भाई फट आफट सब ठीक है आपके उपर डिपेंड करते हैं आपके इसमें हो सब के अपने अपने प्रोज हैं कॉन्स हैं है ना तो इसमें कोई हम वह बात नहीं कह सकते तो फटा-फट इसका सलूशन करें वाई विदिंग टू मिनट्स जल्दी जल्दी सारे बच्चों से इसका सलूशन आ जाना चाहिए फटा-फट चीटे की चाल में है ना क्या करता भाई इव दसम फ़र्ष्ट 11 टेम्स ऑफ एन अपी जीरो सम जीरो दिया है ठीक है और इसली जो यह अपना एपी है किस तरीके को कर डिक्रीजिंग होगा है ना एवन डस नॉट इक्वल तो जीरो देन दसम एपी एवन एथ्री एफाइफ एट्वेंटी थ्री इज के वन वेर के इज इक्वल टू बताईए भाई फटा-फट बता सकते हो चलो बहुत बढ़ी है विशेस पानी तो खतम हो गया कोई दिक्कत नहीं है बाद में पीएँगे दो घंटे आम बात है मेरे लिए ऐसे खड़े खड़े ना येस और नो येस भी नो भी ठीक है यहां भी ठीक है ऐसा कोई दिक्कत नहीं फटा-फट भाई अभी तक किसी का एंसर नहीं है सिर्फ एक बच्चे ने दिवांस ने ए ऑप्शन अच्छा चलो देखते है भाई तुम्हारा भी है न जल्दी जल्दी ए और पिता सिंग ए बहुत बढ़ी है देखते हैं कि क्या अपने मन से जवाब दिया जा रहे है या फिर ऐसे जवाब दिया जा रहे हैं चलो लेट सी मतलब कि S11 आपको दिया हुआ है जीरो है है न ठीक है बाई क्या कहने का मतलब एक बाई 11 बाई 2 N बाई 2 2 A तो A1 है प्लस N माइनस 1 मतलब कि 10 D is equal to 0 यही चीज़तों दिवाई 11 टर्म से आपको सम 0 दिया हुआ है तो 2 A प्लस N माइनस 1 मतलब 11 माइनस 1 D तो यह 2 A1 is equal to कितना गया माइनस 10 D A1 कितना गया माइनस 5 D यह चीज़ आ गई भाई यह A1 की कहानी आ गई बहुत बढ़िया हमने इतना निकाल लिया देन सम आप यह वाली AP की सम के बात किया भाई A1 A3 A5 डॉट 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 अब सबसे पहले तो यह बताओ किसकी बीच में टर अगर आप नहीं बता सकते हो दिमाग तो लगा सकते हो कि अगर हमें 1 है 3 है 5 है डॉट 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 23 तक हम जा रहे हैं तो हमें सीधी से बात पता है बाई कि अगर कितने टर्म्स हमें निकाल ले हैं तो 23 AN इक्वल तो A प्लस है ना N-1 यह 2 है the common difference यह 22 by 2 11 इक्वल तो N-1 इक्वल तो 12 ओविसली 12 टर्म्स है इसमें 12 टर्म्स है भाई हमने यहां से निकाल ले हैं कुछ रटे नहीं की जरूरत नहीं है तो इसमें कितने हैं 12 टर्म्स हैं तो सम कैसे दिखा लोगे N बाई 2 2A 2A प्लस N-1D N कितना था बाई 12 था तो यह 11 अब इसका बताओ common difference कितना ह होगा अच्छा A1 को सपोज हमने अगर माना भाई A2 को माना A plus D और A3 को माना A plus 2D है ना तो बताओ A3 और A1 की बीच में कितना difference आगा obviously 2D का बाई 2D का difference आ रहा है ना देखो A plus 2D मेंसे इसे घटा हुए 2D उसी तरी किस A5 मेंसे A3 घटा हुए 2D आएगा तो इसका common difference होगा और 2D होगा तो यहाँ पर हमने 2D कर दिया clear है और यह क्या कह रहा है is equal to K1 K times A1 पूछा क्या है K की value तो यह कितना हो जाएगा भाई 6 अब यहाँ पर D के जगा हम minus A1 by 5 हम कर देंगे ठीक है यह 6 2 times A1 और D के जगा हम क्या कर रहे है minus A1 by 5 कर रहे है ठीक है यह हो जाएगा minus 22 by 5 ठीक है A1 is equal to K times A1 A1 हमने घटा दिया भाई 6 2 minus 22 by 5 is equal to K तो K की value हमें यहाँ पर दिख रहे है कुछ कुछ अप्रोक्समेटली 5 2 जा 10 minus 22 minus 11 sorry minus 12 into 6 by 5 तो minus 72 by 5 यह आ गई K की value तो minus 72 by 5 है कहीं तो option number D is correct तो कई बंचों ने गल्लबी जवाब दिया है ना सितानसु आपका गलत है दिव्यापाल सही है निखिल वर्मा सही है एर निखिल आपने पहले गलत दिया था कि ना कि अग्या तब बढ़ियां दक्षिजेन इस वेली गुड़ चॉइस अगर आपको लगता है कि आप बहुत बढ़ियां से भी सिम कर सकते हैं देन में एक सुर कि आप वहाँ पर जा सकते हैं अच्छा पॉलेज है ठीक है कोई डाउट नहीं प्रफियो टाइम ज्यादा कैसे लगता है साथ आपका भी जाना चाहिए कि जितना टाइम मुझे लगा उसी के साथ आपका भी क्यलक्लेशन इंड हो जाना चाहिए है न टाइम ज्यादा नहीं लगना चाहिए 22 कैसे आया कहां 22 यह वाला अरे भाई 11 टूजा कितना होता है 22 ही तो होता है क्योंकि कॉमन डिफरेंस यहां पर 2D है सब कॉमन सेंस का खेले बट आपका दिमाग ही नहीं काम करता है ना दिमाग काम करने लगता है तो हो जाता काम तो ऐसा मत करो भाई बेज़िती कराओगे क्या पढ़ाने का यह ना जितने भी बच्चे हो बेज़िती मत कराना कभी भी यह तो फिर तो भाई दिक्कत है देखो जिस्क हो जाएगा आपकी जिन्दीक साथ पढ़ाना छोड़ देंगे यहीं पर क्या एं 12 कैसे हुआ वा भाई राजा मिस्रा वह बहुत ही अच्छा सवाल आपने पोचा गिल लेना तुम भाई घर जाके हैं ठीक है एवन लिखना एथरी लिखना 21 ठीक है और यहां पर 823 23 तक गया है भाई हम ना यहां पर देखो गिलो एक दो तीन चार पांच छे साथ आट नो दस ग्यारा बारा हो गया ना बारा ठीक है तो यह तो मेठड सहीं नहीं है देखो आपको क्या करना है भाई यहां पर दिमांग लगो कि कितने वन से स्टार् अब यहां पर है ना तो सीदय क्या करना मख्यी आपको पता है ना टीन इक ल्ट्टी अप्लस एन गाल नीकाल ना ही है यह कर दीए तेन्स दो यह कर दिया हूंने 23 में से गागी 22 222 आटक मेंस वन कितना गया 12 वा गया यह मेठड है वाई कांस ठीक है ये वाला यूज भाई यहीं से तो हमने d निकाला माइनस a1 बाई 5 और फिर इस d की जगा यहीं तो हमने रखा है माइनस a1 बाई 5 हो गया नहीं यूज कॉंसेंट्रेट तो है ही नहीं तुम लोगा दिमाग पहली बाग तो भाई है ना अब इतना टाइम नहीं दूँगा भाई मैं आगे बढ़ूँगा फटाफट यह बहुत easy question यह सारे बच्चों से हो जाना चाहिए फटाफट डिसका solution और सारे बच्चों का सही answer चाहिए एक मिनट का सवाल है एक मिनट के अंदर इससे करो फटाफट जल्दी करो ठीक है थैंक यू ए तेजा चलो भाई आगे फटाफट इससे सब्सक्राफट आप इस नहीं है इससे करेंगे आप मोर दैनेजी कहेंगे क्लियर है मोर दैनेजी दिलवाते हैं दर नोन मजेस्टी इनको 26 तोंफुक सलामी जल्दी दिलवाई जाएगी त्रेंसान मतलो नहीं तोप रखा है मेरे पास जैपुर में रखा हुए मेरा चार तोप वहां से मिल जाएगा मुझे कोई दिलवाता हूँ चलो फटा फट भाई एंस्वर आ जाना चाहिए था अब तत देखे अभी शुरू में सत्तर असी बच्चे थे अभी आएं 48 बीस पच्चीस बच्चे तो सो जाते हैं से कई लोग तो आज तक लाइब देखने लगते हैं न खुल-खुल के यही बात है दिव्या ने बता दिया D, D for दिव्या और D for D answer बहुत बढ़िया अंस जैन ने बता दिया D, अंस तुम्हें A बताना चाहिए था जब दिव्या ने दी बताया तो आपको A बताना चाहिए ना, नाम के हिसाब से काम करो, चाड़ा बेन फीट में रहोगे D, अर पिता को भी A बताना चाहिए लेकिन उन्होंने भी D बता दिया, नितिन को N बताना चाहिए था, चलो कोई बात नहीं देखते हैं, easy question है If the दस्वाइ टाम आफ एन एपी इस मतलब A प्लस 9D इस इक्वल टू दिया है 1 बाई 20 और A प्लस 19D हमको दिया है भाई 1 बाई 10 कहानी खताम है, तुरण सॉल करेंगे तो 10D इसमें से इसको माइनस कर रहे है, एक्वल टू 1 बाई 20 बचेगा, डारेक्टली कर रहा हूं, तो तेजी तेजी क्योंकि फालतू चीजों में आपका टाइम वेश नहीं करना है, अब क्या हो जाएगा भाई, एस निकालना है, फर्स्ट टू हंडेट टू हंडेट टू ए, ठीक है, तो A कितना है भाई, 1 बाई 200 है, तो 2 A करोगे तो 1 बाई 100 आजाएगा, प्लस N-1 मतलब की 199D, कितना है भाई, 200 था, ठीक है, यह हो जगा, 100 into, तो जिसके बैच में आया होगा, तो बचारा खुस हो गया होगा, काओगा, वा भाई, मजा आ गया है न, अब क्या हो जगा भाई, यह, आपके यहां पर 2 से जाएगा, तो 201 by 200, यह हो गया भाई साहब, आपका गायब, ठ तक उस दिख रहा है क्या कहीं, option number D, यह वाला correct है, ठीक है, तो option number D is correct, here है, okay, start करते है फटा फट, जैसे AP देखा था, हमने वहाँ पे क्या था भाई, particular term से में common difference होता था, है न, कि भाई, इसका और इसका subtraction सेम होगा, इसका इसका subtraction सेम होगा, लेकिन GP में क्या होता है, geometric progression से बोलते हैं, इसमें common ratio सेम होता है, A होता है, AR, AR cube, इस तरीके से चीजें जब शलती हैं, तो हम इसे बोलते हैं, यह geometric progression, क्यों, क्योंकि आप इनका ratio, common ratio होता है, AR का A से लोगे, AR cube का AR से लोगे, तो यह सारी चीजें, AR square होगा, यहाँ पर AR cube आएगा, आपका एक sequence में चले होता हैं, तो यहाँ पर दोनों जीरा हैं, आपको में लगार क्या R, है न, तो R को हम बोलते है, common difference, अच्छा हमने वहाँ पर TNN की term find किया था, यहाँ थोड़ा सा दिमांग लगाओ कि कैसे find करना है, ठीक है, A लिखा है, पहले term के लिए, दूसरे term के लिए, AR, ठीक है, तो आर यहाँ पर simply AR के पावड 2-1 कर रहे हैं, थर्ड टर्म के लिए AR के पावड 3-1 कर रहे हैं, है न, फर्स्ट टर्म के लिए 1-1, सेकेंड के लिए 2-1, थर्ड के लिए 3-1, अगर आप nth term की कहानी देखोगे, तो उसके पावर में क्या होगा, n-1, simple सी कहानी है, तो इस case मे nth term कितना आता है, भई, a into r to the power n-1, यह आपका nth term होता है, clear होगी चीज़े, ठीक है, तो हमने खल्याद र्याद होगा, अगर आपको a, p, हमने a, b देखा था, भई, इसके जगा हम क्या करते हैं, कि एक last term में निकालते हैं, तो last term के अगर बात चलो करें, कि last term हम कैसे निक minus 1, है न, अगर आप l यहाँ पर रखोगे, तो यह आपका last term हो जाएगा, clear है, इसके पहले का term क्या होगा, जैसे वहाँ पर हम a minus d कर दे रहे थे, यहाँ पर divide करोगे, क्यों कि भाई, जैसे ar है यहाँ पर, अगर r से आप divide कर दोगे, तो पिछला term a मिल जाएगा, इसी तरीके से अगर आप l by r कर देंगे, तो आपको last से दूसरा term मिल जाएगा, मतलब कि last से दूसरे term के लिए हम क्या कर रहे है, l के power 2 minus 1, last से third term के लिए हमें क्या करना है भाई, r के power 3 minus 1, l by r square हो जाएगा, इसी तरीके से last से अगर हमें end term लिखना हुआ, मतलब कि t and s, ये क्या है भाई, end term from last, है न, अंतिम से end term अगर हमें निकालना है, पहला तो l हो गया, दूसरा l by r, l by r square, तो कैसे लिखो के end term की बात करने हो, third के लिए 3 minus 1, second के लिए 2 minus 1, पहले के लिए r के power 1 minus 1, यही कहाने repeat होटी, यहाँ पे l by r square n minus 1, ये चीज भी आपको याद रखनी है, तो starting से end term, a into r square n minus 1, end से end term, l by r square n minus 1, l क्या है भाई, हमारा simple सी बात है, यह last term है, अगर भाई, a पे इस particular first term को पाने है, मतलब यह कितना इदर है, n times इदर है, है न, l को लिख सकते हैं, a into r square n minus 1, r square n minus 1, ये गाया होगे, बच्चा तो a ही न, तो वहीं दिख रहा है, अगर यहाँ से end term, last में आते था, हमें a मिन रहा है, तो clear है, फटा फट बताओ, थैंक यू प्रतीक सर, अरक्सी, अच्छा अच्छा ठीक है, ओके, अरक्सी, ठीक है, अनसुमाद ठीक है, अब उसकी possibility create कर रहे है, अब यह तो इसके बाद complex number होगा है, तो फटा फट बताओ, यह starting से term, n to r k power n minus 1, last से term, l by r k power n minus 1, is it clear, yes or no? यह, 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 बहुत बढ़िया, है न, अब देखो यार, उसमें भी हमने sum देखा था, sum of n terms of ap देखा था, यहाँ पर हम gp का देखेंगे, gp का समयाद करना बहुत ही असान, अगर आपको, suppose एक कोई series दिया है, a plus a r, plus a r square, plus dot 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 a r k power n minus 1, यह चीज़ दी हुई है, तो simple सी कहानी है, यह sum लिखना है, तो हम लिखेंगे, a into r to the power n minus 1, यहाँ पर minus 1 होने हाँ होता है, divided by r minus 1, ठीक है, अच्छा, जब r आपका less than 1 होता है न, तो हम यह वाला sum यूज़ करते है, a into r to the power n minus 1 divided by, sorry, देखो, हाँ, अगर आप याद करो भाई, इसको अगर उपर नीचे आपने minus से multiply कर देते, यह 1 minus r के power n होगा, नीचे 1 minus r होगा, बात होई है, तो generally हम करते क्या है, यह वाला जो station है, यह वाला term हम इसे जब greater than 1 होता है, आप तब यूज़ करते हैं, क्योंकि यहाँ भाई यहाँ भी नीचे plus रहेगा, उपर भी चीज़े आसान रहेंगे, और जब अपना r is less than 1 होता है न, तो हम यह वाला term यूज़ करते हैं, तो फटा-फट दिमाग में बिठाल लो, यह दोनों फार्मूले, फटा-फट, जल्दी से, हो गया, a into r के पावर n-1, r-1, अगर less than 1 रहेगा भी यह था हम a, 1-r के पावर n, 1-r, याद हो गई चीज़े, क्योंकि इसी के basis पर आगे हम questions करने जा रहे हैं, ठीक है, अनुप्रिता सिंग, इसका चार नंबर तो समलो, फिक्सी फिक्स है, है न, और आपके batch भी डिपेंड करता है, क्या है, अच्छा, infinite sum की बात कर रहे हैं, ठीक है, infinite sum के अर जो formula होता है, बहुत ही ज्यादा use होता है, ठीक है, हर जगह आपको इसका use मिलेगा, जब यह case apply होता है, mod is less than, sorry, मतलब mod r आपका less than 1 होता है, मतलब r is greater than minus 1 and less than 1, तब के लिए हम यह case use करते हैं, अच्छा, जब r less than 1 होता है, तो मैंने कौन सा formula बताया था, आपको याद होगा भीया, a, 1-r के power n, divided by 1-r, आपने कहा थे, यह वाला use करना है, अब थोड़ा सा दिमाग लगाना, हमें infinity तक समच चाहिए, topic हमारा infinity तक, हमें gp का समच चाहिए, कि a लिखा है, ar लिखा है, ar square लिखा है, हम जा रहे हैं कहां तक, infinity तक जा रहे हैं, clear, अब s कितना हो जाग भाई, a divided by 1-r, minus ar to the power n, divided by 1-r, अगर हमारा जो n है, n क्या approach कर रहे हैं, कितने terms तक जा रहे हैं, यह infinity तक जा रहे हैं, क्योंकि हमें infinity का समच बताने हैं, तो जब हम infinity तक जा रहे हैं, तो आप ऐसा भी कहों कि limit n tends to infinity तक हम निकाल देते हैं, तो s equal to a by 1-r में तो कोई change नहीं होने जा रहा है, बट यहां पर जब आप r tends to infinity करेंगे, ध्यान से देखना, अभी limit में जब आगे मैं पढ़ाऊंगो ते चीज़ें और clear होंगे आपको, है ना, r क्या है भाई, less than 1 है, suppose r हम करना भी यह 1 by 2 है, अच्छा 1 by 2 के पावर infinity अगर n को infinity पूट करोगा, r हमें पतर less than 1 है, तो हमें सीधी से बात यह समाझ मैं, भी यह 1 by 2 के पावर infinity होगा, मतलब 1 by बहुत बड़ा number, big number, तो 1 by बहुत बड़े number जिवाइड कोगा, तो लगबग क्या होगी value, 0.0000, बहुत ही छोटी value आएगी, तो हम इस term को particularly, यहां पर पूरा term 0 हो जाता है, है ना, और सम कितना आता है, a by 1 minus r, इसे भी याद कर लो, इसका भी बहुत भारी यूज होता है problem solve करने में, है ना, तो सब को याद होना चाहिए, जितने भी सम के formula मैंने बताएं, infinity तक का s equal to a by 1 minus r, यह सब कुछ clear होना चाहिए, एक दम धिमाग में य ठीक है, तो जहां तक लग रहा है, यह चीज़ें अभी तक आपको clear हो रही होंगी, है ना, तो आओ फटाफट अब इसके basis पर questions करते हैं, तो चीज़ें और समझ मेंगी, ठीक है, आ जाओ, question number 1 से start करते हैं, फटाफट within 2 minutes, अब सब knowledge आपके पास हो गया है, सीधी सी बात य इसके basis पर questions कर लो, confidence आजाएगा, तो within 2 minutes इसका answer सभी लोग का मुझे chat section में दिख जाना चाहिए, तुरंत approach करो, मैं यहां बोलना हूँ, आपका अब तक question read हो जाना चाहिए था, है ना, question क्या है, if fx plus y equal to fx into fy, है ना, and आपके एक relation ने दिया है, fx plus y, x और y में, ठीक, x equal to 1 से infinity, fx by 2, है ना, xy belongs to natural number, where n is the set of all natural numbers, then the value of f4 by f2, पूछा है, बहुत easy question है, देखते हैं, कौन सबसे पहले जवाब देता है, है ना, चलो ठीक है, मैं side हो गया, देखते हैं, सबसे पहले कौन जवाब देता है, ओके अभी तक किसी का नहीं आया answer, है ना, फटा फट करो, arithmetic को geometric progression होता है, arithmetic और geometric का दोनों का combination जब एक summation में दिखता है, तो हम उसे AGP बोलते हैं, यह भी हम discuss करेंगा, उसके basis पर questions भी करेंगा, आप टेंसल मतलब एक दम, C, एक बच्चे ने बता दिया, C, साहिल, सुहेल खान ने, C बता दिया, ठीक है, और सारे बच्चों हाँ, जवाब शहिए, तुरंद, तुरंद, फास्ट हैर, फास्ट, हार ही है सिंगल, B, यो ही कुमार ने बताया B, एक बच्चे ने बताया C, एक बच्चे ने बताया B, एक बच्चे ने बता दिया, और अभी तक किसी का कोई जवाब नहीं है, फटा-फट, फ्लीज, थोड़ा सा जल्दी करो, क्योंकि आज बहुत चीज़ें खतम करनी है, तो अगर जवाब आएगा तुरं-तुरं, तो ही काम बनेगा, दो बच्चों ने C बताया, एक बच्चे ने B, C, B, C, B पे जनता आटक गई है, ओके, वेरी गुड, बहुत हमेसा, हम क्या करते है, घवाइघ एक पाता होता है, तो सिंपली हमें तो अभी यहाँ पर कुछ भी नहीं पता है, चलो, सपोर्च हम मानते हैं, वाई, की F1 हमारे पास, के है, माल लेते हैं, सपोर्च कितना आजाएगा, घवाई, एक इस deficit कुतना है, जाएगा तो यहाँ पे f1 into f1 होगा मतलब f1 k है k square हो जाएगा तो f2 भी हमें मिल गया भाई k square f3 अगर निकालनो तो simply f2 plus 1 करेंगे है ना मतलब की f2 into f1 is relations है यहाँ पे f2 into f1 करेंगे क्या बचेगा k square into k equal to k cube है ना मतलब की f1 है तो k के power 1 है f2 है k square f3 k cube है simply f4 निकालो कि क्या आएगा k power 4 आएगा यह कहानी है और k क्या रहा है यह 1 से लेके infinity तक fx का sum मतलब की f1 plus f2 plus f3 dot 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 infinity तक का जो sum है वो 2 के बराबर है f1 कितना था k k power 1 k k power 2 k k power 3 dot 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 infinity भईया यह तो 2 दिया हुआ है बहुत बड़ी है इतना दिमाग अगर काम कर रहा है तो अब हमें पता चला कि यह जो series है यह क्या बन रही भी या यह infinite sum बनना है यह GP है GP का common difference k है यहाँ भी k है हर जगा k है तो simple सी बात है हम क्या लगा देंगे a by 1 minus r तो इसका sum कितना हो जागा a कितना k है और r कितना common ratio वह भी k है यह भईया हमें 2 के बराबर दिया है फटा फट हम इसे solve करेंगे तो k equal to 2 minus 2 k तो simply 3 k equal to 2 तो k equal to आपका यहाँ पे 2 by 3 आ जाएगा बहुत बड़ी है k मिल गया भईया हमें पूछा क्या है question में question में पूछा है भी यह f4 by f2 f4 कितना होगा भाई फटा फट k के power 4 होगा भीया हमने यहाँ से deduct किया है और f2 कितना होगा भीया k equal होगा मतलब कि f4 by f2 k equal आएगा k कितना निकाला है 2 by 3 तो 2 by 3 के equal 4 by 9 तो option number 10 correct है बागी आप सभी लोगों का गलत था ठीक है A, A, A at last तक BGM Music ने बस सही जवादिया विसाल कुमार्ड ने दिया है न जैर बस हमें इतना बता दो कि क्या चीज़ें आपको समझ में नहीं आ रहीं बिल्कुल मतलब इतना आदमी पढ़ा रहा है आपको एक एक चीज़ बेसिक से में पढ़ा रहा हूँ कि यह चलो तुम इंफिनीटी सम भी सीख लो ठीक है सारे सम की फामले में बता दिया कैसे टर्म्स यूज करने सब कुछ बता लिया बट फिर भी अगर यह बेसिक सा क्वेस्टन आप से गलत होगा तो मैं कैसे करसकते हूं भाई तुम मेरा क्रेश कौर्स देखके में 60 पलस अराम से स्कोर कर सकते हो और तुम्हे क्या लगता है कि इस क्वेस्टन में आपको ज्यादा ज्यादा दू मिनिट से ज्यादा मिलें बिल्कुल नहीं मिलेंगugen है ना 25 questions होते हैं एक subject में है ना आपको 60 मिनट में अटेंब्ट करने होते हैं देख question में on average 2 minutes 10 minutes हता दो है ना और कोई-कोई questions तो ऐसे होते हैं जिसमें 5 minutes भी लख सकते हैं तो इन सब questions पर इतना calculation यहां पर दीखर आए बट यहां से आप कोई करना है सबसे पहले तो लाइक कर देना आप लोग ठीक है लाइक तो करते ही नहीं हो ठीक है ओके तो स्टार्टिंग दिमाग कैसे लगाना है भाई हमें यह relation दिया हुए जब भी fx into f y देगा हम एसा समलोग जीपी क्योंकि जीपी हमें इसा प्रोड़क्ट में डील करता है और fx प्लस fy दिया होता तो एपी का कुछ होता एपी हमें इसा आपका सम में आपका डिसाइड करता है ठीक है तो यहां भी यह चीज़ हो गई लेकिन हमें पता नहीं हमें ऐसा यह तो question में आपको एक condition दिया रहा भी यह f1 की आपको value दी है या फिर दिया रहेगा कि f1 की value कुछ है या फिर आपको मानना होगा भी यह f1 कुछ है ताकि हम आगे का term निकाल सके तो हमने f1 को कुछ भी मान दिया फिर f2 निकाला f3 निकाला इसी तरीके से कर दिया ठीक है बहुत easy question था इससे आपसे यह expectation नही यह answer आना चाहिए देखके नहीं इमानदारी से करोगे तभी काम बनेगा within two minute इसका भी जवाब सारे बच्चों साना चाहिए कुछ कठीन नहीं है बस आप लोग की mentality खराब हो गई है ना सोची नहीं पा रहे हो थोड़ा सा brain नहीं खुल पा रहे है आपका relax हो के मैं वहीं ब अगर मेरा concept कभी सपोच छोड़ा होंगा तो कैसे मैं 2020 के सारे questions आप से करा दूंगा एक एक टॉपिक एक concept में discuss भी कर रहा हूं जब की ठीक है तो फटा फट हाट पिन चलना चाहिए है ना तुरं तुरंत दिमाग लगाओ at least मेरे करने से पहले इसका approach समझ लिया करो कि approach क्या होने जा रहा है भाई है ना और आपका level यह होना चाहिए कि देख के समझ जग भाई कौन सा approach हमें यूज करना है क्या question कह रहा है है न अगर इतना आप समझ सकते हैं तो फिर भाई यह सही है करो सुमित यादो ने बोला भी चलो देखते हैं सुमित हो सकता है कि तुम उम्मीद पे खड़े उतरो है ना सुमित ने बोला भी हो सकता है भाई सुमित अपने उम्मीद पे टिका रहे हम लोग के बिल्कुल बिल्कुल मिर्ति उन्जा सर्मा बिल्कुल इनफ है more than इनफ है बट six month आपका six years के बराबर होना चीए इस लेवल से प्रिप्रेशन करो है ना सुमिद ने बोला और सुमिद ने बोला भी आट्चना ने बोला सी बहुत अच्छे देखते हैं भाई बी अंकु शोधरी ने भी बोल दिया बी बहुत बड़ी है तो बस अभी तीन से चार बच्चों ने जवाब दिया है ठीक है एक मिनट और इस ज़ार करते है ठीक है दो चार क्वेशन को उसके बाद फटा फट करना है थोड़ा सा तेजी क्योंकि आज इस लेवल सको अपने ख बच्चे चालिस बच्चे में कि लाक्ष तक बने रहना ने फिर मजा नहीं आएगा और जवाब सारे बच्चे दो बी सी बी सी ठीक है आई थिंक मोर देन इनफ टाइम इतने में तो सौल हो जाना चाहिए था क्योंकि इस क्वेश्चन में ऐसा कुछ है नहीं हर्स ने बी न टिन सेकर्न सी मोहितने सी बहुत बढ़िया हैं देखते देखो सबसे पहली बात तो आपको देख रहे हैं यहां पर एस क्वाइर करके आप डिवाइक यहां पर बी स्कॉइर करके तो हमें तुरंत दिवां में श्ट्राइक यह हो जाना चाहिए कि कुछ तो बेटा स्कॉयर बनेगा तो यहां पर ध्यान से देखो लिखेंगे क्या हम लोग ब्रेक करो तो A² P² Plus B² P² plus C² P²-2ABP-2BCP-2CDP plus B² plus C² plus D² is equal to zero दिया है दिमाग में मेरे यहीं स्ट्राइक कर गया है लेकिन आपके समझाने के लिए यहां पर मैं बता रहा हूँ कि A² P² को अगर ध्यान से देखो ABP को अगर साथ में देखो और B² को साथ में देखो है ना तो क्या बनेगा भाई AP-B का whole square बन रहा है कि नहीं फटा-फट बता दो भाई कि भाईया इसको अगर आप लेते हैं इसको अगर आप लेते हैं और इसको अगर आप लेते हैं तीनों को लो तो इसको कुछ इस तरीके से लिख सकते हैं कि नहीं बिल्कुल क्योंकि A² P² यहां पर बन जाएगा प्लस B² यह वाला बन गया minus 2APB यह बन गया similar लग यहाँ पे करोगे इसका होगा BP ठीक इसको लोगे और BP कहा है यहाँ पे है इसके साथ CB आया है तो C वाला भी लेंगे तो BP minus C का whole square होगा यह ले लिया हमने किनो term अब CP वाले का लोग CP का whole square बन रहा है CP के साथ कौन सा आ रहा है भाई DB आ रहा है तो D CP minus D का whole square equal to 0 कर सकते हो ठीक है अच्छा अगर इसे 0 होना है और हमें पता है कि यह तीनो term positive है है कि नहीं बिल्कुल है क्योंकि यह square भी यह यह भी positive यह भी positive यह भी positive है अगर क्यों इसमें से minus होता है तो हम समझते है भाई ऐसे 0 आप नहीं बोल सकते हैं यह तीनो term square है चुकि positive है यहाँ पर आपका 0 होगा तो सारे terms आपके 0 होगे तो पहले conditions क्या मिल जाएगा P equal to B by A है ना दूसरे से क्या मिल गया P equal to C by B तीसरे से क्या मिल गया P equal to D by C और भाई AP में अगर ABC इन सबको होना है तो आपको समझ मा रहे होंगी चीज़े कि भाई अगर आपका ABCDGP क्योंकि यहाँ पर common ratio दिख रहा है ना हर जगा आपको तो अगर GP में कोई भी term होता हमें पता है भाई B by A होता है है ना Is equal to E सका इसका ratio होता है Is equal to इसका इसका ratio होता है D by C और वही चीज़ तो यहाँ पे भी लिखी है तो क्या कह सकते है भाई यह ABCD जो है आपके वो GP में है तो option C वालों का सही है है ना प्रवल तुमारा गलत है सुर्या तुमारा गलत है हर्स का भी अंकु शौदरी गलत सुमिद यादो गलत क्या दिक्कत है क्या प्रवलम है भाई यह भी एक समझ लो zero level का question था है ना कुल मिलाजला के कहने का मतलब यह है कि आप अभी भी अपने brain से overcome नहीं हो पाए हो है ना थोड़ा सा thinking still बढ़ा हो ठीक है अगर नहीं समझ मारे इन चीजे तो थोड़ा सुबर meditation की अगर उठके थोड़ा सा दिमाग खुलेगा थोड़ा सा तब महौल सही बनेगा पढ़नेगा है ना तो अब सब का आ जाएगा सी very good wishes very good लास्ट वाले statement में फिर से समझा देता हूँ कि हमने square बना लिया तो जब भी आपको दीख रहा है अच्छा ये बताओ ये positive number है ठीक है ये भी positive number क्योंकि square ये भी positive number है आप कोई ऐसा combination बताओ क्या ये 1 भी positive 2 भी positive क्या इन सब का sum करके 0 आ रहे कही है कोई भी combination ले लो even 0.5 ले लो 0.9 ले लो plus 0.0 क्या 0 आ रहे है नहीं तो प्लस अगर तीनो है तो भाई कुछ number आएगा और कुछ नहीं आ सकता एक कैसे बन सकता है भाई कि अगर ये तीनो टर्म 0 हो तभी 0 आएगा नहीं तो भाई एक positive number रिटर्न हो जाएगा तो भाई ये 0 ये 0 ये 0 ये 0 तभी तो हम इसे 0 के बराबर कहेंगे तो हमने 0 पुट किया और यहां से P मिल गया B by A P मिल गया C by B और फिर D by C मतलब तीनो P के बराबर है तो हम ये कह सकते हैं भाई B by A equal to C by B equal to D by C और एक किसका condition है भाई ये GP का condition है कि अगर A, B, C, D, GP में है तो B by A, C by B, D by C आपके बराबर होते हैं ये ही कहानी थी वेरी गूड अब सेक्ट यही मोटिवेशन यहीं मंग अगर रहा तो निश्चित रूप से तुम ले के आओगे है ना बिलकुल दिक्कत नहीं है ओके चलो मुबान करते हैं नेक्स्ट को देखते हैं कब तक आपका ये जो ढए है ये जो फियर है कब तक खतम होगा है ना आजाओ फटा फट अब इसे स्वाल करो ये numerical टाइप में question पूछा गया था 6 September 2020 के second shift में फटा फट इसका भी solution हो जाना चाहिए अभी just हमने इसके पहले question देखा हुआ है तो इसका भी जवाब तुरंत मिलना चाहिए भई तुरंत का तुरंत suppose that a function after that r tends to r satisfies fx plus y equal to fx into fy for all x y belongs to real number ठीक है एक्स और y दोनों real number से बिलॉंग करते है f a आपको दिया हुए 3 ठीक है यहाँ पर चुपी i equal to 1 से तो आप इसे 1 treat करेंगे थोड़ा से यहाँ पर miss intent है f1 3 दिया है then n is equal to फटा फटा बता दो भई वहाँ पर हमने infinity तक देखा था बट यहाँ पर हम n तक की कहानी देख रहे है इसका भी जवाब तुरंत आना चाहिए है ना आ जाएगा बहुत ही easy question है clear हाँ यो ही जरूर करेगा क्रेश को increment क्योंकि मैं यहाँ पर theory के साथ-साथ previous year problems भी करा रहा है within 10 days आपको यह लगने लगेगा हाँ भाई मेरा concept काफी strong हो चुका है है ना मेरा सोचने का तरीका वदल चुका है निश्चित रूप से आपको इतना ज्यादा benefit होने जा रहा है ठीक है तो फटा-फटी यह वाला question solve करो सभी बच्चों का जवाब चाहिए भी तुरंत और जो नए बच्चे आ रहे है लाइक करते जाना इस्ट्रीम को सो लाइक तो कम से कम कर दो अगरवाल हर five बता दिये ठीक है देखते बाई और बताओ five five ठीक है देखते एक बार comment को ताकि और लोग को भी मौका मिले बताने का समी पटेल ठीक है एक मिनट ले लो फटा फट छे सितंबर वालों को तो मौज आ गई होगी है ना उनसे सारे questions तो होई गए होंगे लगबट लगबट तो निश्चीत रूप से यह है भाई कि बहुत कठीन exam नहीं होता है अगर आप चाहो करना तो आपके पास time है दिव्या और बत्चे attempt कर रहे हैं है ना का कि देख्ते हैं हर्स ने बताया अच्छा ठींग और बत्चे कहा है भाई और बत राचे कहां है अभी जिश्ट ऐसा ही question हमने देखा है इसके पहले वाले पहले question जो हमने तो उसके बाद यह नई बनेगा भाई फिर तो दिक्कत है 5 चलो ठीक है काफी बच्चों ने जवाब दिया है 4-5 तो वैसे दिये हैं है ना देखते हैं एक function आपको दिया है किया रहा है तो मैं उस वक्त भी कहा था अगर आपको दिया होगा एक फवन इकोल डू 3 अगर नहीं इस पे इस relation से आप obtain कर सकते हो है ना यहां से तो कैसे obtain करेंगा भाई सिंपल सी कहानी है लोको पेन ले ले ठीक है भाई क्या करना है सिंपल सी बात है कि f1 प्लस 1 करोगे तब ही तो हमें मिलेगा f2 f1 into f1 हो जाएगा मतलब कितना आगया 3 square आगया f2 कितना आगया 3 square f3 की कहा नहीं लिखोगी तो क्या होगा भाई f2 plus 1 लिख सकते हैं f2 into f1 लिख सकते हैं बड़े अराम से यह 3 cube हो जागा 3 square into 3 तो हमें इसमें भी यही पता चल लगा भाई जो भी हो fn जो भी हो आप यह कहोगे भाई यह तो 3 के power n आ रहा है है ना या fk हम वहां मांदर जितने टर्म सक क्या आप बात करेंगे suppose पहला निकालना है तो 3 होगा दूसरे की बात करो 3 square होगा तीसरे की बात करो 3 q होगा यही हमें यहां से deduct हो रहा है ठीक है क्या क्या रहा है भाई कि f1 plus f2 plus इस summation को मैं break कर रहा हूँ है ना dot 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 fn तक की अब बात की infinity तक नहीं गया यह भी यह हमारा 363 के बराबर है बहुत बढ़ी है f1 के जगा आप लिख दो terms 3 plus 3 square plus 3 cube dot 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 3 के पावर n is equal to 363 n terms की बात है तो क्या लिखते थे भाई सम कैसे लिखते थे a into r comma ratio 3 है r के पावर n तो 3 के पावर n minus 1 divided by r minus 2 हो जागा यह 363 हो गया cancel out होगा 1 to 1 हो जाएगा clear अब क्या है भाई simply 3 to the power n is equal to 2 1 जा 2 2 2 जा 4 2 1 जा 2 plus यहां पर 1 उदर जाएगा तो यह 1 हो जाएगा तो 3 to the power n मिल गए 243 clear अब इसे हम लिख सकते भाई 3 to the power 5 कैसे मेरे दिमांग में श्ट्राइक किया कि 3 के पावर 4 81 होता है 3 के पावर 5 obviously 81 में 3 का multiply करोग तो यह चीज़ आ जाएगी ठीक है तो यहां से compare करो base same है n equal to आगे आपका 5 clear है कहानी तो is equal to 5 तो सारे बच्चों ने सही जवाब दिया था ओ एन ए क्या लिखा है यह numerical वाला है है ना एन फोर numerical ए फोरा में नहीं पता है भाई है ना यह जी था है ना तो जो पहले questions कर लेए 7 किसका गया भाई हर सिन्ना का कैसे ठीक है उसका नाम लेते ही है हम तो हमें इसा लेते है भाई इस बार सबसे पहला जवाब दिया था अगरवाल हर्स ने सही दिया था ठीक है तो अगरवाल हर्स आपका सही है very good ठीक है अब आओ इसको करो फिर देखते है भाई कौन करता है फिर उसका भी नाम लिया जाएगा लेकिन इमानदारी से करना है भाई ठीक है इसका solution बताओ फटा फट सारे बच्चे विजिन 2 minutes 2 minutes बहुत जादा time है 2 to the power 10 आपके एक series दी हुई है then s is equal to यह equal s minus 2 to the power 11 के और फिर आप से पूछ रहा है कुछ चीज फटा फट कहानी बता दो इसकी भाई देखते हैं कौन देता है हाँ हाँ जही मेंस का ही इतना आसान जही मेंस में ऐसे questions पूछे जाएंगे चाहे है quadratic हो चाहे complex हो चाहे sequence हो इवन calculus हो बस थोड़ा सा वहां पर प्रेसर आपके दिमांग में रहता है और इस प्रेसर को मत आने देना सेप्टेम्बर उस और फेर्वरिवाल एक्जाम में तभी अच्छा कर पाओगे है ना अगर थोड़ा सा वही दिमांग में आपके प्रेसर आ गया तो फिर आपको दिक्कत हो जाएगी भाई पक्की बात है है ना तो अगर प्रेसर आ गया भाई दिमांग में तो वहीं से कहानी बिगड़ने लगती है ठीक है तो प्रेसर बिलकुल मत लाने देना बताओ दीख रहा है कोशेज हमाई कुछ दीख रहा है हारदिक विजय ने बताया अभी तक सी हारदिक विजय ने सी बताया बहुत बढ़ियां हारदिक अगर्वाल हरस ने भी बताया देख बढ़िया ठीक है 11.49 तक आपके पास ताइम है करिये फटा फट इस पेशल सीरीज एके प्रो ने बता दी एस पेशल सीरीज वेरी गुड वेरी गुड एके प्रो हर्दिक ने सी अगरवाल हर्स ने भी चलो ठीक है बहुत बढ़िया अरकसी ने सी बाई चाइनों इनों क्यों क्या यार बी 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 काफी बच्चे ज intéressantग बीजिया बीजियन मुज़े बी काफी बच्चे बीबी बता रहे हो में और बहुत बड़ी है वीरी गुड ऑफी बिदा कि बहिए यह तो कौन से एंगल से देख रहा है क्या इस तरीक से मल्टिप्लाइ कर देख से स्पेशल सिरीज का हो गया तुम्हीं जैसे लोगों के लिए ऐसा तो ओवराल आप देख रहे हो कि यह कॉमन रेशियो इसका 3 by 2 और यह जो समेशन हमें दिये यह जीपी है भाई है ना जिसका की कॉमन रेशियो क्या है 3 by 2 आप कोई सा भी एक उसके पीछ वाले डिवाइड करके देख सकते हो क्या लिखा हुआ है सिंपली आपको देखो ध्या गलती कहां करते हैं कि इसका जो समेशन कितने टर्म्स तक गया है ध्यान से देखो यहां पर 3 इंटू 0 लेख सकते थे ना 2 के पाउर 10 के साथ तो 0 से लेके 10 तक गया मतलब टोटल 11 टर्म्स हैं इससे कंफ्यूज मत होना कई बच्चे कलती करते हैं यहां 10 तक यह 10 टर्म है न टोटल तो यह गलती कितने लोगों नहीं थी में एक सवर की चैट वाक्स में बता देना तो यह कितना है भाई 2 के पाउर 10 है इंटू r to the power n 3 by 2 के पाउर n कितना है 11 है है ना minus 1 divided by r minus 1 3 by 2 minus 1 is equal to s minus 2 के पाउर 11 दिया हुआ है बहुत बढ़ी है इससे simplify करो तो 1 by 2 यहां बचेगा और 2 उपर ले जाओ तो यह बचेगा क्या 2 के पाउर 11 और यहां पे 3 के पाउर 11 minus 2 to the power 11 divided by 2 के पाउर 11 यह कहानी बच रहे है यह equal to s minus 2 के पाउर 11 के है ना थोड़ा यह बचा क्या 3 के पाउर 11 minus 2 के पाउर 11 इक्वल टो s minus 2 के पाउर 11 यह भी गाया हो गया बचा क्या s is equal to 3 to the power 11 कोई option है option number b is correct ठीक है तो b वालों का सही था सनी पटेल कहां से भाई इतना confidence आ गया डी कहां से आ गया तुम्हारा तो सबसे पहले जवाब भाई किस ने दिया था अगरवाल हर्स ने सही दिया था हार्दिक का गलत हो गया था जो आप तो सबसे पहले हार्दिक नहीं दिया था बड़ उनका गलत हो गया भाई काफी बच्चे C भी बोले एक बच्चा तो आके बाद में बोल दिया D ठीक है फर्स्ट आगे वेरी गुड ओके तो भी औप्सर न इसका पतनी के से कंफ्यूज जाते हो तुम लोग ऐसे इसे कंफ्यूज हो गे तो फिर काम नहीं बन पाएगा ठीक है कुछ क्वेश्चन में दम नहीं था सीध़े सा सम निकालना था सीधे कंपेर करना था nothing इल्स कुछ भी इसमें नहीं करना था सिंपल सी बात थी भईया सम निकालो फारूले में compare करो answer आ गया फिर भी आप से इतनी बड़ी गलती हो रहे ये बहुत बड़ी बात है है ना इतनी गलतीयां करो होंगी तो फिर जही में तो मुस्किल हो जाएगा तो make sure कि थोड़ा सा mind concentrate करोगे तब जाके चीज़े होंगी है ना फटा फटी से करो भाई question पड़ो तुनन दिमाग approach करो question पड़ो तुनन दिमाग लगाओ ठीक है क्या राइक if the sum of the second third and fourth terms of a positive term GP is 3 है ना and the sum of its sixth, seventh and eighth term is 243 then the sum of the first 50 terms of this GP is कुछ है यह नहीं सिद्धे आपको एक normal GP को इसा एजियूम करना है तुरंद उसके basis पर calculation करना है दो मिनट के अंदर इसका answer चाहिए भाई सभी बच्चों से ठीक है क्या हो गया भाई अमन चोर हाँ हो गया साइड बहुत बढ़ी है यह तब तो संगीत वेरी गुड़ फटा फट करिए ग्यारा पैताजिस तक इसका जवाब दो सारे बच्चे ठीक है इसमें आपको वाला दिमांग नहीं लगाना है जब भी थ्री टर्म्स होते हैं जनली सबको पताई होगा बत मैं एक बार बता भी दोंगा अगरे एपी के तीन टर्म्स आपको लेने हैं तो कौन सा लेते हैं और जी पी के तीन टर्म्स से जी पी के इस पांच टर्म्स अगर आपको लेने तो कौन सा लेते हैं तो मैं बता दूँना खेर उसका इसमें यूज नहीं आप टेंसल मतलो है ठीक है कर लिए बहुत बढ़िया तो फटा फटा एंसवर बता दो कर लिया तो जिन बच्चों ने कर लिया फटा फटा एंसवर बता दो जिस कुश्चन में ट्रिक लगेगा मैं वहां पर बता दिया करूँगा बी काफी बच्चे बता रहे हैं यह क्रिश्चन तो फिक्स है है देना चार नवब तो फिक्स है और चार नंबर कितना रैंक इंपरोब आप्पि यी आप लोगral को पता भी होगा है ना चार नंबर्स आप लोग करीब अगर आपका कम स्कूर है तो आप बहुत आगे जा सकते हैं हाइज स्कूर में तो नहीं कह सकते हो कि भाई 250-255 बहुत रहें का डिफिरेंस होगा नहीं बट हाँ 125-139 की बीच में बहुत डिफिरेंस होगा यह माइने रखता है चार सबसे पहले का अब जब भी इस तरीकेस लिखा रहेगा काफी आगे तक एक टर्म तक गए तो आप घ्प मान लोगे ऑ ए ए आर ए इसक्वाइर डॉट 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 आपने एक जीपी मान ले एक इस टेंड़ जीपी ठीक है सम आप इस सेकेंड थर औ पोजिटिव जीपी है तर्म जीपी इस 3 मतलब कि दूसरे का दूसरा टर्म ए आर है थर्ड का ए आर इसक्वाइर और फोर्थ का ए आर क्यूब यह दिया हुए 3 भाई and the sum of its 6th, 7th and 8th term is 243 कौनसा कौनसा भाई 6th तो AR के पावर 5, 7th तो AR के पावर 6, 8th term AR के पावर 7 is equal to दिया हुआ है 243 then the sum of first 50 times यह तो असान है यह तो हम निकाले लेंगे पहले यहां से 2 unknown 2 equation तो आरा हम से solve कर सकते हैं कैसे solve करेंगे ऊपर देखो बन रहा है A1 plus R square plus R cube ठीक है, R अगर हम common भी ले लेते हैं तो AR यहां से चलो common ले लो, तो यहां पे 1 plus R, यहां पे बच रहा है A R square simply बन ले ले तो यह 3 है यहां से आप AR, सुबच यहां पे AR के पावर 5 हम common ले रहे हैं तो 1 plus R plus R square equal to बन रहा क्या, 243 है न, 243 अब क्या करते हैं, इस second को first से divide कर देते हैं, कर दो, तो क्या पच रहा है, simply R to the power 4 यहां से देखो, और यह चीज, यह चीज, यह तो गाया वो जगत, बच क्या रहा है, 243 क्लियर है, अब यहां से हमें समझ रहा है, कि R की हम value निकाल सकते हैं, ठीक है, एक चीज यहां पे और है, कि यह 3 था, यहां पे आपके यह cut के 81 बन जाएगा, है न, यह हमने कैसे guess क्या, कैल्कुलेसन कैसे mystery की, क्यूंकि R के पावर 4, 243 बनता, तो काम नहीं बन पाता, है न तो R यहां से आप compare करोगे बाई, तो R हमें मिल गया 3, जब R 3 मिल गया, तो कहां नहीं खता में, बाई, है न, अब यहां पे R आप put करेंगे, और फिर आप यहां से R की value निकाल सकते हैं, एक common लो, तो R की value 3, प्लस 3, 3 जा 9, प्लस 3, 3 जा 9, 3 जा 27, is equal to 3 है, है न, थोड़ा और दिमाग लगाओ, तो 3 cancel out हो जागा, 1 प्लस 3, प्लस 9, is equal to 1, तो A कितना आ गया, 9, 3, 12, और 1, कितना गया, 13, तो A equal to 1 by 13 है, ठीक है, इतना सही है भई, पहले बता दो, इसके आगे हम तभी बढ़ेंगे, R equal to 3, 1 by 13, A equal to सही है न, बिल्कुल सही होना चाहिए, अब क्या क करना है भई, A into, A कितना मिल गया हमे, 1 by 13, R to the power N, R कितना है भई, 3 है, तो 3 to the power 50 minus 1 divided by R minus 1, तो 2 नीचे, 3 minus 1 हमने direct कर दिया, तो 2 लिख दिया, बचा कितना भई, 1 by 26, 3 के power 50 minus 1, कौन सा option दिख रहा है भई, option number B दिख रहा है, तो B is the correct answer, तो अगरवाल हर्स आपका गलत होगे, इस बार D कहां से आगे है भई, यह 2 भूल गए थे क्या, ओके, तो D कहां से आगे है भई, क्यों तो यह नहीं समझ मारा है, हमें तो जहां तक लग रहा है, यह option number B, और option B ही सही है, ठीक है, calculation होगेरा सही है, यहाँ पर हमने कर दिया था, 81 इसको अटाके, तो R मिल गया 3, A मिल गया 1 by 13, simply हमें सम पूछा था, फर्स्ट 50 टेम्स का, निकाल दिया हमने A into R के पौर N minus 1 divided by R minus 1 वाला formula लगा के, simple सी कहा नहीं थी, answer आ गया, चलो कोई बात नहीं है, तो सबसे पहले बाई जवाब किस ने दिया था, सलेंद्र दास ने, फिर उसके बाद एक आस मुंजल ने, फिर पुर्णीमा सिंग ने, very good, फिर भी अच्छा response आया, दो भूल गे, कोई बात नहीं, very good BGM music, आजाओ, आगे ये वाला question, फटा फट करो, let alpha and beta be the rules of the equation, gamma and delta be the rules of, ये, alpha, beta, gamma, delta, form a geometric progression, then the ratio 2Q plus P, 2Q minus P is, आप से ratio पूछाए, simple सी, फटा फट करेंगे सारे बच्चे, इसमें थोड़ा सा आपको सोचना पड़ सकता है, तो 2 मिनट लो, सोचो, समझो, फिर बताओ, जल्दी, जल्दी जल्दी भाई, ज्यादा time नहीं लेना इसमें भी, थोड़ा सा आपको सोचना जरूर पड़ सकता है, मैं खुद कह रहा हूँ, ठीक है, बट अगर करना चाहोगे, तो हो जाएगा, ऐस सच बहुत कठिन नहीं है, करो, हाँ, एडवान्स तक हम आपके साथ रहेंगे, तम टेंशन मत लो, एकान स्मूध गल्ठीक है, वेरी गुड़, तुम्हारा नाम, मैं पढ़ा भी तु नहीं था, साइदेकास, अच्छा ठीक, एकान स्मूध गल्ठीक, चलो, कोई दिखकर नहीं है, नाम में क्या रखा है, रखा है क्या कुछ नाम में भाई, लोग बताओ, जल्दी, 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 हाँ, हाँ, सभी बात, करो भई, अभी तक किसी का जवाब नहीं आया है, जल्दी, जल्दी, करो, जब तक जवाब नहीं आएगा, तब तक काम नहीं बनेगा, ना, बी, हाँ, हाँ, बिल्कुल, अबसे, बिल्कुल, मेंज के बाद ही होगी, हर्स ने बताया, बी, अच्छा, देखते हैं, भाई, हर्स कैसे बताया है, मेठड कौन सा यूच क्यों हर्स, ये बताओ, मेठड का नेम लिख दो, तो समझ माया की चीज़ें, कि हाँ, भाई, कौन से मेठड सा आपने किया, इसे सॉल, मेठड ये हैं, तो कोई बता दे, तो वहाँ से समझ माया जाएंगी चीज़ें, कि आपने किस मेठड से किया है, सम एंड प्रोडक्ट अब दरोर्स, अच्छा, ठीक है, सी, सी, अच्छा, इस वाले टर्म से कितने लोग आऊगा थें, भाई, कंपोनेंडो एंड डिवीडेंडो, इस वाले मेठड को कितने लोग जानते हैं, ये अपने 12 में जब पढ़ा होगा, तो वाई, 12 में आपके टीजर ने, इंटिग्रेशन में एक क्वेश्चन कराऊगा, तो उसमें आपको बताया होगा, भाई, ये मेठड यूज होता है, कंपोनेंडो डिवीडेंडो, है ना, चल लेम्डा हो गया, अच्छा, ठीक, ये मेठड सायद कई बच्चों ने जानता भी हो, भाई, कई बच्चे जानते होगे, कई बच्चे नहीं भी जानते होगे, तो जानते हो भाई, बताओ फटाफ़, चलो, जानते हो, भाई, अगर आपको a by b is equal to c by d दिया होता है, तो आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, इस तरीके से आप इसे लिख सकते हैं, ये अप पढ़े भी होगे उस वक्त, तो याद रख लो, कर कोई ratio दिया हो, a by b equal to c by d, तो आप कुछ इस तरीके से इसे अप्लाई कर सकते हैं, और हमें क्या क्या रहा है, ये अलफा, बीटा, गामा, डेल्टा, ये जो है, ये हमारा gp में है, और हमें यहाँ से देखने से कोई ऐस सच relation नहीं मिल ला है, अभी मैं इसका एक और तरीका बताऊंगो, solve करने का, बट ये standard method, ताकि आपका time save हो सके, थोड़ा सा time बस सके है, फिर बताना कौन से method सही है, ये बीटा बाई alpha is equal to delta by gamma है, यहाँ समने ये पा लिया, या फिर थोड़ा सा simply अगर इसे लिखें तो alpha by beta is equal to gamma by delta हमने दोनों हो उल्टा कर दिया और कुछ नहीं किया, अच्छा इस ratio में अगर लगाना हुआ हमें componendo dividendo, तो कैसे लगाएंगे, ज gamma plus delta, अब समझ में आ रहे होंगे चीज़ें कि क्यों हमने इस method को लगाया, क्योंकि हमें पता भई, इसका जो root है, ये alpha और बीटा है, और इसका जो root है भई, इसका gamma और delta है, ये भी समझ में आ रहे ही चीज़ें, तो भई, जब ये दोनों roots है, हमें difference of root पताई, root d by a होता है है ना, सम of root हमें पताई कि कैसे निकालना होता है, ठीक है, clear है, तब जब इसे थोड़ा सा और solve आप करेंगे, अब मैं इसे erase कर देता हूँ, जिससे screenshot ले ना, screenshot ले लो, ठीक है, I think ले लिए, बहुत अच्छे है, ठीक है, तो अभी मैं एक method और इसका बता दूंगा, जिन ब अलफा माइनस बीटा निकालोगत क्या जाएगा उपर से, रूट डी बाई यह होता है, तो रूट बी स्क्वाइर, 9 माइनस 4AC, 4P, divided by A, 1 है, और गामा माइनस डेल्टा अगर यहां से आप निकालोगत क्या आएगा, रूट बी स्क्वाइर, 36 माइनस 4Q, है ना, अलफा प् बीटा रखो, रूट 9 माइनस 4P, अलफा प्लस बीटा रखो, कितना है भाई, 3 है, is equal to गामा माइनस डेल्टा रखो, तो रूट ओवर 36 माइनस 4Q, divided by गामा प्लस डेल्टा रखो, 6, यह 2 हो जाएगा, स्क्वाइर करेंगे, 2 को इधर बेजेंगे, 4 टाइमस 9 माइनस 4P, is equal to 36 माइनस 4Q, clear, यह क्या हो जाएगा, माइनस 16P, 36, 36 से कैंसिल हो जाएगा, और माइनस 4Q, यह गायब हो गया, तो यहां बचा 4, तो Q is equal to, हमें क्या मिल गया, भाई, Q is equal to, मिल गया, 4P, इतनी कहानी समझ मागी भाई, कि Q भाईया, हमने 4P निकाल ले, पूछा क्या था, यही relation आप से पूछाता, अब रखो Q को 4P, तो 8P प्लस P divided by, फिर Q को रखो कि क्या, 4P, तो यहां पर रखो कि 8P minus P, 9P divided by 7P, यहां तक दिख रहा है, बहुत बढ़ी हैं, तो PP से कैंसिल हो गया, तो ratio क्या गया भाई, 9 by 7, एंस्वर कौन सा, option number B, तो सबसे पहली बात तो बताओ बताओ भाई, clear हुआ की नहीं है चीज, सबसे पहली बात तो, first अगरवाल हर्स, हाँ, तुमारा first है, ठीक है, सबसे पहले बताओ तो पहले बताओ भाई, यह चीज, clear हुआ की नहीं, componendo, dividendo, और यह method नहीं समझा है, तो मैं दूसरे method से solve करूँ, बताओ यह फटा-फट, आपको सारी चीजें सीख के जानी है, है ना, मजाथ नहीं करना है, जब सीख के जाओगे, तब ही काम बनेगा भाई, भाईया, रूट्स को इक्वल कैसे कर दिया, रूट्स को इक्वल कहां किया है, रूट्स इक्वल नहीं किया हूं मैं, यह simply हमने method लगाई, यह componendo, dividendo है, पहले वालस हमने alpha, minus, beta निकाला, और यहां साथ, यह component, dividendo method है, अगर आपको इस तरीके का कोई ratio दिये, तो आप उपर alpha minus beta करो, नीचे alpha plus beta, यहां पर gamma minus delta करो, यहां gamma plus delta, कहां नहीं है, second method बताना है, अच्छा ठीक है, ठीक है भाई, अलब इसी का इंतिजार था, यही एक सुकता अंदर होनी चाहिए आपके अंदर, है ना, कि भाईए अगर हमसे इस method से नहीं बना था, हम exam में क्या करेंगे यार, ठीक है, अगर यह आपके अंदर है, कि भाईए अगर यह method आगे था, भाई, हम exam में क्या करेंगे, तब आप समझ सकते हैं, भाई, सभी बात है, कि दूसरा method भी हमें आना चाहिए, चलो, आगे बढ़ते हैं, second method, very good, excited, आजओ मैं, देखते हैं, दिमाग लगाते हैं, मैं रेज कर दे रहा हूँ, तो एक बार जिसे screenshot लेनो, प्लीज screenshot इसका ले लो, क्योंकि बाद में मिलता नहीं है, आपको, नोर्स में यह सब रेज हुजाता है, फटा-फटी screenshot लो, सारे बच्चे, बाद में करोगे तो मज़ा आएगा, है ना, ले लिए, इस screenshot, बहुत अच्छी बात है, ले लिए, चलते हैं, बढ़ते हैं, इसे ही रेज करते हैं, बहुत बढ़ियां, अब आ जाते हैं भाई, दूसरे मेठट पे, सबसे पहली बात अलफा और बीटा इसके हैं, बहुत बढ़ियां, अलफा बीटा गामा डेल्टा भाईया करें, जीपी में हैं, तो चलो भाई, अलफा बीटा गामा और डेल्टा जो है, कह रहा हैं यह हमारे जीपी में हैं, है ना, तो अलफा को सपोज हम मानते हैं, है ना, बीटा को मानते हैं, अर, गामा को मानते ar square इसको मानते ar cube मानोगे की नहीं मानोगे मानेंगे भईया क्योंकि alpha, beta, gamma, delta gp में है तो हमने suppose alpha को a मान लिया, beta को ar मान लिया gamma को ar square और delta को ar cube मान लिया अब हमें पता क्या है यहाँ से देखो अब हमें भाई a और r की value निकालनी है आपको यह भी पता है साथ ही साथ में p और q आ रहा है तो चार equations बनानी है दो तो यहाँ से बन जाएंगे सबसे पहला case अगर आप लगाओ ध्यान से alpha plus beta भईया minus b by a मतलब 3 है ठीक है दूसरा case लगाओ भईया alpha, beta, c by a मतलब कि p है अब यहाँ पे alpha plus beta लिखो मतलब कि a plus ar 1 plus r directly में लिख रहा हूँ ठीक है यह पहला condition मिल गए दूसरे condition के आप बात करोगे alpha, beta a square, r हमें p मिल गया भई इन दोनों को मैं करूँगा highlight ताकि बाद में हो असानी एक यह equation मिल गया एक यह equation मिल गया भई पहला और यह आपका दूसरा बहुत अच्छी बात है भई अब यहाँ पे एक partition में देता हूँ ठीक है चलो अब क्या है भई gamma और delta के भी कहानी लिखो इसी तरीके से तो gamma plus delta कितना है भई minus b भई यह 6 और gamma delta कितना इसी बाई यह मतलब q हमें जो information अब simply हम उसके basis पे knowledge निकालने है अपना तो ar square plus ar cube करोगत simply आप ar square common लेख 1 plus r equal to 6 मिल जाएगा है ना gamma delta करोगत a square है ना r to the power 5 is equal to q मिल जाएगा अब इसे भी highlight करते हैं यह equation यह मिल गई एक equation भाई यह वाली मिल गई अब कैसे हम थोड़ा सा भाई calculation कर सकते हैं जहां से देखो यहां पर देखो अगर हम इसे और इसे divide करते हैं तो कुछ काम बन रहा है divide करते हैं ar square one plus r divided by इसको इससे divide करते ताकि हमें a की value r की value मिल सके one plus r तो equal to six by three करोगे जो two क्या किया हमने इस वाली equations को इससे divide के अब हम values निकाल ले हैं यह चीज गायब होगे इससे ए गायब होगे इससे तो simply r square मिल गया two clear हो गई कहानी ठीक है भाई अब इतना जब हमें clear हो गया तो हम यहां से यह भी पासकते हैं भाई कि जब r square two मिल गया है तो कुछ और हम यहां से conditions निकाल सकते हैं जैसे कि ध्यान से देखो अगर हम इससे divide करें इन दोनों को अगर हम divide करें तो कुछ condition निकल ले ही बिल्खुल निकल ले ही भाई जब आप करोगे मिल गया भाई 4P यह relation मिल गया हमें Q इकल टू 4P अब कुछ करना ही नहीं है यह ratio पूछा था तो Q को रखो 4P तो 9P plus P divided by 9P minus P कितना बच्चे का भाई उपर अच्चे यह 8P plus P है 8P minus P तो 9P divided by 7P ठीक है यह कितना बच्च गया पीपी गया तो 9 by 7 ओप्सन नमबर बीच करेक्ट ठीक है तो ऐसे सच कुछ नहीं कि कमपोन इंडो आपको लगाना है जो आपके पास दिमाग है जो आपके पास common sense अगर उसका apply करो तो हजारों मिठर सा आप कर सकते हो है ना वेरी गूट केस हो आपको अभी तो सिर्फ previous year questions करने चाहिए भाई इनकी PPT accounts आपको telegram पे मिलेगी description box में देखो कि नीचे आपको telegram का link दिया होगा वहाँ से join करो तो वहाँ पे मिलती है कोई बात नहीं हर्स तो clear हुआ is it clear as or no I think clear हो गई होगी चीजे है ना समझ मारी ही चीजे मतलब आपको nice question और nice इसके दो-दो approach भी है अच्छा nice explanation अच्छा ठीक तो आगे हैं ना समझ चलो आगे बढ़ते हैं ये वाला question करो फटा फटा इसका solution तुरंत आना चाहिए भाई तुरंत का तुरंत ठीक है इससे पहले मैं आपको कुछ चीजे बता देता हूँ जैसे AP में थैयार अगर आपसे कभी तीन टर्म्स की बात करता है ना तो आप तीन टर्म्स ऐसा लोगे ताकि आपके तो आपके दे ले सकता है अगर 5 टर्म्स पूछा है यह लोगे यह दि लोगे a plus d लोगे तीन टर्म्स हुए फिर इसके एक और पीछे जाओ घट लगे और यहां पर a plus 2d लोगे तो देहां से देख़ो यह भी 5 टर्म्स हो गए ना बड़े अराम से हो गए सेम जीपी में जीपी में करा है तो पहला ए लोगे उसके पीछे जाओ भाई A by R और उसके एक आगे जाओ भाई A R ले लोगे और पांच टम्स की बात कहेगा भाई उसके एक पीछे गए एक आगे भी आ गए ठीक है फिर एक पीछे गए एक आगे आगे यह पांच टम्स की कहानी क्यों ऐसा करते हैं क्योंकि जो अपना अगे आगे इस संके ना एक प्लस एक प्लस एक प्लस यह फाइप बन जाता है है ना ताकि calculation easy हो जाए और geometric progression में multiplication से deal करते हैं जब इसे multiply करोकत a cube बन जाएगा आर गायब हो जाएगा है ना जब इसे multiply करोकत a के पावर 5 बन जाएगा आर गायब हो जाएगा तो जब calculation easy करना होता है और 3 और 5 terms की बात होती है तो हम generally इन terms को preference देते हैं ताकि हमारा calculation easy हो सके ठीक है अब इसे के basis पर फटा फट एक question करो answer बताओ इसके ले लो चलो बताओ भाई हाँ कंपोनेंडो डिवीडेंडो अक्सी अच्छा था ठीक है तो करिए फटा फटाथ इसे भी अगर हो रहे है चीजें तो बहुत बड़ीया हैं नहीं हो रहे हैं तो भी बढ़ीया हैं क्योंकि आज नहीं तो कल होगा ही होगा बहुत बढ़ी है सानी पटेल बहुत अच्छा है ठीक है सनी पटेल वेरी गूड तो जो नहीं आरे हो लाइक करते जाना इस्ट्रीम को है न जल्दी शुरू का गारो आई थिंक कॉंपलेक्स नंबर के बाद हम कोनिक पे या जाएंगे है न दिब्या पाल सी बीजिय म्यूजिक ए और सबसे पहले अगरवाल हर्स ने बोला ए अच्छा ठीक है हर्स देखते हैं ओके चलो आ जाओ अब सल्यूशन करें बहुत पढ़ना है भी सल्यूशन देखते हैं भाई क्या है तो सबसे पहले मैंने का भाई जब भी इस तरीके के तीन टेम्स की बात करेगा तो आप कौन सा जी पी लोगे आप क्यों का कि हमारा केल्किलेसर निजी हो सके हैं न कहारा है दसमाओ फर्स थी टम्स आप जी पी इज एस इनका सम जो है अबाई आर प्लस ए प्लस ए आर ए कितना दिया भाई एस है एंड देफ प्रोड़क्ट इस 27 तो ए बाई आर इंटू ए इंटू ए आर ए कितना है भाई 27 के बराबर है बहुत बढ़िया है ठीक है तो जब एक कोई टू थी मिल गए था हमें एस की कंडिशन बता दिन आल सच एस लाई तो यहां पे आप रखेंगे ए बाहार लिल दो तो थी वन प्लस वन ठीक है यह कहानी बन गई अब क्या है भाई थोड़ा से बेर करो तो 3 प्लस 3 टाइमस R प्लस 1 बाई R अब देखो जो भी यह टर्म होता है अपना X प्लस 1 बाई X आपको पता होगा जब X positive होता थी यह greater or equal to 2 होता है और जब X कोई भी value होती तो इसका जो interval आता है यह हमेसा सबोजी आपको अगर हम T माल लेते हैं तो T आपका जो होता है यह तो greater or equal to 2 होता है या फिर T इसले और equal to 2 होता है जब negative होता है मतलब कि minus infinite से minus 2 तक इसकी कहाने जाती है और फिर 2 से infinity तक जाती है तो चलो करें तो मतलब कि जो यह value R plus 1 by R वो कहां से कहां तक जाएगा suppose हम इसे T मान दे रहे हैं हमें यह S मिल गया है 3 plus T तो जो T होगा भाई सबसे पहले तो minus infinite से minus 2 तक जाएगा है यूनियन यह आप 2 पे close भी कर दें तो यह आपका जाएगा फिर यहां से लेकर 2 से infinity तक यह लेकिन अभी सिर्फ हमने टी का लिखा है 3 से multiply नहीं किया अब 3 से multiply करोगे तो कर देते हैं वही minus infinity से minus 6 है ना union 6 से infinity अभी हमने सिर्फ इतना निकाल एस तो पूरा है ना 3 का भी multiply हम नेकिए अभी 3 एड़ भी है तो एड़ भी आप यहां पे करोगे तो जब एड़ करोगे तो क्या में लगए minus infinite से minus 6 प्लस 3 तो minus 3 union 6 39 9 से infinity तो कौन सा option दिख रहा है यही वाला तो दिख रहा है साइड option number 3 is correct तो केसो केसो सही बताए तुम अगरवाल हर्स गलत हो गया बीजियम म्यूजिक गलत दिब्या का सही था है ना तो क्या confusion आ गई क्या confusion आ गई भाई देखो जो x प्लस 1 बाई x होता है या फिर आप यहां पे हाँ चलो r प्लस 1 बाई r होता है इसके आप कोई भी value रखो सपोज आप जब 1 रखो गया तभी यह 2 आएगी ठीक है मतलब कि 2 से infinity तक जब आप r बढ़ा होगे कुछ भी आगा जब positive होगे और ज इसके बीच भी यह आपको याद भी करना होता है फिर जब आगे आप पढ़ेंगे calculus में तो आप इसका derivation भी कराऊंगा मैं है ना तो यहां पर आपको दिखें कि भाई r आप कुछ भी ले लो सपोज आप कह रहे हैं कि हम 1 लाना चाह रहा है तो आर कभी 1 आहीं सकता है जैस आपको आपने 0.5 ले लिया है ना कुछ भी लेकर चेकर दो 0.5 प्लस 1 बाई 0.5 तो यह 2 हो जागती यह भी 2.5 आगया है ना तो इसकी value जो होती 2 से infinity होती देख के भी लग जाता है और minus 2 से infinity अगर r positive है अगर यह positive value दिया हो है बाई तो positive की case में यह हमेंसा greater or equal to 2 होता अभी conic section जब पढ़ोगे तो वहाँ पे जो focal chord का length आप निकालोगे ना t plus 1 by t का whole square तो वहाँ पे आपको समझ में आगा कि a into t plus 1 by t का whole square is greater or equal to latest rectum है ना मतलब 4 एके बढ़ा होता है या फिर जो आप वहाँ पे relation किसी बच्चे के याद होगा तो थोड़ा सा correlate कर पा रहा होगा यह पे relation हम निकालते हैं है ना greater or equal to length of latest rectum तो वहाँ भी इसका यूज होता है तो इसे अभी याद ही कर लो अच्छा तो confusion मतला हो ठीक है तो यही छोटी छोटी गल्किया होती जो आप मेंस में करते हो नहीं तो आप अच्छे इसकोर कर सकते हैं है ना तो make sure कि इन गल्कियों का avoid करना है तब ही जाके कुछ हो सकता है ठीक है आगे बढ़ते हैं नहीं ऐसी तो बात नहीं है और की वेल्यूप हाँ निगेटिव भी हो सकती है सपोज मैं कह रहा हूं कोई माइनस टू है ठीक है और कोई एक फोर है ठीक है मतलब कोई भी एक निग घंग बाया तो वहां पर निगेटिव भी है सकता है सच कोई foundation नहीं जैसे कि टू हमने कहा ठीक है फोर किये और हम लगाए हमने माइनस फिर माइनस फिर माइनस फिर माइनस वर्यागा अल्टरनेट चल लें तो ध्यान से देखो कि तो फिर हां भाई यह जो अपना है आर यह यहां पर निगेटिव आएगा तो इसका कॉमन रिस्यों कितना रहा है इसको इससे डिवाइड को तो भी माइनस टू इसको इससे डिवाइड को तो भी माइनस टू तो ऐसा कुछ क्लियर है इस इट क्लियर है सौन नो बताओ भाई आगे बढ़ें आजाओ यह वाला क्वेश्चन करो पटापट इप मॉड एक से लेस देन वन मॉड वाई इस लेस देन वन एंड एक्स इस नोट इक्वल दू वाई देन दस सम तू इंफिनिटी आप दे फॉल्लविंग सी य यह जो सिरीज आपको दिया हुआ थोड़ा सा आपको को रिडेट करना होगा मैं एक बार लिख देता हूँ ठीक है सबसे पहली बात आपको कंडिशन इफाइनाइट वालत देख दिया है ना कि मॉड एक्स लेस देन है और मॉड वाई लेस देन वहना और दोनों बराबर न सिरीज क्या दिया भाई एक्स प्लस वाई प्लस एक्स स्क्वाई प्लस एक्स वाई प्लस एक्स वाई स्क्वाई प्लस एक्स स्क्वाई प्लस एक्स स्क्वाई प्लस एक्स वाई स्क्वाई प्लस एक्स वाई स्क्वाई क्यूब प्लस डॉट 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 बताईए, लियर हो रही हैं चीज़े, चलो कोई बात नहीं है, जल्दी बताओ भाई, इसमें थोड़ा सा आपको दिमाग लगाना पुड़ सकता है, है न, यह तो इसली तो फटा फटा भव्या या तो आप इसका एंसर बताओ, है न, फटा फट, दिख रहा है question डिस्प्ले हो रहा है, हाँ, मैं तो फालतू कहीं लिख दिया, दिख रहा है question डिस्प्ले हो रहा है, है न, simple सा एक condition आपको बनाना है, देखो दिमाग से क्या हम x, x square, x cube को लेके कुछ कहानी ऐसी बना सकते हैं, नहीं बना सकते, दिख तो रहा है बहुत असान की x plus x square plus x cube plus x के power 4, इस तरी केस करके हम sequence बना देंगे, बट इनका क्या होगा भाई, x, y वाले भाई साब का, ये सब भाई साब कहां जाएंगे, फिर यहाँ पर फट जाओगे, है न, तो थोड़ा सा दिमाग लगाना है, फटा फट एंसर बताओ भाई, चैट सक्षन में, तब मजा आएगा है न, फटा फट, as, f, as soon as possible, जल्दी जल्दी, c, अच्छा, दिव्या ने बता दिये, c, बहुत बढ़िया, जो बच्चे किये होंगे, वो बता सकते हैं, असानी से, जो बच्चे नहीं किये होंगे, उन्हें थोड़ी से प्राब्लम हो सकती है, x प्लस y की पावर r, अच्छा, देखते हैं बई, complex number हर सकल से होगा, टेंसर मतलो, complex number बहुत बढ़िया करना है, है ना, mastery करने ही, एक बार ऐसा समझ लो, c होगा विसाल कुमार, देखते हैं, देखते हैं, क्या होगा, क्या नहीं होगा, ठीक, दोखे यार जब भी इस तरीके का term आएगा, हमें तो सबसे पहले दिमांग में यह बच्चे अप्रोच करने लगेंगे, यह X plus X square plus X q, हमने लिख दिया है, ना, फिर Y plus Y square plus Y q, लेकिन थोड़ा सा मैं कीहारूँ कि आपको वहां पर time बचाना है, तो सीधे दिमांग में यह क्लिक करना सूँ, अगर हम उस अप्रोच के और मूब करेंगे दिन हमें यह पता चल ला है यह जो चीज़ एक्स वाई एक्स स्कॉयर वाई एक्स वाई स्कॉयर यह सारी चीज़े तो फिर मिसलीट हो जाएंगे फिर काम नहीं बन पाएगा भाई तो इसलिए यहाँ पर कुछ अलग दिमाग लगा भी सकते हो कि आप अगर उपर नीचे एक्स माईनस वाई से सपोच डिवाइड हो मल्टिप्लाई करते हैं है ना तो उपर यहाँ पर बन जागा भाई एक्स स्कॉयर माईनस वाई स्कॉयर है ना प्लस अब यहाँ पर एक फायदा यह होगा एक्स माईनस वाई कर क्यो कि x-y का हमने ऊपर पूरे टर्म में किया इसमें भी इसमें भी इसमें भी और नीचे हमने बस एक डिवाइट कर दिये ताकि चीजें मेंटेन रहें तो जब इसमें multiply करो x-y का तो देखो पहले ज़िए x3 plus x square y plus x y square फिर minus वाला जाएगा ताकि सब cancel out भी कर सके माइनस y से जब multiply होगा तो minus y x square minus x y square और यहाँ पर minus y cube अब जहां से देखो x square y इससे गायब होगा x y square इससे गायब होगा बचा क्या x cube minus y cube तो यहीं से आप idea लगा सकते हो कि अगर यहाँ पर कुछ symmetry देखो x minus y से multiply करोगे तो बस x cube y cube बचेगा यहाँ क्या बचेगा x के पाउर 4 minus y के पाउर 4 ठीक है तोड़ा से से हम आगे लिखते हैं इसी चीज को मैं modify करके यहाँ पर लिखता हूँ is equal to कितना गया बाई 1 by x minus y यहाँ पर कितना आया एक में x square minus y square दूसरे में कितना आया x cube minus y cube इसके बाद कितना आयेगा x के पाउर 4 minus y के पाउर 4 यह कितने तक बात के infinity तक की बात किया है है ना बहुत बढ़िया 1 by x minus y अब x वालों को एक साथ ले लो x square plus x cube plus dot x के पाउर 4 dot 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 infinity और y वालों साथ यह minus बाहर लेके y square plus y cube plus dot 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 infinity तक इसे हमने ले लिया बाई clear हो रही ही चीज़े अब बहुत असान कहानी हो गई यह 1 by x minus y यहाँ पर है यह चीज़े जो है है ना यहाँ पर क्या करोगा बाई इंफाइनाइट वाले सम का फॉर्मला लगा होगे आर कितना है जहां से दो खुथ x है लेकिन ए कितना है x square ठीक है ए बाई 1 minus r mod x कितना दिया हुआ था less than 1 obviously यह condition तो लगा ही सकते है है ना plus यहाँ पर यह minus राथ है का y square a by 1 minus r r कितना है y है यह होगया भाई अभी भी कहानी खतम नहीं हुई है तो 1 by x minus y यह क्या होगा भाई x square minus x square y minus y square x plus x y square इतना दिख रहा है बहुत बढ़िया ठीक है यहाँ पर क्या होगा 1 minus x 1 minus y होगा ठीक है अब क्या है भाई उपर कुछ आप common लोगे यह हो जाएगा 1 y x minus y और नेचे 1 minus x 1 minus y यहाँ पर क्या लोगे भाई x square आप common लो तो यहाँ से दिख रहा है आपको अब इसको थोड़ा सा अलग simplify करते कि यहाँ पर जगह नहीं बच रही है ठीक है यहाँ से देखो इसमें और इसमें कुछ अगर आप common ले सको तो x आप यहाँ पर common लिए तो यहाँ पर बचा क्या x minus y ठीक है यहाँ पर minus x y इन दोनों आपका नीचे 1 minus x 1 minus y बचेगा और उपर x minus y common कि यह गायब हो जाएगा तो कुछ ऊपर यहाँ पर टर्म बचता है तो फटा फट बता दो कौन सा टर्म बचता है भाई फटा फट ट्रिग्नोमेट्री होगा भाई ठीक है उसका टेंसर मतलो आप इसमें कहीं कैलकुलेसर में आपका कुछ दिक्कत लग रहा है मुझे ठीक है एकस माइनस y common आएगा ठीक है ओके तो होगा उसमें कुछ दिक्कत ठीक है तो आई होप क्लियर हो गया होगा यह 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 फिर से यहाँ से एरेज करके फिर से इसका कैलकुलेशन करें फटा फट बताओ अगर यहाँ से आपन जल्दी बताओ भाई फिर से कलकुलेशन करना है क्या मैट्रिक्स भी होगा यार सब कुछ होगा सब होगा यार ऐसा नहीं है कि कुछ होगा नहीं यहाँ ठीक है तो आप्सन सी वालों का सही है फिर से कलकुलेशन करेंगे ठीक है तो सी आप्सन वालों का सही है उपर कुछ आपका बच्चे का एक्स माइनस वाई इससे गाया बजागा और यह बच्चे का आपका एक्स प् फटा फर्तर हूँ सी वेरी गुल ठीक है सिंपल से कहाने थी बाई कुछ नहीं करना था इतना हमें मिल गया अब इसके आगे का कैलकुलेशन करना है यहां से फिर कुछ कॉमन लेना है एकस माइनस वाई आपका यहां से गायाब हो जागा बस और कुछ भी आपको नहीं सोचना है ठीक है आगे बढ़ें हम बताओ भाई प्रोबेबिलिटी प्रोबेबिलिटी लास्ट में होगा है ना यह वाला क्वेश्चन करें यह मोर देन इजी क्वेश्चन है इसका जवाब तुरंट दो मिनट के अंदर आ जाना चाहिए इसका प्रोबेबिलिटी इसका प्रोबेबिलिटी आपसे सिंपली पूछा हुआ है बतादो भाई बतादो जल्दी से सबका एंस्वर चैट बॉक्स में आना चाहिए जल्दी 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 भाई सिंपल सा प्रोडक्ट है कुछ करना नहीं है है ना एक लाइन का जवाब है एक लाइन में चीज़ें आपको क्लियर हो जानी चाहिए भाई तुरंद एंसर बता सकते हो है ना तुरंद का तुरंद हाँ बिल्कुल भविया यादो बिल्कुल ठीक है जल्दी बताओ भाई इसका एंसर दो मिनट के अंदर अभी तक किसी का जवाब नहीं आया है ना कोई भी जवाब नहीं आया क्वेस्चन से एक बार आप खुद से धर भी ट्राई किया करोगे ठीक है वैसे एक लाइन का था ए ए ए ए सबसे पहले केसों ने बताया ए अच्छा ठीक है बाई देखते हैं गलत है वैसे आप लोगों का है ना है फटा-फट करो भाई ए ए ए ए ए ए ए चलो तो देख लेते हैं भाई फटा-फट फटा-फट भाई जब भी इस तरीक एक चीजी दील ठोड़ा सा सिंपलीफिकेशन कैसी बनता है और इंसे निफिनीटी तक बात हुई है है तो अगर आप देखें रहीं तो 2 के पावर 1 भाई 4 है इसको लिख सकते है बाई 2 के पावर 1 भाई 8 इसको लिख सकते है बाई 8 को 2 क्यूस हो पन्यक्य क्या करने है 1 by 8 plus 1 by 16 यह कहानी infinity तक गई है सम कितना है इंफिनिटी अगर आपसे कोई सम पूछत कितना आता है या a by 1 minus r a कितना है भाई 1 by 4 है और r कितना है भाई ध्यान से देखो तो 1 by 8 divided by 1 by 4 तो भाई या यह 1 by 2 है तो 1 by 2 करेंगे clear है निकालना क्या था इसकी value तो 2 के power 1 by 2 आ गया मतलब कि root 2 या फिर a option आप बोलो a is correct answer बढ़िया है आसिस कविया ठीक है तो d वाले गलत कर दिया आपने c वालों भी गलत क्योंकि मैं बस इतना बोला था कि यह वालों का गलत है बस इसी पर आप confused होगे और d बोलने लगे यह बोलने लगे भाई ऐसा मत करो थोड़ा सा simplification करो question solve करो एक minute कभी even question नहीं था more than one minute में आपको दिया भी बट फिर भी आप खरे नहीं उत्रे भाई विश्वास पे बहुत गलत है very bad chapters का sequence क्या है जैसे की quadratic हमने दो लेक्चम खतम किया sequential है दिन उसके बाद आपका complex number चलेगा दिन उसके बाद में भी हम coordinate geometry स्टार्ट करते है ना यही सेक्वेंच चलेगा बहुत बड़ी है icons very good यह question करो फटा फट देखने में बड़ा लग रहा है बट है हल्वा question एकदम let an be the nth term of a gp of positive terms if आपको कुछ दिया हुआ है and n equal to 1 100 a to n equal to 100 a then आपसे n equal to 1 से 200 a n पूछ रहा है भाई फटा फटा बता दो जल्दी जल्दी करके है ना question बहुत ही easy है बहुत कठी नहीं है बहुत easy है ठीक है अगर बता लेता है तो काम हो जाएगा नहीं तो कुछ बात ही नहीं भाई ठीक है पूछ रहा है आपको भाई sum simply 1 से लेके 200 हंद्रे तक और आपको दो पार्ट में इसके sums दिये हुए दो पार्ट में है ना तुरंत solve करो दो मिनट आपको लग सकता है इन टीए अभ्यास के sum क्या करूए जब जही में कही कराया जा रहा है तो यह तो सबसे बढ़ी है ना भाई जो exam में actual question पूछे गए है उन्हीं का practice कराया जा रहा है तो क्या दिक्कत है फिर इसमें यह तब सबसे ज्यादा सही है ना आपके लिए भाई actual question से आपका नाता है आपका वास्ता है तो इसमें तो जहां तक मुझे लग रहा भाई कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए हो रहा है बताव भाई करें चलो यह option कहीं बच्चों का आ गया है देखते हैं सही है कि नहीं a, a, b, c, d, a काफी ज्यादा मतलब fluctuation है आपके answers में है ना चलो देखते है भाई कि कैसा हो रहा है क्या जवाब है आपका सही आ रहा है कि नहीं आ रहा है ठीक है कोई सभी सही हो जाह है ना let an be the nth term of gp ठीक है यह तो होता ही मालो ऐसे of positive terms ठीक है सबोज हम gp चलो एक मान ही ले तेंग हमारे पास gp a, a, r, a, r, square a, r, cube, dot, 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 dot इस तरीके से एक gp है पहली बाद तो odd terms का sum दिया 1 से लेके 100 100 terms तक का sum मतलब की start कहां से की है भाई 212, a, 3, ठीक है plus a, 5, plus a, 7, dot, dot, dot ऐसे 100 terms तक की बाद के यह कह रहा है कि 200 के बराबर है clear है तो भाई, a, 3, कितना है अगर a, 3 आप लिखोते है यहाँ पर a, r, square लिख सकते हो है न, a, 5, लिखोत a, r, 4, लिख सकते हो है न, a, 7, लिखोत, a, r, 6, dot, dot, dot 100 terms तक 200 हो दिया हुआ है है न, तो कैसे sum इसका लिखे भाई, sum अगर इसका करोगे a क्या है, यहाँ पर a, r, square into, a, into, r, k, power, n होता है r कितना है भाई, इसमे कई बच्चे सिंपली गल्ती, भाई, जल्दी-जल्दी r, square, इस particular gp के लिए जो आपकी value, r, square है है न, तो यहाँ पर r, square के power करेंगे, r के power n n कितना है, 100 times तक है minus 1 divided by r, minus 1 यहाँ फिर r, square, minus 1 clear, यह आपको 200 दिया है भाई, ठीक है अब दूसरी कहानी देखते है यहाँ पर क्या है, यह भी 100 times ते की बात कर लेकिन, a2 plus a4 plus a6, dot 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 100 times कर अभी यह 100 के पराबर है a2 कितना है, चलो इस form में लिखते है, a r plus a r cube, plus a r के power 5, dot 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 100 times तक कितना दिया value 100 दिया है, इसका sum कैसे लिखोगे, a into a कितना, a r है, r कितना इसमें भी r square है, तो r square के power 100, r के power n minus 1, r by minus 1 equal to 100 दिया है, यह second equation मानोगे, यह आप मानोगे भी यह first equation है ठीक है, अब क्या दिख रहा है भाई ध्यान से देखो, चलो page खाली नहीं है इस equation और इस equation कुछ दिख रहा है, similar, भाई यह जो चीजें एकदम similar दिख रही है, है ना, अगर हम कहें, भाई, divide first by second first को हमने second से divide कर दिया, ठीक है यह चीजें तो गायब हो जाएंगी simply बचे का, simply बचे का r is equal to 2, यह भाई हमें मिल गया simple सी कहाने, कि r equal to 2 भाई हमें यहाँ पर मिल गया clear है, अब क्या करना है, हमें निकालना क्या था 100 तक का sum, चलो मैं next page पर करता हूँ, ठीक है मतलब कि, अब देखो, simply हमें निकालना था, n equal to 1 से 200 तक an, है ना, मतलब कि आपको निकालना है, a1 plus a2 plus a3 plus dot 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 200 तक का sum आपको निकालना है, ध्यान से देखो, वही चीज पूछ रहा है ना, an है simply यहाँ पर, अगर by chance हम यह कहें भाई, कि इन दोनों को भाई, हम चलो add करते हैं है ना, यह जो sum अपने को दिया है क्योंकि इसमें ध्यान से देखो, a3 है, a5, a7, जितने भी odd places है, उसे cover किया हुआ 100 तक, ठीक है और इसमें क्या है भाई, a2, a4 यह cover किया हुआ है, अब 2 कितना, 200 तक इसमें भी 201 तक cover किया है, भाई, जब आप 100 तक जाओगे, a20 1 तक, यह summation cover किया हुआ है, और यहाँ पर 200 रखो, a200 तक यह summation cover किया हुआ है, लेकिन start कहां से हो रहा भाई, यह 3 से और 2 से, तो जब दोनों समेशन को add करेंगे, थोड़ा सा दिमाग लगाना ठीक है, सपोज हम इन दोनों को add कियें, तो value पहली बात तो 3 मिल जाएगे लेकिन summation start कहां से होगा यह a3 से start था, और यह a2 से start था, और यहाँ पर यह even places सारे cover कर लिया 200 तक, और 201 तक यह odd places cover कर लिया ठीक है, अब आगे बढ़ो, तो जब हम उन दोनों को add कर रहे हैं, तो मतलब a2 plus a3 plus a4 plus dot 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 a200 plus a201 तक की भी कहानी हो जा रही है, यह दोनों सम करने पाद 300 आएगा नहीं सोच पा रहे होगे, जहां तक दुझे लग रहा है, ठीक है, ओके तो यहाँ पर 200 भाई, यहाँ पर इन दोनों को हमने add कर दिया भाई, दोनों terms द्यान से देखो यह odd places से 3 से यह even places से 2 से 200 तक, यह 201 तक, लेकिन पूछा क्या है भाई, हमसे पूछा इसकी value भाई ठीक है, अच्छा A2 को क्या लिख सकते है भाई, A2 को हम लिख सकते है, A R है न A3 को लिख सकते है, A R square, A4 को लिख सकते है, A R cube plus dot dot dot, A 200 A R के बाद 200 equal to 300 दिया है, अगर आप थोड़ा से दिमाग लगाओ, आप से पूछ रहा है, A1 से लेकि यहां तक, A1 मतलब A plus A R plus A R cube इसकी value पूछ रहा है, अगर आप यहां से A common ले लेते हैं, sorry R आप यहां से common ले लेते हैं तो हमें मिल क्या रहा है, A plus A R plus A R square up to A R के बाद 199 यह मिल रहा है बाई, कितने के बराबर 300 के बराबर, अब हमें पता चलिए को यही चीज तो है 200 तब, अगर आप 200 terms को add करोगे, यही चीज तो है starting from 1, 200 term लिखो कि A R के बाद 200 minus 1, यह 200 term होगे, थोड़ा से दिमाग लगाओ, तो बचा क्या बाई R into, यही हमें निकालना था, यह वाला sum is equal to 300 तो S is equal to 300 by R, R हमने कितना निकालना था, 2, यह कितना आ गया, 150, clear है क्यों भाई, गाली के लोज कर रहे हो, यार मत करो ऐसा, ठीक है तो थोड़ा सा question कठें था यह question नहीं, question आपका पिछला वाला था है न, इसमें भाई, simply आपको भाई, एक odd terms के sum दिए हुए थे एक आपको even terms के sum दिए हुए थे दिन आप से पूछ किया रहा था भाई simply n equal to 1 से 200 तक की value हमने एक general GP माना उसके basis फिए वाला equation solve किया, उसके basis फिए वाला किया दोनों को divide र की value निकाल ली अब हमें पताचलक दोनों को add करेंगे, तो कुछ ऐसा term अपने पास बच जाएगा, भाई कि यह 201 तर जाएगा, लेकिन यह 2 से start होगा जब दोनों को add करोगे है ना, फिर जब अगर आप R1 common ले ले तो यह वाकई में क्या बन जाएगा, 200 terms तक का sum बन जाएगा, इस तरह के समने से solve कर दिया, तो clear है ओके आंचल पढ़ो पढ़ो ठीक है, तो फटाफट इन दोनों का screenshot ले लिजिए, है ना इसका done, screenshot done और यहाँ पे, screenshot done, यह question नहीं है, question तो अलग दिये, है ना बिल्कुल इसी तरीके के यह भी question है इसमें जाता आपको दिमाग नहीं लगाना है ठीक clear है, तो आई होग समझ में आ गई होंगी चीजे, हैना थोड़ा सा था question tricky की, कि भाई, इस तरीके साब को दिया और आपको n equal to 1 से 200 लेकिन अगर आप एक बार खुद से करोगे दिमाग लगाऊगे तो आपको पता चल जागा, हाँ भाई इन दोनों को add करने पे हमें जरूर a 2 से मिला, a 200 1 तक, बट अगर हम r common ले ले तो क्या बच जाएगा भाई, a 1 से लेके 200 टक और यही हमें सम निकालना था और simply इसका सम हमने suppose s माल लिया r हमने निकालना था, 2 तो देड़ सो आगे, clear है पता नहीं क्या दिक्कत है प्रिंस इस special class नमन हाँ होगी इसी questions का वहाँ पर भी practice कर लेंगे ठीक है जिससे special class में देखना हो आज आना बस आज last कर देते हैं बस support इसी तरीके बनाये रोगे तो हो जाएगा खता अब आँ भाई थोड़ा पतेजी से पढ़ाई करते हैं बहुत question हो गए जीपी पे है ना अब जल्दी जल्दी पढ़ाई कर लेते हैं ना क्योंकि आज ही खतम करना AP जीपी तब ही काम बन पाएगा ठीक है अच्छा HP तो भाई AP पढ़ लिया जीपी पढ़ लिया HP आपको पढ़ना ही नहीं है अगर हम कहें भाई आपका HP में है तो सिंपल से बात HP AP का उल्टा होता है ना 1 by A1 1 by A2 1 by A3 तब आपका AP में होगा समझ गहें मतलब A1 A2 A3 अगर आपका HP में है तो उसका जो रेशीप रोकल को AP में होगा तो अब आपको करना के कोई HP जो भी दिया हो उससे मतलब नहीं है आप सीधे उसको उल्टा करेंगे उससे सारे रिजल्ट डियूस करेंगे कैसे इसका common difference बराबर होगा भाई 1 by A2 minus 1 by A1 is equal to 1 by A3 minus 1 by A2 है ना सारी properties यहां से लगाओगे simply कोई भी नंबर अगर आपको दिया है तो आपको करना क्या है कि भाई जो भी नंबर से उसको reciprocate करेंगे तो यह AP में बन जाएगा सारी कहान यहां से सेम रहेगी जैसे suppose तीन नंबर कोई क्या रहा कि ABC हमारा HP में है ना अगर HP में भाई तो सीधी बात है अब क्या हो जागा भाई 2 by B is equal to 1 by A plus 1 by C यहां से आप HP का भी condition निकाल सकते है है ना तो अगर आपको AP आता है GP आता है तो HP भी अराम से कर सकते हो सारी प्रॉपर्टी से में AP जैसे यह बस रिप्रिजेन आपको इसको रिवर्स करना है और सारी चीज़ां आपकी सेम हो जाएंगी ठीक है फिजिक्स फिजिक्स थोड़ी पढ़ाये जाएंगे यहां पर है ना चलो एरिथमेटिक मीन एम फटा फट देखते हैं भाई इसके बेसिस पे भी इस बार एक क्वेशन पूछा गया था अब एक बार फिर से कंसेंट्रेट हो जाओ फिर से रिफ्रेस हो जाओ फिर से मन लगा के पढ़ाई करना चालू करो ठीक है चलो करें ठीक है एम निकालते है सबसे पहले तो अगर आपको दो नंबर्स दियें ए बी और सी ठीक है तो आप इसका एम कैसे लिखेंग भाई बी इक्वेल डूए प् अगर आपको करेंग इसका एम आपको निकालने ता आप क्या करोगे एम क्या मिल गया सिंपल सी बात है कि अगर आपको दिया होगे जितने भी टर्म्स है एवन प्लस एटू प्लस एथी प्लस डॉट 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 एए उसको आप डिवाइड किस से करेंगे एं से करेंगे कहानी खतम यह हमारा एम निकल गया अगर आपके पास एंड टर्म्स है तो ठीक है अब एक चीज और आती है कि अगर आपको इंसर्ट करना है अगर आपको इसके बीच में अरिफमेटिक मीन इंसर्ट करने है मतलब कि इसके basic देखो इस बार question पूछा कि ध्यान से कर यहां समझ दोगे तो आगे चीज़ें और समझ में आ जाएंगी a3 है a4 है dot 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 an है यहां पर b है मतलब कहने का है कि a और b के बीच में आपको n arithmetic mean insert करने है तो कैसे करोगे ध्यान से समझो यह तो n terms हो गए न अगर यह method समझ दी तो पकी बात है कि आप अच्छे से कर सकते हो आगे questions तो हमें यहां पर समझ मारा भाई solution करोगे तो ध्यान से लेखो भाई यह जो है b किसके बराबर होगा tn अब लिखते है a plus n कितना यहां पर ध्यान से बताओ भाई n तो यह arithmetic means ही हमने insert कर दिया न तो n और 2 यह terms थे n plus 2 minus 1 और यह d हो जाएगा आपका है न अब क्या है भाई b minus a divided by n plus 1 यह आपका d के बराबर आ गया तो common difference सीधी सीधी बात है कि आप यहां से निकाल दिये ठीक है common difference हमने simply यहां से निकाल दिये अब अगर आपको a1 लिखना हो तो सबसे पहले बात जब भी आपको arithmetic means insert करना होगा n arithmetic means तो आप क्या करोगी कि common difference निकालोगे जब common difference आपने निकाले तो भाई simply आप a1 को लिख सकते है कि a plus d लिख सकते हो कि नहीं भाई अगर यह am है arithmetic है तो भाई obviously a1 कितना होगा a2 कितना होगा a1 plus d होगा या फिर a plus 2 d होगा तो a1 लिख दो simply by a plus b minus 1 by n plus 1 बहुत ही आराम सापने arithmetic mean insert करा दिया दूसरी बात अगर आपको a2 लिखना होगा ठीक है तो a2 कितना होजागा भाई a plus 2 d हैना तो अब कितना होगा a plus 2 और d कितना है b minus a by n plus 1 बताओ भाई यह कहानी आईगी नहीं समझ फटा फट बताओ ठीक है तो आपको अगर कभी भी कहा कि दो number हमेरे पास है भाई a है और b है और भाई यह इसके बीच में हमें insert कराना है n arithmetic means यह n numbers आपको insert कराना है तो कैसे कराओगे भाई simply भाई आप जो भी आपके पास concept tn मतलब कि b equal to a a plus n यह टर्म से plus 2 minus 1d अभी इसके basic जब question कराऊँगा तब और चीज आपको clear हो नहीं तो भाई इसका use भी है जिंदगी में है न ऐसे फालतू का नहीं है तो make sure किसे एकदम समझ लो अगर नहीं clear हो तो मैं एक बार फिर से repeat कर दूँगा फटा फट बताओ अगर नहीं clear है तो मैं एक बार फिर से clear कर दूँगा क्या अब आपको अगर कोई कैक भाई a और b की बीच में आपको n arithmetic mean insert करना है कर सकते हो या नहीं क्योंकि इसके basic जब question लोगा तो फिर वहां पे बाई गलती नहीं होने चाहिए simply बात यहीं है है न आगे बढ़ें समाझ आ गया repeat ठीक है repeat कर देता हूँ अगर आपको दो नंबर a और b दी हो इसके बीच में अगर आपको n arithmetic means insert कराने है तो simply आप यह करोगे भाई कि b is equal to यह last वाला term equal to a first वाला term यह n terms है n mean insert करा रहे हो n और यह two terms है तो total हम कितने होगे n plus 2 हो जाएंगे a plus n minus 1 d होता लेकिन यहाप n plus 2 terms है minus 1 into d तो हमने यहाँ से simply common difference सबसे पहले तो निकाल लिया common difference निकल के तब कहानी है ही नहीं कुछ a1 को क्या लेका होग भाई इसके बाद कौन सा टर्माएगा a plus d a1 हो जाएगा a plus d a2 a plus 2 d बस यहीं सिंपल सी कहानी am clear है अच्छा एक बच्छा पूछा है sir how can you say resulting sequence is ap देखते हैं भाई हमने क्या कहा भाई कि यह आपका a2 निकल गया ठीक है a2 हमने कहा a2 कितना है a plus और इसे हम कहा है b minus a क्या है d है na a plus 2 d है a1 कितना है भाई a1 a plus d है यहाँ पे देखो a plus d हमने माना है यही चीज़ है अगर आप a2 minus a1 करें तो common difference कितना आ रहा है d आ रहा है इसको करो भी d आ रहा है क्योंकि इसके बीच का common difference ने d माना था जब हम इसे solve कर रहे थे इस sequence का जो है by common difference वो d है clear आगे बरो फटा फट gm की बात करें अगर आपको दो numbers के geometric mean लिखने भाई है ना तो कैसे लिखोगे भाई simple सी बात है कि ab के power 1 by 2 या फिर root ab लिखते हो दो number का gm अगर आपके पास n numbers है suppose की कहरा है भाई आपसे कि a1 a2 a3 dot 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 an है है ना तो फिर आप कैसे लिखोगे भाई इनका geometric mean तो simply कहान यह है यगर इनके बीच का आपका gm लिखना है भाई a1 a2 जैसे वहाँ आप add करते थे है ना वैसे यहाँ पर 1 by n करते है वहाँ आप add करके divide by n करते थे यहाँ पर simply क्या करते भाई पावर 1 by n लेते जाते हैं अब इसमें भी same कहान यह थे भाई आप कैसे इंसर्ट कराओगे n geometric means सबसे पहले बात तो gm का यह याद कर लो है ना याद हो गया ठीक अब अगर आपसे कोई कहा कि भाई यह आपको insert कराना है क्या कि भाई सपोज अपने पास दो numbers है ए और बी है ना इसके बीच में n geometric mean आपको insert कराने है तो कैसे कराओगे भाई दिमाग लगा सकते हो बिलकुल लगा सकते हो जैसा हमने उसमें किया था same कहानी यहां भी repeat करनी है ठीक है चलो करें तो भाई last term b is equal to a into suppose common ratio r r to the power n minus 1 लेकिन n कितना है भाई n तो यह है और दो यह भी है तो n plus 2 minus 1 है ना तो भाई कितना आ जा रहा भाई r के power n plus 1 is equal to b by a है ना तो r is equal to b by a to the power 1 by n plus 1 यह कहानी भाई basic से r हमें में में लिगा अब अगर g1 लिखना तो क्या लिखोगा भाई a into r लिखोगे ना मतलब कि a into b by a के power 1 by n plus 1 g2 लिखना हुआ तो कैसे लिखोगे a r square मतलब a into b by a के power 2 by n plus 1 इसी तरीके से लिख सकते हैं अच्छा क्या यह सब चीजें याद करने हैं बिल्कुल नहीं याद करने हैं सिर्फ इसका method याद करना है इसलिए इसका मैं method बता रहा हूँ अगर आपको इसका method याद हो गया तो आप निश्चित तोर से question solve कर सकते हैं अच्छा ठीक है अन्सूल्स का सोचेंगे मैराथन का बट उतने बच्चे आते नहीं फिर मैराथन में कोई motivation नहीं रहता आप जैसे समझ में आता है तो फिर मज़ा भी आता है ना आगे बढ़ें चलो हार्मोनिक मीन अगर लिखना हुआ हार्मोनिक मीन अगर लिखना हुआ तो सिंपल से उसको कुछ ज़्यादा पूछा नहीं जाता है न नंबर से सब्सक्राइब आप क्या करेंगे बाई दो नंबर का निकालना हुआ तो न कितना रखोगे टू और दो नंबर सपोज ये और बी है तो वन बाई ए प्लस वन बाई बी तो कितना आज एक बाई टू ए बी डिवाईड़ बाई ए प्लस बी इस तरीके आप लिख सकते हो ठीक है इंसर्ट वगरा कराने के इसमें हम भी हो गया फटा फटा ये वाला question करो इस बार पूछा हुआ question है ठीक है इसी के basis पर अगर इतना knowledge हो गया कि भाई AM क्या होता है GM क्या होता है हम क्या होता है दिन उसके basis make sure कि आप ये question तो कर सकते हो ठीक है if M arithmetic means AMs and 3 geometric means GMs are inserted between 3 and 243 such that 4th AM is equal to 2nd GM है ना then M is equal to फटा फट दो मिनट का time लो जो भी मैंने ग्यान दिया उसका यूज करो और निश्चित रूप से आपसे ये question हो जाना चाहिए ठीक है if M arithmetic means M arithmetic mean and 3 geometric mean ठीक है याद करो भाई कैसे कैसे वहाँ आप हम निकाल ले थे भाई 3 और 243 के बीज में M arithmetic means insert किये गए है और 3 geometric means insert किये गए है such that 4th AM is equal to 2nd GM है ना बहुत असान है then M is equal to 3 September 2020 को पूछा हुआ question है है ना तो जिसको मैं इसके पहले वाले बैच में पढ़ाया हूँ अन्दिश्चित तौर सो अच्छा किया होगा अगर वो समझ गया कि कैसे चीजों को करना है है करो फटा फट इजी question है ऐसा जिसमें कुछ ज्यादा कठिन नहीं है कि कुछ ज्यादा ही कठिन है ना असान है करना चाहोगे तो कर साओ ठीक है कर सकते हो तुरं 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 हाँ हाँ दिख दोनों की नहीं है टेस्ट होगा नहीं ठीक है विश्चिस नो प्रॉब्लम ओके तो फटा फट करो इसका solution दो मिनिट के अंदर हो जाना चाहिए सारे बच्चों से करो भाई फटा फट हो रहा है कि नहीं हो रहा है अच्छा एक relation भी होता है am is greater than gm is greater than hm ठीक है equal to be hold आपका करता है जब आपके तीनों numbers equal होते हैं ठीक है तो जहां तक सब कोई बता है और अभी कोई बताने का मतलब नहीं जब calculus में हम देखते हैं तो आप एक problem आता है am is greater than gm is greater than hm वाला concept वहाँ भी यूज करते हैं तो वहाँ पर हम ओ डिसकस करते हैं ठीक है ना कोई दिक्कत किसी को कोई दिक्कत परेशानी नहीं है फट फट इसका एंसर बताओ भाई am is equal to a numerical type का question है है ना numerical value वाला इसमें तो कोई तुक्का भी नहीं लगा सकते हो करना ही पड़ेगा solve करना ही पड़ेगा भाई देखते हैं कौन होस्यार बच्चा है जो बता देता है चलो ठीक है विसक कोई बात नहीं है 39 अच्छा ठीक है एक बच्चे ने बताया सनी पटेल ने 12th A का student है ठीक है देखते हैं कि क्या सही हो तुम सनी ओके आँ फटाफट करते हैं जिससे नहीं हुआ एक बार आप यहां पे देखो if M arithmetic means M AMs and 3 geometric means insert किया जा रहा भाई 3 और 243 के बीच में था अच्छा अभी मैं बताया कि अगर M arithmetic means मतलब कि A1 A2 dot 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 AM इसके बीच में insert किया जा रहा है अच्छा ठीक है and 3 geometric means भी इसके बीच में insert किया जा रहा है चलो भाई अच्छी बात है है ना यह हमने कर दिया भाई such that 4th AM is equal to 2nd GM तो निकालोगे कैसे भाई 4th AM इसका कैसे निकालोगे अब यहाँ पे तो दुबिदा हो गई कि 4th AM कैसे निकाले अब ध्यान से समझना सारे बच्चों का concentration यहाँ होना चाहिए हमने क्या कहा था भाई उस वक्त ध्यान दिया और TN equal to आप लिखते हैं पहले तो common difference निकालते हैं equal to A plus N कितना है भाई? M terms यह है equal to B यह सबसे पहला काम हमने कर लिया है ना? अगर आप से कोई कह रहा है कि भाई यह हमें 4th AM की बात करनी है है ना? 4th AM तो 4th AM क्या लिखो भाई? क्या A plus 3D लिखोगे? बिल्कुल सोच भी मतले ना ने तो गलती कर बैठोगे क्योंकि 4th AM जोगा कुछ A3 और A4 यहां पे कुछ होगा ना? यह तो पाचवा टर्म होगा ना भाई? स्टार्टिंग से तो A4 AM अगर आपको लिखना होगा तो आप लिखोगे क्या A plus 4D यह चीज clear होने चाहिए दिमांग में कि 4th AM क्या? जैसे A1 क्या A plus D है? A2 क्या? A plus 2D है? A3 A plus 3D simply A4 A plus 4D लिखोगे D हमने निकाल लिया भाई यहां पे देखो यहां पे ठीक है? अब इसकी बाद चलो करते हैं है ना? तो यह हो जगा A N is equal to common ratios का निकालते हैं A N equal to A into R to the power कितने टर्म से हैं? 4 तो इसमें कितने इंसर्ट करा जाता है? 3 अच्छा 3 to 5 R के पाउर N minus 1 तो 5 terms हैं 5 minus 1 को होगा 4 यह हो जागा 81 तो R कितना आ गया भाई? 3 आ गया. R तो मिल गया भाई हमें 3. अब अगर आपको लिखना हुआ, suppose इसमें कराए कि 4th AM is equal to 2nd GM 2nd GM कैसे लिखोगे? तो भाई G2 कैसे लिखोगे? क्या R लिखोगे? नहीं न यहीं एक इस्टे फे जहां में बच्चे गलती कर जाते हैं भाई तो G2 अगर लिखना है भाई आप लिखेंगे A, R is equal A कितना है भाई? 3 है और R कितना है भाई? 3, 3 जा 9 है. यह आपने G2 लिख दिया और G2 किसके बराबर है भाई? A, 4 के बराबर 4th AM. 4th AM कैसे लिखना है? A plus, तो 3 plus 4 times D. D कितना है? 240 बटे M plus 1 240 बटे M plus 1 Is equal to कितना? आपका 2nd GM के बराबर है Is equal to 2nd GM हमने निकाल दिया कितना है भाई? 3 into 9 मतदब 27 के बराबर है Clear है? अब क्या करना है भाई? simply 4 240 बटे M plus 1 is equal to 24, यह हो जगा 4, 6 है 24, यह हो जगा 40, कटके M plus 1 कितना बच गया भाई? M plus 1 हमें मिल गया भाई 40, तो M कितना मिल गया? 39 हम बोलते हैं, नाम से ही पता चला है भाई है, यह arithmetic भी है यह geometric भी है, तो एक ऐसा series जिसमें कि हर terms multiplication हो AP और GP के जैसे अगर मैं कहूँ कि भाई A है, A plus D है A plus 2D है, है ना यह dot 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 एक तम ध्यान से समझो हमेशा questions बनेंगे, हमेशा कभी फेल नहीं होगे इसमें, एक बार अगर समझ लिए तो, ठीक है, यह suppose हमारा पास एक series दी हुई AP की, अगर मैं कहूँ कि इसमें मैं particular एक GP से multiply कर रहा हूँ भाई, यह हमने R यहाँ पर multiply कर दिया, यहाँ पर हमने R square से कर दिया यहाँ पर हमने R के power N minus 1 से multiply कर दिया clear है, मैं इसको series बना देता हूँ प्लस लगा देते हैं, तो series बन जाता है प्लस यहाँ प्लस है ना तो यह जो series आपको दीख रही ना इस sum को हम बोलते है arithmetico geometric series, identify कैसे करोगे यह जो पहले-पहले सारे terms हैं, वो AP में होंगे और जो बाद में multiply हैं, वो सारे terms GP में होंगे, दिख भी राए A, A plus D, A plus 2D, A plus N minus 1D यह सारे terms हमारे AP में हैं और 1, R, R square, R to the power N minus यह हमारे terms GP में हैं ठीक है, अब इसका method क्या होता है, solve करने का अगर आपका किसमाद बहुत बढ़ी हैं, बहुत ही lucky हो तो आपसे S infinity वाला पूछ देगा अब उसमें फायदा क्या होता है? इसमें करते क्या है, जो भी आपके GP का common difference है उससे multiply करते हैं तो इस particular case में R है, है ना? देखो, R है, GP का common difference अब R से जब multiply करोगे, तो यहाँ पे मिलेगा AR आप एक shift करके लिखेंगे क्यों कर रहे हैं भाई? यहाँ पे R है ताकि सब्ट्रेट करेंगे, तो काम असान हो जाएगा, है ना? अब इसमें जब multiply करोगे, तो A plus D यह R square बनेगा, है ना? clear है? इसी तरीके जब N टर्म के आप बात करेंगे जब इसमें आप multiply करोगे, है ना? ध्यान से समझो, अगर आप इसमें multiply कर रहे हो तो simple सी बात है भाई, जब इसमें करेंगे तो हम A plus N minus 1 D के power यहाँ पे R simply R to the power N रहेगा लेकिन जो इसके पहले वाला टर्म होगा, इसके साथ कौन सा टर्म जाएगा भाई? इसके साथ कौन सा टर्म जाएगा, इसके पहले वाला कौन सा टर्म होगा? अब करते क्या है, इसके पहले में से दूसरे को सब्ट्रेक्ट करते हैं, S minus R S करते हैं, अब देखो क्या फायदा हो रहा है? यह बनेगा A, है ना? यह क्या बनेगा भाई? AR तो गायब हो गया, DR बन रहा है, है ना? DR ओके, यहाँ पहे क्या बनेगा? AR square तो गायब हो गया, बच क्या रहा है भाई? DR square प्लस DR square, सिंपली इसी तरीके सा आप N term तक जाएंगे, और जो यहाँ पे बनेगा भाई, ध्यान से समझो, अगर A plus N minus 1 D वाले को इससे आप minus करोगे, तो भी आपको मिलेगा क्या? DR के power N minus 1, लेकिन यह वाले भाई साहब जो हमने एक सिफ्ट करके लिखा है, यह यहाँ पे ही रह जाएगा, एकदम किनारे, और वो minus में आएगा, A plus N minus 1, DR to the power N, नहीं समझ मारत, एकदम hopeless मत हो, ठीक है? अब हमें एक फायदा दिखा रहा है भाई, यह जो चीज है अगर आप इसमें से देखो, D common ले लेते हैं, A को अभी बाहर रखेंगे, इसमें से अगर आपने D common ले लिया, तो आपको क्या समझ मारत भाई, यहाँ पे R plus R square plus dot dot, R to the power N minus 1 बन रहा है, यह तो भाई, simply एक GP बन अब है, अच्छा ठीक है, अर्सिजन, निश्चित रूप से आप लोगों का complex number बहुत अच्छा हो जाएगा है, एकदम tension मत लेना, अगें कल math की class नहीं होगी, है न, तो फटा फट बताओ, clear है, arithmetico geometric series, इसके basis पर क्या questions किया जा सकता है, बताईए भाई, फटा फट, कर लिय एटेजा question, questions आपको अभी के लिए क्या करना है, जो जेही में के previous year questions है, 2019, 2018, 2017, 2016, ये सारे questions अभी आपको करने है, clear, very good, एटेजा, ठीक है, इसके basis पर चुले, एक question मैं देता हूँ, basic सा, बेसिक सा नहीं है, ये बहुत ही अच्छा question है, ठीक है, plus 7 by 5 square plus 10 divided by 5 cube dot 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 dot, ये आप एक series दिया हुआ है ना, ये हमरे पास एक series है, कह रख find the sum, ठीक है, find the sum पहले तो end terms तक, है ना, और दूसरा, up to infinity, infinity terms तक find करने है आपको, फटा-फट, एक दो मिनट का time लो, solution सोचो, फटा-फट करो, कैसे करना है, एक दम दिमाग से, एक दम पहली बात हो, जो आपका rough work होना चाहिए, एक दम neat and clean चलना चाहिए, neat and clean नहीं रहेगा, तो फिर तो दिक्कत है भाई, है ना, तो फटा-फट, ये imagine करो कि क्या चीज है पहला question कर, end terms तक find करना है, दूसरा infinity terms तक, अगर ये question कर लेगा, तो trust me, आप से कोई भी question नहीं हो, छूटने जा रहा है, exam में कोई भी ऐसा question आ जाएजिए, इसका आप सभी questions को बना सकते हो, बड़े अराम से, फटा-फट करिए भाई, करो, हो रहा है, होना चाहिए भाई, देख लो अब, वैसे हुसियार बच्चे हो, तुम लोग कर ले जाओगे, कर ले जाओगे, सारे बच्चे, संडे को रात को नो बजए एक अपना session है, best book for mathematics, तो उसे join करना, वहाँ पर ज्यादा interest आएगा है, तो, आज जितना complex number हो जाएगा, हो जाएगा, फिर इसके बाद देखेंगे, अरे ये कौन सा नाम है भाई, अनुभाव भर्दवाज, आज हम जो sequence series में थोड़े topics बचे थे, उसे देख रहे हैं, तो फटा फट कलम, बाखी बच्चेों का ध्यान सीधे question पर होना चाहिए भाई, तुरंट-तुरंट करो, जल्दी, ओके साकीब, अभी के लिए जल्दी से question करो, क्योंकि चीजें बहुत ही basic सी हैं ना, दिमाग अगर clear करके चलोगे, तो निश्चित रूप से गलती तो भाई, तुमसे नहीं होनी है कभी भी, है ना, complex number होगा ना इसके बाद, जेश्ट अभी आधे घंटे का यह topic बचा हुआ था sequence में, मैं नहीं चाहता कि आपको कोई भी topic छुटे, अगर हमसे पढ़ रहे हो आप, तो मैं नहीं चाहता कि आपको कोई भी topic छुटे, इवन सिंगल topic, क्योंकि जे मेन वालत यह नहीं देखा ना, भाई, तुम्हें topic छो of 90 तो हम score कर सकते हैं, लेकिन जो chapter पढ़ो, उसको दिल से पढ़ो, ठीक है, मैं नहीं करा कि आप PNC जाओ पढ़ो, आप अपना एक हफते बरबाद करो, फिर भी आपसे question नहीं बनेंगे, exam में अगर कठिन question आ गया, है ना, असान आगया तो बन जाता है, ठीक है, मैं नहीं topics ऐसे, जिसमें आपको time waste करना ही नहीं, अगर आप, भाई, 360 हो, 300 में 300 वाले बन्दे नहीं हो, अगर आप एक अच्छा एनाइटी college चाहते हो, 200 के प्रॉक्स आप score करना चाहते हो, 180-200, एकदम average होके, relax होके तयारी करो, अराम से के प्रो में तो सभी कोई ही राय देता हूँ, सब like कर दो फटापट, चलो अब देख लें, सबसे पहली बात तो मैं starting कर दिया, अगर आपका किसमत खराब, आपको end term पूछ देगा, किसमत अच्छा है जिए infinity term पूछ देगा, तो reason क्या था बोलने का, ध्यान से जो find कैसे करेंगे, ap जो बनना है कुछ ऐसा बनना है, 1 है न, 4 ठीक है, 7, 10, dot, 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 end terms तक ये है, और इसके साथ multiply क्या है भाई, 1 multiply है, 1 by 5 multiply है, 1 by 5 square है, ठीक है, और यहाँ पर 1 by 5 cube है, dot, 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 ab, end terms है, मतलब कि दोनों का multiplication है, तो सबसे पहले था हम इसका end term लिखेंग भाई, इसका end term कौन सा होगा, तो समझो ध्यान से एकदम, बड़े प्यार से, लिखना होता तो क्या लिखते है था भाई, tn equal to भाई, हम लिखते है, a plus, 1 plus, देखो कितने प्यार से कर रहे है, n, term सक जा रहे है, n minus 1, और d है 3, बड़े अराम से करना है, ठीक है, तो यह हो जाएगा 3n minus 2, a plus n minus 1, d हमने कल लिए, पहले बताओ, इतना step clear है, या नहीं, क्योंकि सभी बच्चों को सीख के जाना है, कुछ भी हो जाए, clear है, अच्छा, बहुत बड़ी है, अब इसका हमें लिखना है, enter term, तो उसका enter term कैसे लिखेंगा, बाई, सेधी बात है, a into r to the power n minus 1 होता तक a वहाँ पे 1 है, into r कितना है, 1 by 5, to the power n minus 1, enter terms तक की बात कर रहे हैं, यह हम उसका enter term लिखेंगे, अब अगर हमें दोनों का combined enter term लिखना होता हम enter term इसका क्या लिख सकते भाई, simply भी है, इसका और इसका multiplication, मतलब कि 3n minus 2 multiplied by 1 by 5 to the power n minus 1, clear है, cross verify एक बार हम exam में करेंगे, कि क्या पहला term 1 आ रहा है, n equal to 1 रखो, तो 1 रखो कि दो यह 1 हो गया, यह भी 1, हाँ भी यह पहला 1 आ रहा है, दूसरे term को verify करेंगे, n equal to 2 रखेंगे, तो 3, 2 जा 6 minus 2, 4 आ रहा है भी है, और 2 वहाँ रखोगे, है ना, तो 2 minus 1, तो यह 4 by 5 हो 3, 3 जा 9 minus 2, 7 होगा, और divided by 2 रखो, 3 रखोगे तो, यहाँ पर 1 by 5 square हो जाए, यह 7 by 5 square, तो हाँ भी है, यही nth term होगा, बहुत बढ़ी है, अब मैं यह सब को erase करता हूँ, ठीक है, चलो, यह सब को erase करते हैं, जिसको screenshot लेना हो, previous slide करके आप ले सकते हैं, ठीक है, अब हम पहल निकाल दिया, बड़े प्यार से, बड़े आराम से, ठीक है, यही एक question ऐसा है, जो आपको बदल देगा, आपको कभी भी AGS में दिखकर नहीं आगा, ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं, समझते हैं, कि क्या कहा था भाईया ने, भाईया ने कहा था भाई, कि as equal to, आप लिखे लेते हैं, है ना, एक corresponding term पहले भी लिख लेते हैं, क्योंकि subtract करने में असानी रहेगी, अगर N-1 term लिखना होगा, थोड़ा से यहारा रफ वर्क में कर रहा हूं, तो क्या लिखा हो कि 3 N-1, minus 2, यहाँ पर 1 by 5 to the power N-2, N-1 लिख रहे हैं, just इसके पहले वाला, clear है, यह हो जा यह 1 by 5 to the power N-2 plus, यह वाला लिख देता हूं मैं, 3 N-2, 1 by 5 to the power N-1, दिख रहा है, किसे erase कर देते हैं, पहले तो बता दो भाई, समझ में आ रहा है कि नहीं, क्योंकि फिर मैं erase कर दे रहा हूं, फिर बाद में समझाने में थोड़ी सी musicality हो जाएगी है ना, आ रहा होगा जह अहां तक समझ है, ठीक है, अब क्या कहा था मैं, कि जो भी आपका common difference है भाई, जो भी common difference है, हम उससे multiplication करते हैं, तो इसमें AGS में common difference क्या है GP का, 1 by 5 है, हर जगा दिख रहा है, तो हम क्या करेंगा भाई, इसमें 1 by 5 से multiply करेंगे, और एक term shift करके लिखेंगे, है ना, तो यहां पर जैसे 1 by 5 से multiply किए, इसके साथ लिखेंगे हैं, यह 4 by 5 square लिखेंगे हैं, यह 7 by 5 cube लिखेंगे हैं, plus dot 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 dot, अब जब इसके साथ आप कुछ भी multiply करेंगे, है ना, तो यह तो भाई, कहा जाएगा, एक आगे चलने, इसके साथ जैसे यहां पर multiply किए, इसके आगे वाले प 5, है ना, और 1 by 5 to the power n minus 1 लिखोगे, clear है, लेकिन अभी इसमें भी multiply करना है, एक extra आता है, जैसे आपने derivation में देखाता है, यहां पर करोगे, तो 3 n minus 2, यह 1 by 5 to the power n लिखेंगे, करते क्या थे, इन दोनों को subtract करते थे, s minus 1 by 5, s करते थे, है ना, अब क्या बचता था, 1 plus, 4 by 5 minus 1 by 5, 3 by 5, यहां पर 3 by 5 square, प्लस यहां पर 3 by 5 cube, प्लस डॉट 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 यहां पर minus 5 है, थे ना, देखो, अब जब इस turn के बात करेंगे, यहां तक तो रहने लो, 3 n minus 2, इसमें घटाओगे, आप minus 2 plus 5, 3, तो 3 into कितना भई, 1 by 5 to the power n minus 1, clear है, और एक साथ में, यह वाले भाई साब तो minus हो रहे हैं, इन्हों को भी लिख दोगे, 3 n minus 2, दिख रहा है नीचे तर, 1 by 5 to the power n, थोड़ा सा अगर दिमाग लगा रहे हो, तो correlate कर पा रहे होगे, भाई, हलका सा दिमाग लगा रहे होगे, तो, अब क्या लगा, थोड़ा सा ही रेज लग रहा है, करना पड़ जाएगा, लेकिन मैं यहीं में मर्ज कर देता हूँ, इतने में मैं कर देता हूँ, ताकि आपका स्क्रीन साट लेने में कहानी खतम हो जाएगे, यह हो जाएगा, वाई, 4 by 5, s is equal to, कितना, 1 plus 3, हमने इसमें से कॉमन ले लिया, भाई, 1 by 5, plus 1 by 5, square, plus 1 by 5, cube, dot, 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 1 by 5, के power n minus 1, है न, यह बन गे, minus साथ साथ में यह वाला भी आ गया, 3 n minus 2, 1 by 5 to the power n, अब सभी गधे बच्चे यह बतायेंगे, कि यह कितने टर्म्स भाई, यह total कितने टर्म्स हैं, कई बच्चे सोचेंगे, अब यह n टर्म्स हैं, अरे भी यहाँ 1 से स्टार्ट, अगर यहाँ पर 1 plus लिखा होता, मैं 1 by 5 के power 0 से स्टार्ट करता, तो कहते n टर्म्स हैं, लेकि हो, थोड़ा समय इसको erase करके यहाँ पर लिख दूँगा, चलो, यह जगह तो खाली है न, बढ़िया है, अब क्या है भाई, 4 by 5, S is equal to, क्या था, यह 1 plus 3, अब बताओ, इसका summation क्या निकाल सकते हो, भाई, इसका, अब इसली निकाल सकते हो, भाई, यह sum है, जिसका GP है, है न तो, इसका sum अगर लिखना हो, तो A into A कितना था, 1 by 5, R to the power R भी, 1 by 5, अब इसमें आप यह वाला formula यूच कर सकते हो, कोई सा भी करो, confused नहीं होना है, R के power N minus 1 divided by R minus 1, यह फिर चाहिए 1 minus वाला, ठीक है, R कितने terms है भाई, N minus 1 term से भाई, 1 minus 1 by 5, और एक साथ में यह minus वाला भी 1 by 5 to the power N, यही लटक रहा था, हाँ भी, यह यही था, clear, अब क्या है भाई, 4 by 5, S is equal to 1 plus 3 by 5, ओके, यह हो जाएगा भाई, 5 उपर चला जाएगा, 4 by 5, यहाँ पे 5 आ जाएगा, यह नीचे 4 आ जाएगा, ठीक है, 1 minus 1 by 5 to the power N minus 1, minus 3, N minus 2, 1 by 5 to the power N, अब भाई, simply यहाँ से कहानी solve करोगे, 1 plus 3 by 4, minus 3 by 4, 1 by 5 to the power N, minus 1, minus 3, N minus 2, 1 by 5 to the power N, जितना आपको simplify करना हो, आप कर सकते हो, ठीक है, अब S को 5 by 4 को इधर भेज़ दोगे, 4, 3, 7 बटे 4 होगा, 7 बटे 4, बुडे 5 बटे 4, माइनस, यहाँ पे 5 by 4, इंटू 3 by 4, है न, 1 by 5 to the power N, minus 1, minus 3, N, minus 2, इसके साथ भी 5 by 4, multiply होगा, है न, 1 by 5 to the power N, अब इसको simplify कर लो, ठीक है, जो भी आपको term बचेगा, वो आपका answer होगा, ठीक है, 5 by 4 हमने आ कर दिया, ओके, तो I hope इस तरीके साथ, कोई भाई, अगर आपको AGS मिलता है, ता आप बड़े अराम से निकाल सकते हो, infinite वाले का भी निकाल दिया बच्चोंने, बहुत अच्छे, very good, ठीक है, तो थोड़ा गंदस आता है, इसका calculation, 35 by 16, है न, थोड़ा से लेंदी आता है, इसका answer, 35 by 16 माइनस इस तरीके से करके, है न, तो जो भाई, दिमाग वाला रहेगा, ओ सीधे यहाँ पे infinity रखेगा है, इनको यह वाला term 0 कर देगा, simply यहाँ पे 35 बटे 16 भी लिख सकता है, तो यहाँ से भी आप infinity वाला निकाल सकते हो, छे बजे लेते हैं या पांच बजे अनुबव, आप फालो कीरोगे तो आपको वहाँ से पता चलता रहेगा, है न, तो फटा फट जितने नए बच्चें भाई, लाइक कर देंगे stream को, है न, और फिर अब हम solve करने जाए भी infinity वाला sum, ठीक है, यह clear हुआ कि नहीं, फटा फ अच्छा ठीक है, उसको भी discuss करेंगे, कि प्रो एकदम बने रहो साथ साथ, कोई दिक्कत आपको नहीं आएगी, clear, should I repeat yes or no, मैं फिर से repeat कर देता हूँ, यह AGS अपने पास दिया हुआ है, है न, AGS दिया हुआ था, सिंपल सी बात कही थी, कि यह कुछ यह terms दिवें, जो कि AGS में है, तो हमने क्या किया भाई, जो method हमने पता था भाई, पहले दो निकाल दिया, इस AP का end term और इस GP का निकाल के दोनों multiply कर दो, है न, फिर उसके बाद क्या करोगा भाई, आप multiply करोगा 1 by 5 से, और एक term shift करके लिखोगे, जैसे जैसे calculation हो, ऐसे आप कर सकते हो, एक बार खुद से, जब lecture end हो जाएगा, finish हो जाएगा, आप यही question self से क अच्छा कर ले जाओगे, end term, हाँ हाँ बिलकुल, hard dip, ओके, फिर से end term repeat कर रहा हूँ, end term हमने कैसे निकाला भाई, जो भी यह अपने को term दिया था न, इसमें हमने किया क्या, कि भाई, पहले थो 1, 4, 7, 10, यह end term तक AP बना रहा है, उसका हमने end term निकाला, TN वाला यूज करक जो GP बना थो, इसमें क्या दिकत है, है न, AP और GP है, कहां नहीं खतम इसकी, आफट आफट भाई, टाइम नहीं अपने पास, इसका infinity वाला कर लेते हैं, है न, जल्दी से, ओके, जल्दी से इसका infinity वाला कर दो, infinity वाला तो बहुत ही easy होता है, ठीक है, क्या था, 1 प्लस 4 5 square प्लस, आपका यहां पे 10 by 5 cube प्लस dot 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 infinity वाला, है न, मैं बोला था, कि असान होता है, ठीक है, infinity तब इसके निकालना है भाई, अब देखो, इसमें तो कुछ दिमाग ही नहीं लगा न, कैसे, भाई, सिंपल लिएसमें आप क्या करोगे, infinity आपको n तो 5 ही नहीं करने है, है infinity तक हम देखने थोड़ी जा रहे, कहां कौन सा minus हो रहा है, कुछ नहीं, clear, अब क्या करोगे, भाई, s minus 1 by 5s करोगे, पहले में इस दूसरे खटाओगे, यह 1 as it जाएगा, यह आपका यहां पे 3 by 5 बचेगा, इसको करोगे तो 3 by 5 square बचेगा, यहां पे 3 by 5 cube बचेगा, plus dot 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 infinity भाई हम देखने थोड़ी जा रहे, टर्म कौन सा है, है ना, अब यहां पे क्या बचेगा, भाई, 4 by 5s is equal to, 1 plus हमने common ले लिया, क्या भाई, 3 common ले लिया, suppose, 1 by 5 plus 1 by 5 square plus 1 by 5 cube, dot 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 infinity हमने कर दिया, clear है, भाई, simply 4 by 5s is equal to 1 plus 3, यह जो भी है, gp है, 1 by 5, ठीक है, और यहां पे, अच्छा, a by 1 minus r लगता है, जब भी infinity वाला काम रहता है, तो a, 1 by 5 divided by 1 minus r, 1 minus 1 by 5, कर दिया हमने, अब क्या बच रहा है, भाई, 4 by 5, s is equal to 1 plus, ठीक है, यह कितना हो जागा, भाई, 4 हो जाएगा, उपर जाएगा, गायब हो जाएगा, 5 minus 1, 4, तो यह 3, और उपर जाएगा, त इदर लेके जाएगा, s equal to 5, 7, 35, 4, 4, 16, तो 35 by 16, यह आपका answer आगया, clear, sir, third line, good morning, हाँ, जब end term वाली बात आती है, तो बहुत lengthy होता है, है ना, और infinity वाला generally आपको exam में एगर case पूछ दिया, तो बहुत बढ़िया हो जाता है, ठीक है, 35 by 16, ओके सांतनों, तो यह infinity वाली कहानी थी, infinity अगर आपसे पूछ दिया, तो चीजें बहुत ही easy हो जाती है, ऐसा कुछ इसमें difficulty नहीं आती है, clear, हाँ, infinity वाला बगवान समनाना क्या आजा है, है ना, ठीक है, नहीं कोई trick नहीं होती है, ऐसा कोई formula नहीं है, आपको simply solve करना पड़ेगा, देखो, इस case में तो यह वाला जो कठीन था, यह सबसे toughest situation था, और generally आपको इतना बड़ा calculation वाला नहीं आगा, बहुत easy आ जाएगा, है ना, तो एकदम tension मतलब उसके लिए, ठीक है, तो इसका कोई ऐसा sword trick नहीं होता है, कि आप sword trick के help से आप solve कर सकते हैं, से, ओके, आगे बढ़ते हैं, ठीक है, अब sigma notation देखते हैं थोड़ा सा, है ना, यह भी जरूरी है भाई, क्यूंकि sigma notation पे भी questions आप से धडले से पूछे जाते हैं, ठीक है, तो आगे बढ़ा जाए भाई, चले, ठीक है, अब देखो, sigma notation भाई, जो sigma यह लिखा होता है, इसका क्या मतलब होता है, यह plus इसका मतलब होता है, अगर आपको सपोज दो, आपको दो terms दिया हैं और sigma एक में common हैं, तो आप sigma को distribute भी कर सकते हो, sigma t1, sigma t2 भी कर सकते हो, है ना, sigma में अगर लिखा हुआ तो भा एक बार 1 रखके, एक बार n को 2 रखके, एक बार 3 रखके, ऐसे 100 तक, यह चीज करते हैं, अच्छा यह अगर कभी लिखा रहे है, sigma tr इंटू tr डैस, अपोज यह दो terms दिया है, आप ऐसा कभी नहीं करोगे, कि यह यह ऐसे कर देंगे, यह गलत हो जाएगा, यह कोई method नही कई बच्चे बता, इसलिए राओं कि कई बच्चे एक्जाम करके आते हैं, है न यह गलतियां, यह गलती नहीं करना है, अच्छा कोई इसकी value बता सकता है, इसकी value कोई बता सकता है, फटा फट मुझे answer चाहिए, इसका solution कोई बता है, जल्दी से, मुझे chat box में दिख जाना इसकी value बता सकता है, फटा फट बता दो भाई, कुछ देर में स्टार्ट हो जाएगा हार्दिक विजए, बिल्कुल टेंसर मतलो तुम, है न, तू, देखो सावेज खान, राजमिस्रा सही है, ठीक है, बाकी सब लोग गलत है, ओके, बाकी सब लोग गलत है, नितीन का भी सह ही है, बहुत बढ़िया, तो करन अभी भी आप स्टार्ट करो, है न, aiming for April, लेकिन अभी से स्टार्ट कर दो, तू, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, तो तू आलो, बहुत बढ़िया, बहुत महान हो तुम लोग, ठीक है, बहुत ही ज्यादा महान हो, ठीक है, अगर इतन नहीं आरो, तो कैसे काम चलेगा, बताओ, भाईया को अच्छे स्कोर भी चाहिए, कैसे चलेगा भाईया, एसे, नहीं चल पाएगा न, भाई, I equal to 1 से 100, मतलब 2 को आप 2 plus 2 plus 2 plus 2 plus, भाई, यह समझो न, यह सपोच, I की पाउर यहाँ 0 है, है न, कितना बार ले जाओगे, 100 त भाई, क्या कर रहे हो यार, बिल्कुल, बिल्कुल आसुतोस, ठीक है, तो पता नहीं कौन सी मिश्टेक तुम लोग कर रहे हो, क्या करना चाहते हो, है न, एक बेसिक सा क्वेश्चन था, तो अगर यह छोटी छोटी चीजे नहीं हैं, कि तो मैं ज्यादा पढ़ा कि क्या कर दूंगा यार, अगर यह बेसिक में आप गलती कर जाओगे, तो फिर आगे कैसे बढ़ोगे यार, अंको शोदरी बिल्कुल गलत है, ठीक है, तो 200 इस एंस्वर, तो मैं एक सवर कि आप लोग अपना दिमाग खोल के रहे हैं, है न, थोड़ा सा common sense भी लगाया करो, यहाँ पैसा नहीं कि two common आ गया है, two common भी ले लो कि तो one को आप hundred times तक जोड़ोगे, ठीक है, तो 200 is the right answer, ठीक है, यह छोटी छोटी गलती अगर करोगे तो फिर भाई बहुत गलत है, चलो, आगे बढ़ते हैं, अगर आपको natural numbers का sum कूछ है, सिग्मा एन, ठीक है, आपको करा है numbers तक का sum है, मतलब कि one plus two plus three plus dot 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 n तक का पूछत, इसका क्या आता है भाई, n into n plus one by two, आप ध्यान से देखो, यह कुछ आपके, oh sorry, a p भी बनना है, तो वहाँ से भी निकाल सकते हो, nth term मगर आपको निकालना हो, तो भाई, a plus n minus one, d, ठीक है, तो आप यहाँ से भी आप इ हाँ, तो nth term आप यहाँ से निकाल सकते हो, ओके, आपको अगर nth term लिखना सीधे, यहाँ पे n ही लिखा है, तो n ही आएगा आपका, और sum अगर इसका निकालना है, भाई, one plus two plus, तो n by two, ठीक है, two a plus n minus one, d, क्या है, one है, है न, तो यह क्या बनने का, भाई, n by two, यहाँ पे यहाँ तो सब कोई पता, भाई, n यहाँ पे भी दिया हुआ है, nth term आपका, ठीक है, इसी तरीके से अगर हम लिखें, भाई, आपसे अगर कोई पूछे कि, भाई, odd terms का sum बताओ, मतलब कि, भाई, कोई कहा रहा है, one plus three plus five plus dot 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 dot, two n minus one, इसका sum बताओ, तो क्या बता सकते हो, आप, बता भाई, इसका sum क्या बता सकते हो, n terms तक की अगर मैं बात करूँ, n terms तक आप इसका sum निकालो, है ना, तो कैसे निकालोगो भाई, n terms तक की बात कोई, n by two, suppose हम n terms तक जा रहे हैं, है ना, इसको अभी हटाओ, कि भाई, हम odd numbers का sum कर रहें, up to n terms, तो कैसे करोगे, n terms बात, n by two, two है, plus n minus one, into d, d कितना है, इसकेस में, two है, है ना, अब जब करोगे, भाई, two गायाब हो जगा, तो बचे का क्या, n by two, into two, है ना, यहाँ पर n, यह two गायाब हो, कि बचा क्या, n square ही तो बचा, and this is the answer, n square होता है, अगर आपको n terms तक odd number का sum पूछा जाए, घर प बहुत बढ़ी है, n square, very good, यह चलो, बहुत बढ़ी है, यह सब clear हो गया, है ना, अब पूछा जाए भी, n terms तक, square का sum बताओ, मतलब कि sigma, n is equal to 1 से n, n square आपको बताना है, भाई, तो कैसे बताओ, यहाँ यहाँ पर r square सपोज लिखा हुआ है, ठीक है, r square यहाँ फिर r equal to 1 से, r equal to n तक जा रहा है, इस तरीके से भी लिखा रहा तक, confused नहीं होना है, है ना, मतलब कि 1 square plus 2 square plus 3 square plus dot dot dot, up to n times, square गसम पूछ रहा है, तो जहाँ तक सारे बच्चों को याद भी होगा, भाईए, n into n plus 1 into 2 n plus 1 divided by 6 इसका answer होता है, clear रहना चाहिए, exam में पूछा जाता है, इसको ह cube का पूछ दिया जाए, sigma r equal to 1 से r equal to n तक जा रहा है, और r cube का पूछ रहा है, मतलब कि 1 cube plus 2 cube plus 3 cube dot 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 n cube तक का पूछ रहा है, तो जो आपने n का याद किया था, वहीं याद करना, n into n plus 1 by 2, इसका whole square, ये 3 आपको बस याद करने, r के पाउर 4 का भी होता है, लेकिन वो याद आपको नहीं करना है, है न, तो फटा फट ये दिमाग में बिठाओ, फिर questions हम करेंगे, very good, याद है न सबको, बहुत बढ़िया, तो जो नए आते जा रहा भाई, like करते जाना, दबा के, है न, बाकी तो कोई बात ही नहीं है, ठीक, चलो, आगे बढ़े हैं, Mr. Gamer वाई पिस सब होगा, आप टेंसन मतलो, ठीक है, एकदम टेंसन मतलो, चला जाए, चलो, बता भाई, ये कुछ समझ में आ रहा है, कुछ ये समझ में आ रहा है, आपको कैसे निकाला जाएगा इसका सम, फटा-फट बताएए, सभी लोग का जवाब आना चाहिए, 12 का जल्दी होगा, लवी-मावी होगा, धीरे-धीरे सेक्वेंस हम चलते रहें, आप टेंसन बिल्कुल मतलो, ठीक है, टेंसन लोगा, तो फिर गाम गरबड हो जाएगा, जनरल टर्म निकालना होगा, चलो, अच्छी बात है भाई, निकाल सकते आप, अगर निकाल सकते हो तो निकालो, तो जनरल टर्म निकालो कि कैसे हमें यहीं नहीं समझ मारा है ना, अब बताओ, एक बाई फटा-फट दिमाग, घुमाओ, और समझो, कि कैसे इसको स्वाल्ब करना, क्या चीज इसमें दिख रही है, है ना, जब समझ लोगे, तो समझ में आ जाएंगी चीजें, कि हाँ प्रैक्टिस का टाइम कैसे निकालें, जिस अब, प्रैक्टिस का टाइम आप देखिए, जिन बर में 6 गंटे आप यूटूब पे अपना टाइम डिवोट करो, और 6 गंटे सेलफिटी, 12 गंटे तो मिनिमम पढ़ो है ना, ठीक है, अब देखते हैं, अगर आपको ऐसा सिरी मिलता है, तो पहली बाद तो इसे हम method of difference से solve करते हैं, और दूसरी चीज हमें यह देखनी होती भाई, कि अगर ऐसा कोई भी series लिखा हुआ है, तो simple सी बात है भाई, अगर आप देखेंगे इसका जो difference है, 5 में से 1 जाएगा 4 है ना, इसका जो difference 12 में से 5 जाएगा 7, 22 में से 12 जाएगा 10, 35 में से 22 जाएगा आपका यहाँ पर 13, तो यह जो difference हा रहा है, वो AP में हो रहा है, ध्यान से देखो, बन रहा है ना, 4, 7, 10, 13, यह AP में बन रहा है, तो भाई, यहाँ पे हम method of difference लगाते हैं, इसी के तरीके से हम इसे solve करेंगे, फिर आप S ही लिखोगे, यह AGS से इसका subtraction जो आ रहा थे, यहाँ पे चलो, N terms तक की बात है, TN-1, यह TN, एक term पहरे का लेते हैं, ताकि subtraction में easy हो, है ना, अब एक shift करके लिख रहे हैं, यही सारी सेम चीज़े, 22 plus dot dot dot, यहाँ पे आप लिखोगे, TN-2, यहाँ पे लिखोगे, TN-1 plus TN, मतलब कि TN एक खिस रिख सक देया है, यहाँ से यहाँ तक तो है ही सारी सेम, N terms है, यहाँ से यहाँ तक तो है ही सारी सेम, बट यह एक N इधर रिखी सक दिया है, है ना, अब subtract करेंगे, यह आ जागा 0, is equal to 1 plus 5 में से 1 जाएगा 4, 12 में से 5 जाएगा 7, यहाँ से जाएगा तो यह 10, यह आपका 13 अच्छा बताओ यहाँ से यहां तक की कहानी हो रही है ना ध्यान से समझो यहां से लेकि यहां तक हम बात कर रहे हैं यह जब difference वरत एक AP बन रहा है इसका भी इसका भी इसी तरीके से यह N terms तक एक AP बन रहा है साथ ही में यह minus TN हो जाएगा यह जो extra खी सक गया था भाई है ना तो TN is equal to क्या हो जाएगा यह AP बन रहा है है ना अब देखो इसमें sum और TN में आप confuse ब दी कितना है भाई 3 है clear है अब क्या है भाई यहां से हमें मिल जाएगा 3N minus 3 plus 1 या फिर कहो 3N minus 2 हमें मिल गए TN तो क्या यही answer है फटा फट बताओ क्या यही answer आ गया जल्दी बताएगे सारे बच्चे अच्छा हाँ इसमें एक चीज हम देखेंगे ध्यान से कि भाई यह जो TN इधर आ रहा है हाँ थोड़ा से एक यहाँ पे आप दिक्कत पाओगे फटा पटाओ यह सही है या फिर नहीं बताएगे सही है नो नहीं नहीं अच्छा ठीक है समझ रहे हो मतलब कि भाई यह आपको एंटर्म थोड़ी निकालना है अगर TN इधर आई यह क्या है यह पर्टिकुलर जो चीज आपको लिखी हुई है यह तो भाईया सम है ना एंटर्म सक का आप तो TN इसका निकालो TN थोड़ी न आया है है ना यह बच्चे आप एक्जाम में जरूर गलती कर दोगे ठीक है तो यहाँ पर यह चीज नहीं सही है निकालना कैसे होगा TN अब देखो ठीक है अब अगर आपको TN निकालना हो तो सिंपली आपको इसका सम निकालना पड़ेगा भाई एंट बाई टू ठीक है 2A प्लस N माइनस 1 D यह चीज है यहाँ पर हो जगा भाई N बाई 2 यहाँ पर हो जगा 3 N माइनस 1 यह अभी हमारा TN निकल के आया Still that is not the complete answer हमें पूछा क्या भाई इसका सम पूछा है तो अभी तो भाई सिर्फ हमने TN निकाला है अब इस TN का भी हम सम करेंगे Summation करेंगे TN का भी कैसे करोगे भाई यहाँ पर सिगमा यह हो जगा 3 N स्क्वाइर बाई 2 माइनस N बाई 2 clear है अब क्या है भाई सिगमा को आप expand करोगे formula लगा दोगे answer clear हो जाएगा ठीक है और सिगमा भी करना है राहुल ने पहले ही बता दिये बहुत अच्छे भाई सिंपल से बात अभी हमने सिर्फ TN निकाला TN में sum किया यह answer अगर आपको option में दियरे ता आप इसे नहीं लगाओगे अब हमें sum निकाला तो तो हम सिगमा TN करेंगे सिगमा हमने कर दी N square का पता है N into N plus 1 2N plus 1 by 6 और N का पता है N into N plus 1 by 2 कहानी खतम है clear है आया समझ भाई बहुत बढ़िया तो method of difference भी हमने किल कर दिया भाई method of difference AGS और आपका सिगमा यह एकदम clear है in difference ओके तो फटा फट आप यह वाला question करो ठीक है यह वाला question करो let f such that r tells your b function which satisfies यह satisfy कर रहा है if f a equal to 2 अच्छे यह हो चुका था है यह ना यह कल के class में सायर हो चुका था यह वाला question करो भाई फटा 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 आठ जन्वरी 2020 में पूछा हुआ यह question है second shift में यह आपको simply बताना है जल्दिस इसका solution इसकी value बता दो तो जो सिगमा या समेशन पर ध्यान नहीं दिये होंगे उनका तो कहानी खरता में भाई है ना तो आप GP लगा दोगे ठीक है अगर आपका difference जो आ रहा हो GP में आ रहा है तो आप GP लगा दोगे ठीक है वैसे ऐसा कोई example मिलता नहीं जिसमें GP में है वो AP में ही आता है ठीक है अगर आता भी इन case तो आप अपना जो भी method आप उसको बस follow करके चलेंगे कोई भी question हो आप अपने हिसाब से चलोगे relax हो के थोड़ा सा दूर का सोचो गलत step स्टार्टिंग में नहीं लेना है क्योंकि हमें time भी manage करके चलना है न तो जब time manage करके चलना है भाई तो क्यों गलत step लोगे तो फटा-फट इसका sum बताओ solution बताओ इनाम पाओ अभी भी किसी बच्चे का chat box में answer नहीं आ रहा है है ना तो जल्दी जल्दी भाई बताने की कोशिस करिए कश्ट करिए आप लोग ताकि चीजें आगे बढ़ाई जाये एक बच्चे ने बता दिया six और एक बच्चे ने बता दिया 12 और एक बात बता दे रहा हूं अगर इ 3 3 3 6 अच्छा जी ठीक है देखता हूं देखता हूं भाई आप लोग का दिमाग क्या है 3 6 सर अगर एक्जाम के टाइम फामले याद नहीं आया तो एक बार वैल्यू पूट करके आड़ करके आज आएगा ना हाँ बिल्कुल 3 अच्छा वेरी गुड तो 3 और कोई है भाई अभी में भी एक आग मिनट और लो सॉल करने में तो एक बार फिर अपना आप लोग सिंप्लिफिकेशन करो क्योंकि मैं नहीं चाहता ना कितना जो बच्चों वाला सवाल है आप गलत करके आओ जिसमें कुछ है ही नहीं तम जिसमें कोई कल्कुलिएशन ही नहीं है फिर यह बहुत गलत बात है भाई सेवाज अब 12 आ गए आपका 6 से 12 3 से 12 आ गए अच्छा बहुत बढ़ी और देखो कुछ आता है फटा फट भाई easy question है numerical type में पूछा हुआ है तो देख रहे हो कितना अच्छा अच्छा जवाब आ रहा है भाई है न बहुत बढ़ी है और कोई है भाई at least मैं ये वेट कर रहा हूँ कि कोई और जवाब दे सके थोड़ा सा calculation है थोड़ा time लग सकता है एक बार लगाओ फिर हम देखना ये चारेंग भाई दे कितने लोग पा रहा है जवाब एक बच्चे ने ए तेजा ने बोल दियो 497 बहुत बढ़ी है बहुत अच्छे ओके मुझे ही solve करना पड़ता है है ना चलो सब लोग अपना की ये रहना है ना ये भाई सिगमा दिया हुआ है एक इस उक्वाल टो एन टो 7 तक है ना ठेक है इसे थोड़ा सा मैं ब्रेक करता हूँ एन स्क्वाइर प्लस एन और ये टू एन प्लस वन डिवाइड़ वाई फोर इसे थोड़ा सा सही से करके अगर लिखोगे तो ये कुल मिला जुदा क्यों हो जाएगा बाई सिगमा एन इस उक्वाल टो 1 टो 7 ये हो जाएगा बाई 2 एन क्यूब है ना और ये 2 एन स्क्वाइर प्लस एन इसक्वाइर प्लस एन और ये डिवाइड़ वाईड़ वाई फोर क्लियर वन बाई फोर हम बाहर ले लेते हैं वन बाई फोर हमने बाहर ले लिया सिगमा एन इस उक्वाल टो 1 टो 7 और यहाँ पर आप क्या करोगा बाई 2 एन क्यूब प्लस 3 एन स्क्वाइर प्लस एन एक बार आप जब एक जब एक बार तुरंत ये केल्कुलेशन वेरिफाई भी करोगे हाँ बाई एन 2 एन क्यूब औ और यह हो जाएगा एन स्क्वाइर 2 के साथ और यह एन स्क्वाइर 3 एन स्क्वाइर और यह एक एन यहाँ पर बचेगा यही तीन टर्म्स है बहुत अच्छे अब करेंगे यहाँ पर सिंप्लिफिकेशन 1 बाई 4 है ना यह 2N क्यूब तो एन क्यूब का फामला क्या होता है है यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर देखो धियान से तो बाहरी रहने दो टू इंड और यहाँ पर हो जगा 7 रखो कि 7 into 8 by 2 है ना तो 7 into 8 by 2 का आप लिख सकते हो भाई 28 का square भी क्योंकि भाई यहाँ पर 8 होगा यहाँ पर 7 होगा तो 4 से गायब वो 4 से बंज़ा 28 का square होगा प्लस यह हो जागा भाई simply यहाँ पर गायब 2 तो 1 by 2 into यहाँ पर 7 into 8 into 15 है ना और यहाँ पर 7 into 8 by 2 और थोड़ा सा simplification अभी करना मंगता है है ना चलो और simplification करेंगे 1 by 4 2 into 28 का square कुल मिला जला के अब इसे solve करो फटा फट चाहे जैसे भी दिमाग से answer आएगा 504 ठीक है 504 अब इसे गुपता ने सही बताया अमन को माणने सही बताया और आप लोग का भाई क्या एक बार मुझे प्लीज chat box में यह बताओ कि गलती कहां हो रही थी तुम्हारी एक छोटा सा question है मतलब कि इसमें इवन आपको दिमाग तक नहीं लगाना है सीधी बात है इसको expand करना है सारे formula लगातना है n equal to 7 रखना है कहानी खतम है भाई calculate करके देख लो क्या आपका 6 आ रहे या फिर 12 बार आ है क्या आ रहे भाई 2 for the 8 हो जाएगा 28 प्लस इतना square प्लस 28 into 15 इसी तरीके से इसका बहुत ही easy सा calculation अगर calculation भी easy बनाना चाहोगे तो 28 बाहर ले लोगे यहाँ पर simply 7 बचेगा 2 into 28 बचेगा यहाँ पर क्या बचेगा 15 बचेगा यहाँ पर क्या बचेगा भाई यहाँ पर simply आपका कुछ नहीं बचेगा 1 बचेगा 16 और 56 7 गुड़े आपका यहाँ पर 56 और यहाँ पर 16 है ना अब यहां पर 7 into 6 6 12 5 6 5 1 6 7 7 2 जब 14 7 7 जब 49 और 150 504 calculation में भी कुछ नहीं थे एवन अगर जो दिमाग वाला बच्चो उसको 28 का स्क्वायर करना ही नहीं है 28 आप common लोगें यहां भी 28 दिख रहा है यहां भी 28 दिख रहा है even calculation भी इतना easy है कि तुरांत आप 504 बता सकता है calculation mistake भी मैं नहीं मान सकते का आप से हो सकता है नहीं वी need what calculation mistake कैसे हो गया भाई मैं तो इतना थेजी से कर दिया सीरे दिमाग लाग भाई 28 सम में common आ रहा है बाहर लोग 4 7 7 बाहर बचे जाएगा यहां पर 28 into 2 अब easy हो गया यहां पर simply आपका बचेगा 15 यहां पर simply 1 बचेगा है ना तो अगर इतने basic questions आप गलती करोगे तो दिक्कत है सांतनू 140 कहां से आ रहा भाई 140 तो आने का कोई chance ही नहीं है ना इतनी छोटी छोटी गलतियां अगर करोगे भाई तो दिक्कत अब इसको तो कर दो इसका answer सभी बच्चों से मुझे चहिए चहिए ही चहिए क्योंकि अगर इतना मेहनत के बाद आप नहीं सीख पाऊगे तो पिर काम नहीं बनेगा नहीं तो काम नहीं बनेगा दोस्त फटा फट इसका answer त्यार इस बार बता दो इस बार धोखा नहीं होना चाहिए बस जहां सारे बच्चे प्लीज इसका answer इस बार बताएंगे अब ठीक है दो मिनट का टाइम लो बट सोच के समझ के इसका answer देना मुझे clear answer चाहिए भाई इसका एकदम easy एकदम बच्चों वाला चीज है अगर इसे नहीं कर पार फिर आप समझ लो कि आपका level डाउन है आज ही होगा प्रिंस इसके बाद जैसे हम इसको फिनिस करते हैं complex नमर स्टार्ट करते हैं क्योंकि अभी भी इसमें confidence नहीं आया सिग्मा आई इक्वल टू वन से 20 इन्टू की वेल्व आप लोग नहीं बता पा रहे हो है ना हेलो अनुराद फटा फट इसकी वेल्व बता दो भाई 210 अच्छा जी 21 पी पीछे वाले का solution देखलो एके प्रो फटा फट इसकी screenshot लेलो जल्दी से ले लिए 210 हार है बच्चों का अनुभा भारत आज बेरी गूड अनुराग बेरी गूड आयूस अब सही है भाई तुम लोग का लवी तुम्हारा भी सही है है ना तो बहुत ही अच्छा तुम लोग के response है भाई अब सही हो रहा है बच्चों से है ना तो 210 वालों डूब मरो है ना सबसे पहले क्या करना भाई यह जो हमें सम दिया इसका सम निकालना है एस इक्वल टू पहले तो अंदर आप उसको टर्म बनाऊगे ना 3 प्लस डॉट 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 के यह चीज दिया हुआ है अब क्या करने इसका सम निकालना है तो के टर्म्स तक है तो के बाई 2 2a प्लस k-1 और d कितना है वन है simply या फिर इसको आप के इंटू के प्लस वन बाई टॉ इतना भी आपको नहीं करना था सीधे आपको पता है कि n times का सम होता है n into n plus 1 by 2 but मैं तुम्हारा दिमाग के लिए बता रहा हूँ है k times है तो simply k into k plus 1 by 2 यह होता है बट फिर भी मैं यह चीज़ बता दे रहा हूं कि हो जाए तुम लोगा कुछ भला तो sigma k is equal to 1 से लेके 20 तक निकालना किसका है k square plus k और 1 by 2 मैं बाहरा लेना थोड़ा सा direct कर रहा हूँ ठीक है थोड़ा सा direct यहाँ पर यह चीज़ हमने directly expand कर दी तो 1 by 2 k square plus k k का कितना होता है k square k into k plus 1 2k plus 1 divided by 6 plus k into k plus 1 by 2 और k अभी रखना है हमें कितना 20 तक जा रहे हैं ठीक है तो 1 by 2 20 रख दो 20 into 21 into 41 by 6 plus 20 into 21 by 2 calculation हमें easy बनाना है कि नहीं तो 3 2 जा 6 3 7 जा 21 2 10 जा 20 है ना यह 1 by 2 यह कितना बचा भाई यह 7 यह 10 से बन जा 70 into 41 plus यहां पे 210 clear है अब क्या है भाई थोड़ा सा और easy हम बनाएंगे यहां पे ले जाओगे यह 2 हो जाएगा clear है अच्छे यह 41 है ना इसको मत गायब कर देना भाई यह 35 हो जाएगा यह 105 हो जाएगा तो 35 into 41 plus 101 यह क्या हो जागा भाई 35 1 यह 5 बचेगा 3 हासिल में जाएगा भाई आपके और यहां पे बचेगा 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 1 इस तरीके से कुछ आपके अंसर आ रहा है 1540 आएगा थोड़ा साइसे आप ध्यान से देखोगे तो 1540 यहां पे आएगा ठीक है तो यह calculation अच्छे से करना तो भाई कैसे आप लोग की गलती हुझा रही हमें तो यहीं नहीं समझ वा रहा है अच्छा कुछ यहां पे अपन सही है ठीक है ठीक है इतना easy question हाँ भाई इतने 101 नहीं 105 होगा हाँ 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 बहुत सही यहां पे 105 देखो 5 1 जैसा लिग गया है तो 105 होगा तो 4 add कर दो कि यहां पे 1540 आपके अंसर आ रहा है तो इतना easy question बच्चे कैसे गलत कर दे रहे हुझा 210 वालों क्या किया जाए बताओ तुम लोग के साथ कौन सा punishment दिया जाए आज तुम लोग का punishment यही है कि तुम लोग पहले आज basic math clear करोगे basic math में मैं बताओ कि तुम लोग क्या पढ़ना जाके ठीक है जिससे गलती हो रही है सबसे पहले तो तुम लोग देखना भाई log ठीक ह तुम रटोगे trigonometry के formula है और जो भी basic से formula होते हैं जैसे कि a plus b plus c का whole cube कितना होता है है ना a q plus b plus c cube को हम क्या लिख सकते हैं है इस power 4 plus b की power 4 हम कैसे निकाले जब हमें और कुछ चीज़ें दी हुई है कुछ आप sigma की properties देखेंगे है ना यह सारी चीज़ा आज तुम करोगे घ सब्सक्राइब करें कर जाकर यही punishment है वाई देख लो मैं है आना क्लिएर है यह सारी चीज़ा आँस देखोगे समझोगे फिर आओ यह साइन ठीटा जीरो तो ठीटा क्या होता है कॉस्टवीच घीरो दर कॉस्टी तूटी तो धीटा की value क्या होती है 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 ना इस तो घॉस क था तो पहले इससे कारो करेंगे दिन हम मूब करेंगे चलो बाई इसे फटा फट बता दो ये भी बहुत ही इजी है ये बहुत ही इजी है ये तेजा स्टार्ट होगा थोड़ा सा पढ़ लो अभी भी लेवल थोड़ा सा डाउन ही है न अभी स्टार्ट होगा एक्टम टेंसर मतलो इप दसम आप फर्स्ट फोर्टी टर्म्स आप दे शीरीज इज वन हंड्रेड टू एम देन एम इस इक्वेल थोड़ा सा आपको सोचना है दिमाग लगाना है और इसका सलूशन फटा फट प्रोजेक्ट कर देए ना स्क्रीन पे सलूशन बता भाई दो मिनट के अंदर बताईए ये तेजा विदिन 5-10 मिनट्स पांच से 10 मिनट में स्टार्ट हो जाएगा करो हाँ राधा सिंगल अभी हमने देखा ठीक है फॉम एडब्लियस अभी भी मांग रहा है हालाक इन्हें अपडेट अब तक कर देना चाहिए था क्योंकि ट्वीट पे इन्होंने लिखा था इस बींग डन हो रहा है मतलब है ना तो भाई यह तो आपको अंडर्टेकिंग इसका भी कोई अपडेट नहीं आया है तो देखो जैसे यह अपडेट आता है आई भी अपडेट यू सून ओके बहुत सही थोड़ा सा दिमांगा रहे हो फटा-फटी से एंसर प्रोजेक्ट कर दो भाई जल्दी से चैड़ बॉक्स भर जाना चाहिए एंसर से हैना जल्द क्यों महिपाल जल्दी जल्दी आप इसका एंसर प्रोजेक्ट करिए बहुत ही इजी क्वेश्चन है थोड़ा सा दूर दर्सी बनना पड़ेगा 20 AAAA very good ठीक है तो चलो जिन बच्चों से नहीं हुआ अब इतने देर का था ही नहीं है प्वेश्चन अब ध्यान से देखो ग अब जाए नहीं अप्रोच क्या होगा फर्ष्ट 40 टर्म्स की बात हो रही है चालिश टर्म्स तब कि है न यह चीज हमने लिख लिया भाईया ने मेठ़ड और डिफरेंस बताय हुए चार में से तीन जाएगा एक आठ में से चार जाएगा चार नौ में से आठ जाएगा ए यार यह तो कुछ बढ़िया फार्मुला बंद नहीं रहा है भाई ऐसा तो कुछ बंद नहीं रहा है हां एक चीज जरूर कर सकते हैं कि दिख रहा है 3,8,13,18 ऐसे वाले जो टर्म्स है 3,8,13,18 यह 20 टर्म्स तक ही होँगे क्यों क्यों कि अल्टरनेट चल नहीं कहाने यह ए नाइन फिर यहां में 14 और यह 19 यह भी तो 20 टर्म्स तक ही होगा अल्टरनेट चले हाँ यह दिख रहा है जरूर कि यहां से 1414 अल्टरनेट वाले का आ रहा है सेम है ना तो हमें क्या पता चला यह एक एपी बनना है यह एक एपी बन रहा है दोनों को सम करना है अब क्या यह 20 टर्म्स तक एन बाई टू सोरी हाँ ठीक है 20 टर्म्स तक टू ए प्लस एन माइनस वन एन कितना भाई आपका 20 टर्म्स तक के बाद हो रही तो 19 इंटू डी कितना है भाई आठ मिस तीन जाएगा 5 प्लस अब यहां पे भी आप देखेंगे क्या हो रहा है बाई एन बाई है ना यह क्या बच गभाई 60 प्लस है ना यहांपे 60 प्लस यह आपका हो जाएगा भाई 950 यह पे प्लस वह आपका 80 लसा अपका क्या हो जाएगा 550 एक साहाँ और 60 और 4 ये 9 1940 ठीक है अब इसको आप करेंगे भाई 102 M इसमें भी कुछ कल्कुलेशन मिश्टेक हो गई क्या क्योंकि इसका एंसर 20 आएगा तो फटापट बताओ इसमें भी कुछ दिक्कत है 2040 आना चाहिए तो इसमें कोई बताए 20 आएगा एंसर इसमें कोई स्टेब में बताओ 1060 हो गया ठीक है 19 इंटू 5 प्लस 20 बाइटू 2A प्लस N माइनस 1 ठीक है 19 इंटू 5 ठीक है तो बताओ फटाफट इसमें क्या गलती है 950 वह भी है 950 यह भी है 9 9 1800 ठीक है और यहां पर आपका 60 प्लस आपका 80 140 हाँ यह देखो यहां पर भाई 2040 आएगा ना बताते नहीं हो तुम लोग बहुत चलाक हो ठीक है तो उननीस सो और एक सो चालिस का अड़ करेंगो तो 1940 नहीं आएगा 20 एंस वरा जाएगा क्लियर है हाँ अब बता रहे हो ठीक है तो यहार मैं यहीं कहना चाहरा हूं भाई देखो छोटी छोटी मिश्टरी जब हम लोग स्या हो जा रहे हैं तो आप भी कर सकते एक्जाम में है ना तो मैं एक सवर कि यह सारी गलतिया आप नहीं करोगे कि भाई फिर से आप पूरे स्टेप देखो और जानते हो अपनी गलती कभी खुद से नहीं पता चलती दूसरा कोई जजबले कर सकता है क्योंकि तुम तो भाई राइट स्टेप में तुम्हें आइडिया ही नहीं होगा कि तुम इतनी छोटी सी मिश्टेक कर सकते हो इसको एड़ कर जाएगा यह आपने भी अपने साथ नोटिस किया होगा कि जब आप खुद की गलती करते हैं केल्किलेशन में जैसे फाइब टूजट टेन की जगह आपने फाइफ निस अपोट दिया तो गलती आप खुदी नहीं पकड़ पागो दूसरा कोई देख के भले बता सकता है य इसका सम इसका सम इसका सम अल्टरनेट वाले का सम मतलब की दो सुरू के सम डूगर सेबन बने गा एक नाइन सेवन बने गा औरो सब्सक्रीं यह कि तक कहानी होगी ये 20 टर्म्स तक की कहानी होगी है ना अब लिखना कैसे n by 2 ये second method है ठीक है second method कैसे solve करें n by 2 2a 2 से बंजा 14 प्लस n माइनस 1 मतलब 19 और d कितना है भाई 10 है clear है ये हो जगा 10 और ये 14 प्लस 190 है ना ये क्या हो जगा भाई 10 और यहाँ पे आपका add करोगे तो यहाँ पे 0 यहाँ पे 4 आजाए 9 4 13 ये तो इस तरीके साफ यहाँ पे 22 आएगा ना जो भी आए ठीक है इस तरीके साफ यहाँ भी solve कर सकते है clear है कि नहीं बताए भाई 204 आएगा ठीक है 190 और 14 जोड़ों को 204 आएगा फिर ये आपका 204 हो जाएगा divided by 20 कर देना 102 मतलब ये 20 आपका answer आजाएगा clear है ये आपको क्या लग रहा है वे स्वन्त भोसले ये आपका sequence री चल ला यही तो है अपनी बात ठीक है तो आ रहा है समझ चीजें मज़ा आ रही है तो देखो मेरा कहने का मतलब यह सच आपको कुछ रटना नहीं है चाहिए यही वाला question है तो मैं कैसे बताया भाई सीधे देखते हैं कि क्या चीज दी हुई है तो हमने identify किया कि common difference नहीं लग लेकिन जब वो मेठर लगा था हम ये पता चला ये जो alternate series ये ये एपी में बन रहे हैं है ना और चार रनाओ ये भी एपी में बन रहे है आप उसे मालो किसी बच्चे कितना दिमाग नहीं काम किया कि भाई इन दोनों का सम और obviously exam में नहीं करेगा है ना ये इन दोनों का सम इन दोनों का सम इन दोनों का सम AP में बन ला यह नहीं करेगा यार common sense की बात है इस ट्राइक कौन सा करेगा 3 8 alternate वाले AP में दोनों को add करना है बस खास चीज का ध्यान क्या रखना है कि आपको simply भाई यह ध्यान में रखना कि alternate जो भी चीज़ें चल नहीं हम उसे ध्यान में रखें ठीक है कि कितने terms तक की कहानी कितने terms तक बाते हो रही है यह बहुत easy question है है ना more than energy लेकिन आप यहां पर confused जाओ क्यों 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 क्योंकि इसमें थोड़ा सा प्यार function का concept लगाना पर जाएगा है ना जिसे आता होगा और पास सकते है बाई कि अगर यह प्लस-प्लस होता तो यह nx हो जाता है greatest integer के अंद इसमें आपका बस एक प्रॉपर्टी लगेगा बाई greatest integer माइनस एक से आपका वन होता है है ना अगर माइनस एकस के फॉर्म में लिगना ता आप इसे ऐसे लिखोगे ध्यान से समझो ठीक है यह थोड़ा सा आपको यूज करना पड़ सकते है यहां पर बाकी अगर आप सुर अगर आप किसी इंटीजर को उसके निगेटिव साथ एड को यह माइनस होना आता कैसे आता है एक बाद ध्यान से समझो सब्सक्राइब हमने 9.8 की कहानी दी इसका greatest integer लिखा है ना और यहां पर हमने माइनस 9.8 लिखा तो कितना आएगा 9.8 का इससे छोटा 9 है ना अब यहां पर करोगे इससे छोटा कौन से होता है माइनस 1 और यह आपको लिखना मालो कि यहां पर माइनस है फिर यह माइनस 1 बाइ 3 प्लस 1 बाइ 100 इस तरीके से करके लिखना होगा तो सिंपल सी बात यह है कि माइनस 100 तो पहले तो बाहर आ जागा 100 टर्म्स है ना इसमें ध्यान से देखो तो भाई यह आपका स्टार्ट हो रहा है 101 टर्म्स है हां 100 टर्म्स है 1 2 यह 99 तक गया यह 0 से स्टार्ट है 100 टर्म्स तो माइनस 100 तो बाहर आ जागा माइनस यह पूरा माइनस बाहर ले लो ठीक है 1 by 3 प्लस यहां पर 1 by 3 प्लस 1 by 100 है ना तो जब इसका आप solve करोगे तो फिर आप वहाँ से nx solve formula लगा सकती है यह वाला क्लियर है ए ए ठीक है तो जिन बच्चों का भी मैं confuse नहीं करना चाहूंगा है ना यहाप confuse हो आगे बढ़ा जाए क्लियर है तो जिसे जानना हो अपना थोड़ा सा जाल दो भाई यह यह माइनस 100 हो गए यह माइनस nx n कितना है आपका भाई यहाँ पर एक्स कितना है वन भाई 3 इस वाले फर्मले दोखो तो इन कितना है वाई 100 है तो 100 भाई 3 करोगे माइनस 100-33.3 यहाँ पर करोगे बढ़ा अब क्या है माइनस 33 आ जागा तो मेरेज कर रहा हूँ, अभी वैसे function में आपको इसको जानना जरूरी था, यहाँ पे आप नहीं भी जानोगे, देखो, जब भी आपको greatest integer function x plus, x plus 1 by n, ठीक है, plus x plus 2 by n, dot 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 dot, x plus n minus 1 by n दिया हो, यह क्या है सारे brackets, bracket नहीं, यह greatest integer function है, तो इसका जो sum आता है, वह आता है, n into x के बराबर, x क्या है, यह वाले times, n क्या है, यह नीचे वाला, अगर आप यहाँ से compare करोगे, suppose मैं इसको लिख रहा हूँ, जैसे हमने लिख दिया था, बना के 1 by 3, plus, आपका 1 by 3, plus 1 by 100, ठीक है, plus 1 by 3, plus 2 by 100, है न, डॉट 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 1 by 3, plus 99 by 100, तो compare कर सकते हो, बहिए अगर इस formula साब compare करो, उट एक्स आपको क्या दिख रहा है, 1 by 3 हर जगा, x add है, तो आप formula में क्या रखोगे, x के जगा, 1 by 3, और n कितना दिख रहा है, यह जो नीचे है, 1 by 100, यह 100, यह 100, देखो, यहाँ पे n कितना दिख रहा है, 100 ही तो दिख रहा है, यहाँ भी यहाँ और लास्ट में, ऊपर n-1 भी है, 100-1 99, आप यहाँ पे n रख दोगे, n कितना है बाई, 100 है, इसका यह formula होता है यह 100 by 3 हो जागा greatest integer जब इससे solve करोगे 33 आएगा है ना इसका और एक method होता है ऐसा नहीं कि आप इसी तरीके से करो है ना अगर आपको suppose formula नहीं याद है तो ध्यान से देखो कि इसके 25 terms का sum ना 0 आएगा और आगे के 75 terms का sum कुछ one करके इस तरीके साथ है तो वहाँ से भी आप उसको solve कर सकते हैं बाकि यह सारी चीज़ें हम detail में सीखेंगे while learning function जब हम function पढ़ेंगे calculus start करने से पहले तो यह सारी चीज़ें detail में होंगी okay guys so I hope you enjoyed the session अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो like करना subscribe करना channel को और हाँ मुझे an academy app पे follow कर लो क्योंकि यहाँ पे भी आपकी regular basis पे classes होती है तो यहाँ पे follow करना every student के लिए must है link आपको description box में मिल जाएगा एक तो सबसे पहले आपको telegram join करना है और हम सारे educators को आपको app पे follow करना है क्योंकि यहाँ पे भी काफी interactive classes होती है questions poll के माध्यम से होते हैं यह सारी चीज़ें है ठीक है तो thank you very much for joining this session है ना अब आपके कुछ नए educators आएंगे कुछ आपको नए faces देखने को मिलेंगे and don't forget to subscribe our youtube channel don't forget to press bell icon and don't forget to like and subscribe this video thank you very much for joining this session